हेलो स्टूडेंट्स, मैं navratan jangir, team chemistry, team CLC, chem DTS, biochem DTS का नंबर 10 केमिस्ट्री पार्ट का वीडियो सॉल्यूशन अपन देखने जा रहे हैं। पीरियोडिक टेबल चैप्टर आपके सिलेबस में था, है ना। उम्मीद है आपका पेपर बहुत ही अच्छा गया होगा। अगर कोई क्वेश्चन आपका गलत हुआ है तो उन कॉन्सेप्ट्स को आप वापस से दोहराएं और आगे गलती ना करें। अपन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से बात स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका, which of the following is not an actinoid. तो स्टूडेंट आपको इसमें एक्टिनॉइड और लेंथेनॉइड एलिमेंट कौन से एटॉमिक नंबर से स्टार्ट होते हैं थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। अगर मैं लेंथेनॉइड की बात करूं तो लेंथेनॉइड एलिमेंट के बारे में अगर अपन बात करें तो ये 58 से लेकर 71 एटॉमिक नंबर, सीरियम से लेकर ल्यूटेशियम तक ये एलिमेंट आते हैं। अगर अपन स्टूडेंट एक्टिनॉइड के बारे में बात करें तो एक्टिनॉइड एलिमेंट जो है वो 90 से लेकर 103 एटॉमिक नंबर, जो कि आप लिख सकते हो यहाँ पर थोरियम से लेकर लॉरेंसियम, ये एलिमेंट्स यहाँ पर आपको मिलेंगे। अगर स्टूडेंट अपन बात करें, इनको फोर एफ सीरीज के एलिमेंट्स भी कह सकते हैं अपन, इनको अपन फाइव एफ सीरीज के एलिमेंट भी कह सकते हैं। ये सिक्स पीरियड के अंदर आएंगे और ये कौन से में आएंगे बोलो, सेवंथ के अंदर। सभी के सभी, सभी के सभी एफ ब्लॉक एलिमेंट जो है वो कौन से ग्रुप के अंदर आते हैं, तीसरे या थर्ड बी के अंदर। अब आते हैं अपन स्टूडेंट क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन अपना ये कह रहा है कि एटॉमिक नंबर 96 आपको दिया हुआ है, 98 आपको दिया हुआ है, 92 दिया हुआ है। तो ये एटॉमिक नंबर तो किसमें है, 90 से 103 के बीच में है, तो these are actinoids. But अगर अपन एटॉमिक नंबर 65 की बात करें स्टूडेंट, तो 65 वाला एटॉमिक नंबर जो है वो कहां पर आ रहा है, 58 से 71 के बीच में। इसका मतलब ये क्या हुआ, लेंथेनॉइड। तो आंसर कौन सा होगा अपना, फोर्थ होगा। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। Question number second, the first ionization enthalpy of sodium, magnesium, aluminium, silicon are in the order. आपको इलेक्ट्रॉन गेन है ना, इलेक्ट्रॉन आयोनाइजेशन एंथैल्पी का क्वेश्चन है, आईपी का क्वेश्चन है। तो थर्ड पीरियड के एलिमेंट्स के बारे में अपन जानते हैं, जैसे sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur और क्लोरीन। मैं पूरे पीरियड के बारे में आपको बता देता हूं। बेसिकली अपन लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो जेड इफेक्टिव बढ़ता है, तो जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो आईपी बढ़ना चाहिए। लेकिन स्टूडेंट गड़बड़ आती है स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन और पेनिट्रेशन पावर के कारण। तो देखो यहां पर इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा आपका थ्री एस टू से निकलेगा और एल्यूमिनियम में इलेक्ट्रॉन निकलेगा थ्री पी वाला, ये वाला। अगर फास्फोरस की बात करें तो यहाँ पर three S two three P three है, जो कि अपन थोड़ा स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन बोल सकते हैं, stable half filled configuration of P. तो जेड इफेक्टिव के अकॉर्डिंग तो मैग्नीशियम का आईपी एल्यूमिनियम से कम होना चाहिए, बट इलेक्ट्रॉन एस से निकलेगा और एस पर न्यूक्लियस का अट्रैक्शन थोड़ा ज्यादा होता है, तो एक्सपेक्टेड से थोड़ा आईपी क्या होता है, ज्यादा। इसी प्रकार से फास्फोरस का जेड इफेक्टिव के अकॉर्डिंग तो आईपी सल्फर से कम होना चाहिए, लेकिन due to stable configuration IP more than expected, तो ये ऑर्डर होता है, ठीक है ना। तो अपने को यहां से ये समझ में आया कि मैग्नीशियम का जो आईपी है वो सोडियम और एल्यूमिनियम दोनों से ही ज्यादा होगा। तो ये वाला ऑप्शन देखो स्टूडेंट, इसके अंदर मैग्नीशियम का आईपी एल्यूमिनियम सोडियम दोनों से ज्यादा दे रखा है। बाकी ऑप्शन आप चेक कर सकते हो, आंसर कौन सा होगा इसमें अपना फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं student, question number third.
The electronic configuration of gadolinium is, F block के अंदर अगर किसी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इंपॉर्टेंट है तो वो एलिमेंट कौन सा है अपना? गैडोलिनियम। हालाँकि क्वेश्चन में आपको एटॉमिक नंबर नहीं दिया हुआ है, हो सकता है आपको एटॉमिक नंबर दिया जाए क्वेश्चन में, तो लेकिन फिर भी आप ध्यान रखें एटॉमिक नंबर आप इसका ध्यान रख सकते हैं। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? 64, एटॉमिक नंबर 64। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन लिखते हैं, देखो कैसे लिखते हैं अपन, 64 से ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आता है? जिनॉन, जिनॉन। और जिनॉन का एटॉमिक नंबर कितना है स्टूडेंट? 54। कौन से पीरियड का लास्ट एलिमेंट है ये? फिफ्थ का। तो ये एलिमेंट कौन से पीरियड से बिलोंग करेगा? सिक्स्थ से। और सिक्स्थ पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर करता है six S four F five D, और जरूरत पड़ेगी तो अपन सिक्स पी भी लिख सकते हैं। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन अपन एस में भरेंगे, एक इलेक्ट्रॉन डी में जाएगा, उसके बाद बचे हुए इलेक्ट्रॉन अपने किस में एंटर करेंगे? एफ के अंदर। तो बेसिकली अपना कॉन्फ़िगरेशन कौन सा वाला करेक्ट होगा? तीसरा वाला। तो ये कॉन्फ़िगरेशन आपको ध्यान रखना है जीडी का, answer will be third. Next question अपन देखते हैं question number 4, among halogen the correct order of amount of energy release in electron gain. देखिए स्टूडेंट, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर अपन जनरल बात करें, जनरल बात करें तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो क्या होती है स्टूडेंट? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है ना। अगर अपन ग्रुप के अंदर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के बारे में सोचे तो ये चीज अपन ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। अच्छा, किसी की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी अगर आप हाई बोलते हो, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन गेन करने की टेंडेंसी ज्यादा है। ये कंक्लूड अपन करते हैं कहां से? डेल्टा एच इजी का अगर मोर नेगेटिव आपके पास वैल्यू आती है, इस वैल्यू से अपन पता लगाते हैं कि हाँ इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होगी, ज्यादा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कहूं कि क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ठीक है ना, सल्फर, सेलेनियम, टेल्यूरियम, ठीक है ना, इस टाइप से। तो ग्रुप के अंदर आप नीचे जा रहे हो स्टूडेंट, तो आप ये कह सकते हो साइज बढ़ेगी, और साइज बढ़ेगी तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी घटेगी। तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी देखो घट रही है, ये तो जनरल बात। लेकिन एक स्पेशल बात यह है कि जब आप सेकंड पीरियड से थर्ड पीरियड आते हो, कहने का मतलब फ्लोरीन से आप क्लोरीन आते हो, फ्लोरीन से क्लोरीन आते हो, ऑक्सीजन से आप सल्फर आते हो, तो यहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है घटने की बजाय। यहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है। क्यों बढ़ती है स्टूडेंट? क्योंकि आने वाला इनकमिंग इलेक्ट्रॉन जो होगा वो छोटे साइज के ऑर्बिटल में एंटर करेगा तो मोर रिपल्सन फील करेगा, तो इसलिए यहां पर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम आती है, ठीक है ना। तो आप अगर ये चीज जो है वो पूरे पीरियड पे अपन लागू कर सकते हैं। कैसे? जैसे आपको बोल दिया बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, यहां पर एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस, सल्फर आई गया, तो यहां पर ये वाला ऑर्डर ध्यान रखना और नीचे जाने पर ये ऑर्डर आपको इस टाइप से मिल जाएगा। तो आप ये कह सकते हो कि थर्ड पीरियड वालों में जैसे क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो फ्लोरीन और ब्रोमीन दोनों से ही ज्यादा होगी, तो आंसर कौन सा होगा इसमें अपना थर्ड। काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर 5।
The element with atomic number 57 belong to, ठीक है। तो वैसे तो आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हो, लास्ट इलेक्ट्रॉन जिस भी ब्लॉक में, जिस भी सबसेल में जाएगा उस ब्लॉक से बिलोंग करेगा, लेकिन थोड़ी जानकारी अपन और लेते हैं। डी ब्लॉक वाले जो एलिमेंट हैं वो three D, four D, five D और सिक्स डी चार सीरीज के अंदर है। अगर अपन इन एलिमेंट्स की अगर अपन बात करें तो फर्स्ट एलिमेंट और लास्ट एलिमेंट स्टूडेंट्स आपको याद होंगे। आपको पता है three D series scandium, yttrium, lanthanum और एक्टिनियम से ये स्टार्ट होती है और यहाँ पर Z N, C D, H G और कॉपरनीशियम, कॉपरनीशियम की जगह पर अपन अन अन बाई एम भी लिख सकते हैं। एटॉमिक नंबर यहाँ पर 21 और ये 30 पर कंप्लीट होती है, यहाँ पर 39 और यहाँ पर 48 और यहाँ पर कह सकते हैं 57 और यहाँ पर अपन लिख सकते हैं 80 और ये 89 से स्टार्ट होती है और ये 112। अब स्टूडेंट एक चीज और अपन ध्यान रख सकते हैं जो अभी अपन डिस्कस किया था कि 58 से लेकर 71 फोर एफ सीरीज के एलिमेंट होते हैं और यहाँ पर 90 से लेकर 103 ये फाइव एफ के एलिमेंट होते हैं। तो आपको ये थोड़ी बेसिक पता है तो आप डायरेक्ट भी क्वेश्चन को कर सकते थे कि 57 वाला जो है वो बेसिकली कौन से ब्लॉक से बिलोंग करेगा, डी ब्लॉक से बिलोंग करेगा। अदरवाइज आप क्या कर सकते थे, 57 वाला है, इससे ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आएगा, जीनोन आएगा, जीनोन आएगा और जीनोन पांचवे का लास्ट होता है, सिक्स पीरियड का होगा, six S four F five D, electron दो यहाँ पर भरोगे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर भरोगे, एफ में इलेक्ट्रॉन एंट्री नहीं करेगा, इतने इलेक्ट्रॉन अपने पास चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन। तो आप ये कह सकते हो लास्ट इलेक्ट्रॉन किसमें एंटर कर रहा है, डी में, तो element belong to D block. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर है six, which of the following oxide does not react with NaOH। तो देखो स्टूडेंट अपने को इसमें दिया है कंपाउंड NaOH और NaOH के बारे में अपन जानते हैं स्टूडेंट ये क्या है, बेस, और किससे रिएक्शन करवाने की बात कर रहा है स्टूडेंट। देखो एक तो अपने को SiO2 के साथ में रिएक्शन की बात कर रहा है, एक AS2O3 के साथ में रिएक्शन की बात कर रहा है, एक BeO के साथ में, एक MgO के साथ में। अब अपन जानते हैं कि ये SiO2 जो है वो एसिडिक है, ये है ना, ये दोनों कंपाउंड एम्फोटेरिक है, तो एम्फोटेरिक तो एसिड बेस दोनों से रिएक्शन करता है, तो यहाँ तो रिएक्शन हो जाएगी, ठीक है ना। लेकिन MgO क्या है यहाँ पर, बेसिक है, कैसा है, बेसिक, और बेस बेस के साथ में रिएक्शन करेगा नहीं, तो आंसर अपना कौन सा होगा, 4। अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं student. Question number 7, which of the following statement is incorrect. आपको इनकरेक्ट आपसे पूछा है, तो देखो इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, तो पहला स्टेटमेंट चेक करते हैं अपन, helium has the highest first ionization enthalpy, ठीक है ना, पीरियोडिक टेबल के अंदर, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। कैसे करेक्ट है, अपन जानते हैं कि किसी भी पीरियड के अंदर मैक्सिमम आईपी किसका होता है, इनर्ट गैस का होता है, नीचे जाने पर साइज बढ़ती है तो आईपी घटेगा, तो अपन इनर्ट गैस फैमिली की अगर अपन बात करें तो हीलियम का आईपी क्या होगा, सबसे ज्यादा, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट देखो, chlorine has less negative electron, less negative, less negative बोलने का मतलब जो है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कम होनी चाहिए, बट क्लोरीन की एफिनिटी क्या होती है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का ऑर्डर है तो डेल्टा एच ईजी का ऑर्डर क्या होगा, इसके लिए क्या होगा, मोर नेगेटिव आएगा, मोर नेगेटिव। तो आंसर जो है वो आपका यही हो गया, क्योंकि अपने को इनकरेक्ट पूछा है, तो आंसर अपना ये हो गया। बाकी स्टेटमेंट करेक्ट है, कैसे चेक करते हैं अपन। Mercury and bromine are liquid at room temperature, correct बात है। D Chan Courtice was an geologist who gave three dimensional cylindrical classification of elements. तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है डी चान कोर्टाइस ने भी जब क्लासिफिकेशन की आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो वहां पर जियोलॉजिस्ट, अ, डी चान कोर्टाइस का सिलिंड्रिकल क्लासिफिकेशन के बारे में थोड़ी चर्चा है। हालांकि ये काफी कॉम्प्लिकेटेड था, है ना, थ्री डायमेंशनल था, तो ये बहुत ज्यादा कन्वेंट नहीं था, बट अपन इसकी बात जरूर कर सकते हैं, ये स्टेटमेंट अपना करेक्ट है। Answer will be second. Next question है question number 8। Out of first elements of periodic table find out number of those elements which contain electron in, uh, their 3D subshell. तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि अगर एटॉमिक नंबर 1 से लेकर अपन 20 तक बात करें, है ना, मतलब हाइड्रोजन से लेकर अगर अपन कैल्शियम तक अपन बात करें तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो यहाँ पर 3D introduce ही नहीं होगा, मतलब 3D में इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं होगा। लेकिन जैसे ही एटॉमिक नंबर 21 पर आओगे तो वो एलिमेंट कौन सा होगा, स्केडियम, और पहली बार आपको 3D में इलेक्ट्रॉन भरने को मौका मिलेगा, तो यहाँ पर अपन लिख सकते हैं three D one four S two. आगे कोई सा भी एलिमेंट हो उसका कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो 3D के अंदर इलेक्ट्रॉन तो आपको शो करने ही पड़ेंगे। तो 21 से लेकर 100 का मतलब हो गया 80 एलिमेंट्स विच, है ना, which consist electrons in 3D subshell. तो आंसर हो गया इसमें 80, थर्ड। नेक्स्ट चलते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग ट्रांसफॉर्मेशन। एक आपको ट्रांसफॉर्मेशन दे रखा है, इसमें अल्फा पार्टिकल निकल रहा है। तो देखो स्टूडेंट, अल्फा पार्टिकल क्या होता है, न्यूक्लियस ऑफ हीलियम, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है। तो हीलियम का न्यूक्लियस का मतलब हो गया कि उसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, दोनों ही चले गए, लेकिन प्रोटॉन में कोई अंतर थोड़ी आया, प्रोटॉन तो वैसे के वैसे ही है और न्यूट्रॉन भी उतना ही है। अगर आप किसी में से अल्फा पार्टिकल माइनस करते हो, इसका मतलब प्रोटॉन में 2 की कमी आ गई और मास नंबर में 4 की कमी आ गई। तो अपने को एलिमेंट दे रखा है अक्स, जिसका एटॉमिक नंबर दे रखा है ट्वें-, है ना, 88 और 226। अगर इसमें से अल्फा पार्टिकल अगर अपन माइनस करते हैं तो अपने को यहाँ पर जो वाई एलिमेंट मिल रहा है इसका एटॉमिक नंबर तो 2 से कम हो जाएगा और मास नंबर जो है वो 4 से कम हो जाएगा। और 86 वाला एलिमेंट अपन जानते हैं स्टूडेंट रेडॉन होगा, जो एटीन ग्रुप का एलिमेंट है। तो अपने को इसमें ग्रुप पूछा है तो आंसर कौन सा हो जाएगा, second. Question number next, question number 10, which of the following is smallest in size. अपने को साइज के बारे में स्टूडेंट पूछा है, बट एक्वस में पूछा है, ठीक है ना। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट की smaller ion, smaller ion become become larger in water due to hydration. Hydration के कारण जो छोटा आयन होता है वो हाइड्रेशन के कारण बड़ा हो जाता है। इसका मतलब इनमें जो साइज में सबसे कम आपको नजर आएगा वो तो वाटर में एक्वा साइज तो उसकी सबसे ज्यादा होगी। तो बेसिकली जो सबसे बड़ी साइज का एटम जैसे सीजियम है, तो आप जानते हो स्टूडेंट सीजियम जो है वो लार्ज साइज है। ये जो दिए गए जो एलिमेंट स्पीसीज है उसमें सबसे लार्ज आयन कौन सा है अपने पास, सीजियम। इसका मतलब सबसे कम हाइड्रेशन होगा, लेस हाइड्रेशन। इसका मतलब ये हो गया कि हाइड्रेटेड साइज जो है वो लेस होगी। लेस हाइड्रेशन का मतलब हो गया हाइड्रेटेड साइज आपकी क्या होगी, कम। हाइड्रेटेड साइज क्या होगी, लेस होगी। आपको इसमें लेस वाला ही पूछा है तो ये आंसर आपका हो जाएगा। बात क्लियर है। अपन नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर अपना 11, which of the following species the highest value of X. तो देखो इन कंपाउंड्स के अंदर अपने को lithium plus sodium potassium rubidium है ना, इस टाइप से अपने को आयन है, ठीक है ना, कंपाउंड में आयन है। तो नीचे जाने पर आप जानते हो स्टूडेंट साइज बढ़ेगा, और साइज बढ़ेगा तो हाइड्रेशन घटेगा, हाइड्रेशन का नेचर घटेगा, या फिर आप ये कह सकते हो हाइग्रोस्कोपिक नेचर घटेगा, हाइग्रोस्कोपिक नेचर घटेगा, या फिर आप कह सकते हो इस टाइप से डॉट वाटर, क्रिस्टल वाटर रखने की टेंडेंसी जो है वो घटेगी। तो सबसे ज्यादा एक प्रकार से नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल आपको यहाँ मिल सकते हैं। Answer will be first. Clear है। क्वेश्चन नंबर 12 अपन बात करते हैं, which of the following electronic configuration associated with sudden jump between IP2 IP3। IP2 और IP3 में सडन जंप जो है वो कौन से इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के अंदर मिलेगा। तो अपन थोड़ी सी जनरल बात भी कर लेते हैं। जैसे अपने पास M metal है, उससे आपने इलेक्ट्रॉन निकाला तो M plus बना, उसके बाद में एक इलेक्ट्रॉन और निकाला M plus two, इसी प्रकार से आप M plus three और M plus four assume कर सकते हो। यहां पर स्टूडेंट अपन जो है पहला इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो इसको अपन IP1 of M अपन कह सकते हैं स्टूडेंट। यहां पर जो एनर्जी इन्वॉल्व होगी उसको अपन IP2 of M कह सकते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार से यहाँ पर एनर्जी जो है वो IP3 of M होगी और यहाँ पर IP4 of M होगी। अब अपन जानते हैं स्टूडेंट कि अपन इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं तो जेड इफेक्टिव कैटायन का बढ़ता जाएगा, जेड इफेक्टिव जो है वो लगातार बढ़ता जाएगा। इसका मतलब जो एनर्जी एसोसिएटेड है वो एनर्जी एक प्रकार से बढ़ती जाएगी, तो सक्सेसिव आईपी लगातार बढ़ता है, इसमें कोई अपवाद नहीं है। लेकिन अगर आपको मैं ये कह रहा हूं कि यहाँ पर आईपी में यहाँ पर सडन जंप की बात कर रहा है अपने से, है ना, IP2 और IP3 में सडन जंप की बात कर रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि दो इलेक्ट्रॉन निकल गए, ठीक है, but third electron penultimate shell से निकलता है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से निकलता है, तभी आईपी जो है वो ज्यादा तो होगा बट बहुत ज्यादा आपको कम नजर आएगा जब वैलेंस इलेक्ट्रॉन आपके पास खत्म हो जाए, electron exert from penultimate shell. इसका मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होने चाहिए आपके पास, दो। तो स्टूडेंट आंसर कौन सा होगा अपना, थर्ड, क्योंकि इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, दो, इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना है, एक, इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, चार, और इसमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं अपने पास, पांच। तो आंसर अपना कौन सा होगा, third. Question number 13 की बात करते हैं, which of the following species has positive electron gain enthalpy. अपन जानते हैं स्टूडेंट, अगर अपन कोई अक्ष है, वो अक्ष माइनस में जा रहा है, दूसरा इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तीसरा इलेक्ट्रॉन ले रहा है, चौथा इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो इस प्रकार से यहाँ पर जो एनर्जी की वैल्यू आपको दे रखी होगी उसको अपन delta H E G one, delta H E G two, delta H E G three, इस टाइप से अपन उनको डिफाइन करते हैं। और आप एक चीज ध्यान रखें कि delta H E G two of M अक्ष, यहां से अगर अपन बात करें तो ये वैल्यू 100% क्या होगी बोलो, पॉजिटिव। पॉजिटिव होने का कारण क्या है, ये तो ऑलवेज पॉजिटिव होगी, ऑलवेज पॉजिटिव। क्यों होगी पॉजिटिव स्टूडेंट? क्योंकि अपन जानते हैं कि ये एनाइन है और ये इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, तो इन दोनों के बीच में रिपल्सन होगा और रिपल्सन में एनर्जी आपको देनी ही पड़ेगी, प्रोसेस एंडोथर्मिक होगा। और आप ये देखो कि रिपल्सन बढ़ता जाएगा, इसलिए सक्सेसिव डेल्टा एच ई जी की वैल्यू भी बढ़े। बट फर्स्ट इलेक्ट्रॉन जब न्यूट्रल एटम लेता है तो ये जनरली ये वाली वैल्यू क्या आती है आपके पास, नेगेटिव आती है। हालांकि मैग्नीट्यूड जो है वो डेल्टा एच ई जी टू से कम होगा। तो आप ये कह सकते हो कि अगर ये एस माइनस स्टूडेंट एक इलेक्ट्रॉन लेगा तो ये सल्फर के लिए डेल्टा एच ई जी टू हो गया अपने पास, और डेल्टा एच ई जी टू तो 100% क्या होगा, पॉजिटिव होगा। आंसर will be second, ठीक है ना। बाकी ऑप्शन आप चेक कर सकते हो, बाकी ऑप्शन आप चेक कर सकते हो। बाकी सबके अंदर जो प्रोसेस जो है वो कैसा आएगा, नेगेटिव वैल्यू आपके पास आएगी। खासकर आप ओ प्लस को देख लो एक बार, जैसे ओ प्लस है, एक इलेक्ट्रॉन लिया इसने तो क्या बनाया इसने, ऑक्सीजन। तो ये तो एक प्रकार से ओ प्लस के लिए डेल्टा एच ई जी हो गया, ई जी फोर ओ प्लस। लेकिन अगर आप इस डायरेक्शन में देखोगे तो ये ऑक्सीजन का आईपी हो गया, आईपी ऑफ ऑक्सीजन, और आप जानते हो आईपी ऑफ ऑक्सीजन वैल्यू क्या होगी बोलो, पॉजिटिव होगी। कैसी होगी बोलो, आईपी ऑफ ऑक्सीजन पॉजिटिव होगी, तो डेल्टा एच ई जी जो है वो ये, ये वाली वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। तो अपने पास नेगेटिव आ रहा है, और जनरली डेल्टा एच ई जी वन जो है वो नेगेटिव होता है, तो इन दोनों के लिए तो वैल्यू नेगेटिव आनी ही है। चलो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर अपन 14 डिस्कस करते हैं। Which of the following set of atomic number belong to representative elements. तो देखो रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट जो है वो फर्स्ट ए से लेकर सेवंथ ए तक के एलिमेंट होते हैं, ठीक है ना, इनर्ट गैसेज को छोड़कर। तो यहाँ पर ये 30 एटॉमिक नंबर जेड एन का है, और यहाँ पर अगर अपन बात करें 65 जो है ये अभी अभी अपन ने डिस्कस किया था, 58 से 71 मतलब लेंथेनॉइड एलिमेंट है, तो ये भी अपना रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट नहीं है, ये सेट भी रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट नहीं है। यहाँ पर 54 वाला जो है आपको पता है जिनोन है, जिनोन इनर्ट गैस हो गया जो कि जीरो ग्रुप का एलिमेंट है, तो ये भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। तो अपना आंसर कौन सा होगा इसमें, थर्ड आप चेक कर सकते हो, ये ग्रुप फर्स्ट ए टू सेवन्थ ए के बीच में आपको एलिमेंट मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो student, consider the following transformation, ये आपको दे रखा है, इसमें आपको क्या पूछा देखो, on the basis of given transformation correct order of covalent character of A B B C B D and C D.
तो स्टूडेंट अपने को देखो ए बी, बी सी और बी डी और सी डी के बारे में अपने को पूछा है। तो सबसे पहले डेल्टा ई एन निकाल लेते हैं अपन। ए बी का डेल्टा ई एन कितना आ रहा है स्टूडेंट, पॉइंट फाइव। बी सी का कितना आ रहा है स्टूडेंट अपने पास वन पॉइंट जीरो। बी डी का कितना आ रहा है स्टूडेंट, बी डी तो यहाँ पर टू पॉइंट फाइव आ रहा है। और सी डी का कितना आ रहा है स्टूडेंट, यहाँ पर आ रहा है अपने पास वन पॉइंट फाइव। तो जिसके अंदर डेल्टा ई एन का मान सबसे कम होगा उसमें कोवलेंट करेक्टर क्या होगा, ज्यादा। तो सबसे ज्यादा कोवलेंट करेक्टर ए बी, फिर बी सी, फिर सी डी। तो आंसर कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट, सेकंड। नेक्स्ट देखो आप, which of the following order of IP is correct. ये क्वेश्चन थोड़ा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको देखो आप। अगर अपन इसमें जो स्पीसी दे रखी है उनको अपन डिस्कस करें, जैसे फॉर एग्जांपल नाइट्रोजन और ऑक्सीजन की अगर अपन बात करें तो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन है two S two two P three और यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन है two S two two P four. अब स्टूडेंट अपन जानते हैं कि इस साइड में जेड इफेक्टिव के हिसाब से आईपी बढ़ना चाहिए था, बट यहाँ पर स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है इसलिए आईपी किसका ज्यादा होगा, नाइट्रोजन का आईपी ज्यादा होगा। एक अपने को ऑक्सीजन और ऑक्सीजन प्लस दे रखा है तो कैटायन का आईपी क्या होता है, ज्यादा। तो ऑक्सीजन से आगे मतलब नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में आईपी ज्यादा किसका होगा, नाइट्रोजन का। लेकिन अब ऑक्सीजन प्लस का आईपी जो है वो कहाँ रखे अपन, ऑक्सीजन की तुलना में ऑक्सीजन प्लस का ज्यादा होगा, क्या वो नाइट्रोजन से भी ज्यादा होगा क्या? तो स्टूडेंट जनरली जो है ना अपन आईपी वन और आईपी टू की बात करें, भले ही एलिमेंट दूसरे हों, ठीक है ना, आईपी टू जो है वो काफी ज्यादा वैल्यू रखता है आईपी वन की तुलना में, तो यहाँ पर O plus यहाँ पर होगा और नियॉन प्लस इससे आगे आएगा क्योंकि आईपी वन भी नियॉन का ज्यादा होता है ऑक्सीजन की तुलना में, और दोनों के आईपी टू को कंपेयर करें तो नियॉन प्लस का आईपी ही ज्यादा आएगा क्योंकि आईपी वन ही काफी ज्यादा है तो आईपी टू तो और जेड इफेक्टिव बढ़ने के कारण और ज्यादा आएगा, तो आंसर will be four. अपन देखते हैं student next question, question number seventeen, number of electron in the penultimate shell of a D block element will be. तो डी ब्लॉक एलिमेंट का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप जानते हो student, N minus one D के अंदर वन टू टेन इलेक्ट्रॉन और एन एस में इलेक्ट्रॉन जीरो से दो। जनरली एन एस में इलेक्ट्रॉन एक या दो होता है, बट यार जीरो अपन ये पैलेडियम को ध्यान में रखते हुए मैं बता रहा हूँ, पैलेडियम 46 को ध्यान में रखते हुए, जिसका कॉन्फ़िगरेशन होता है krypton four D ten five S zero, की स्पेशल कॉन्फ़िगरेशन को ध्यान में रखते हुए एनएस में जीरो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर मैं शो कर रहा हूँ। अब स्टूडेंट अपन एक चीज तो जानते हैं, एक चीज तो अपन जानते हैं स्टूडेंट कि एन माइनस वन डी में वन टू टेन है, तो एन माइनस वन एस और पी में तो इलेक्ट्रॉन अपन भर चुके हैं और डी के अंदर इलेक्ट्रॉन वन टू टेन भर रहे हैं, इसको थोड़ा सा और एक्सप्लोर आपने कर दिया, तो ये तो एन सेल हो गया और ये एन माइनस वन सेल हो गया, ये तो आउटर मोस्ट सेल हो गया और ये पेनल्टीमेट सेल हो गया। तो पेनल्टीमेट सेल में डी में अगर कम से कम एक इलेक्ट्रॉन होगा तो अपने पास नौ इलेक्ट्रॉन होंगे पेनल्टीमेट सेल में, और ज्यादा से ज्यादा दस इलेक्ट्रॉन होंगे तो अपने पास एटीन इलेक्ट्रॉन होंगे। तो पेनल्टीमेट सेल में मिनिमम अपने पास नौ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं और मैक्सिमम कितने, एटीन।
Answer will be first. Next question देखो, which of the following electronic configuration is not suitable for P block element. ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसमें अगर आपको थोड़ा सा बेसिक पता है तो क्वेश्चन बहुत ही आसान था। देखो अगर अपन बात करें सेकंड पीरियड में इलेक्ट्रॉन टू एस टू पी में एंटर करता है, थर्ड पीरियड में थ्री एस थ्री पी में, four S three D four P, ये अपना स्ट्रक्चर हो गया फोर्थ पीरियड का। Five S four D five P, six S four F five D six P, और सातवें पीरियड में अपन इलेक्ट्रॉन भरते हैं इन सबसेल के अंदर। अब एक चीज तो आपको समझ में आ गई होगी स्टूडेंट, अगर अपन सिक्स पी का कोई एलिमेंट, पी ब्लॉक का कोई एलिमेंट है जो सिक्स पीरियड के अंदर है, तो एन माइनस वन डी मतलब सिक्स को अगर अपन एन बोले तो एन माइनस वन कितना हो गया फाइव, तो फाइव डी तो भर दिया आपने इलेक्ट्रॉन भरने से पहले, लेकिन फाइव एफ अपन ने नहीं भरा, वो तो नेक्स्ट पीरियड में अपन भरेंगे। मतलब एन का मान अगर कुछ भी रखें अपन, सिक्स रखें या सेवन रखें, तो एन माइनस वन डी तो फील्ड शो कर सकते हो, बट एन माइनस वन का एफ आप भरा हुआ शो नहीं कर सकते। तो यहाँ पर आप पी ब्लॉक का जैसे फॉर एग्जांपल आपने सिक्स रखा, यहाँ पर सिक्स रखा तो फाइव एफ थोड़ी भर दिया आपने, वो तो आप सेवंथ पीरियड में भरोगे, तो ये इनअप्रोप्रिएट कॉन्फ़िगरेशन हो गया। बाकी कॉन्फ़िगरेशन आप चेक कर सकते हो, करेक्ट है पी ब्लॉक के लिए। नेक्स्ट है वो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ये आपको कोई कॉन्फ़िगरेशन दे रखा है स्टूडेंट, इसमें आपको एन बराबर सेवन रखना है। तो चलो एन बराबर सेवन रख देते हैं। तो यहाँ पर जैसे for example seven S two हो गया, यहाँ पर आपने जो है फाइव एफ हो गया, फाइव एफ में इलेक्ट्रॉन वन टू फोर्टीन आप भर रहे हो, यहाँ पर फिर सिक्स होगा अपने पास, सिक्स डी के अंदर जीरो या एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो आप जानते हो स्टूडेंट कि अगर आपने डी में इलेक्ट्रॉन जीरो या एक है, जीरो या एक इलेक्ट्रॉन अगर डी में है और एफ के इलेक्ट्रॉन शो कर रखे हैं तो element belong to F block, और एलिमेंट अगर एफ ब्लॉक का है तो फाइव एफ का मतलब एक्टिनॉइड हो गया, एक्टिनॉइड, और आप जानते हो एफ ब्लॉक वालों को इनर ट्रांजिशन भी कह सकते हैं, तो answer will be four, both second and third. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं student, question number twenty, which of the following oxide is most acidic. तो अगर अपन बात करें स्टूडेंट तो ये तो अपना बेसिक हो गया, ये अपना एम्फोटेरिक हो गया, ठीक है ना, ये एसिडिक है और ये भी एसिडिक है, लेकिन ज्यादा एसिडिक कौन होगा, जिसकी ई एन ज्यादा होगी, तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, what is the atomic number of the element which belong to the fifth period and group sixteen. अच्छा, ग्रुप सिक्सटीन की अगर मैं बात करूं या सिक्स्थ एक की बात करूं तो अपने पास एलिमेंट है ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेल्यूरियम और पोलोनियम। अगर अपन बात करें इसके अंदर ऑक्सीजन का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, two S two two P four, तो यहाँ पर three four five, five S two five P four, ठीक है ना। पांचवें पीरियड के अंदर सिक्सटीन ग्रुप का एलिमेंट अपने पास टेल्यूरियम है। तो आपको अभी अभी मैंने बताया है कि फाइव एस और फाइव पी के पहले अपन यहाँ पर फोर डी के अंदर इलेक्ट्रॉन भरे हुए शो कर सकते हैं, और पांचवें पीरियड में एलिमेंट भर रहे हो तो फोर्थ का जो आपने क्रिप्टॉन है वो आप इनर्ट गैस जो है वो यहाँ पर लिख सकते हो। तो एटॉमिक नंबर कितना हो जाएगा यहाँ पर 36 प्लस एस में दो इलेक्ट्रॉन भर रखे हैं, डी में 10 इलेक्ट्रॉन भर रखे हैं और पी में आपने चार इलेक्ट्रॉन भर दिए, तो आपके पास कितना हो गया 52, ठीक है ना। तो ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपन ने लिख लिया, तो आंसर कौन सा होगा इसमें, third. Question number 22, if an element ox from the highest oxide of the formula XO3 then it belong to group. तो आपको XO3 के बारे में बोल रखा है, तो इसके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आ रहा है, प्लस सिक्स। तो कौन सा ग्रुप है जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस शो तक, प्लस सिक्स तक शो कर सकता है, वो है अपना ग्रुप नंबर 16, क्योंकि यहाँ पर जनरल कॉन्फ़िगरेशन होगा N S two N P four, जिसके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए स्टूडेंट, सिक्स हो गए। तो आपको पता है कि ये ग्रुप 16 का एलिमेंट जो है वो अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सिक्स के अंदर कंपाउंड बना सकता है। तो answer will be third. Next question देखो, match the element with their corresponding IP one. IP one के बारे में स्टूडेंट क्वेश्चन है, तो अपने को पता है कि बेरिलियम और बोरोन, बेरिलियम बोरोन और अपने पास नाइट्रोजन और ऑक्सीजन है। तो इस साइड में आईपी नाइट्रोजन का ज्यादा होगा और यहाँ पर बेरिलियम का ज्यादा होगा, और अगर अपन इन दोनों की बात करें तो इस पेयर का आईपी क्या होगा, ज्यादा, ठीक है ना। तो स्टूडेंट सबसे ज्यादा आईपी किसका हो गया, नाइट्रोजन का आईपी सबसे ज्यादा हो गया। तो नाइट्रोजन के लिए सबसे ज्यादा वाली वैल्यू मैं यहाँ पर मैच कर देता हूँ, फिर नंबर आएगा ऑक्सीजन का, और इन दोनों के अंदर बेरिलियम और उसके बाद में बोरोन। तो आपको आपने मैच किया तो पी में अपन डी आ रहा है, तो पी में D answer will be third. Next question बात करते हैं अपन, question number 24, which of the following element has maximum value of IP2? IP का जब भी क्वेश्चन आए तो अपने को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे बिना बात नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ पर देखो स्केडियम दे रखा है अपने को, टाइटेनियम दे रखा है, ठीक है ना, क्रोमियम दे रखा है और मैग्नीज दे रखा है। तो IP2 की बात कर रहा है, इसका मतलब अपने पास यहाँ पर चलो एक बार कॉन्फ़िगरेशन लिख ले, three D one four S two titanium है ये, तो यहाँ पर three D two four S two और यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन होगा three D five four S one और यहाँ पर होगा three D five four S two. I P one की मतलब हो गया कि एक एक इलेक्ट्रॉन तो अपन निकाल चुके हैं, इसका मतलब वास्तव में क्वेश्चन अपने को यहाँ से पूछा है, टाइटेनियम प्लस, क्रोमियम प्लस और मैग्नीज प्लस, एक एक इलेक्ट्रॉन अपन निकाल चुके हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर three D one four S one configuration है, यहाँ पर three D two four S one है और यहाँ पर थ्री डी फाइव रह गया और यहाँ पर अपने को three D five four S one. तो देखो अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो एसोसिएटेड एनर्जी I P to अपन कह सकते हैं। आपको पता है कि स्टूडेंट क्रोमियम प्लस से इलेक्ट्रॉन निकालना काफी मुश्किल रहेगा क्योंकि स्टेबल डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन से इलेक्ट्रॉन निकलता है। When electron exits from stable configuration IP more than expected, तो इसका आसपास से काफी ज्यादा यहाँ पर आएगा। तो अपन यहाँ आइडिया लगा पा रहे हैं कि क्रोमियम का I P to क्या होगा सबसे ज्यादा।
Question number 25, choose the correct order of radius for the following. तो अपन जानते हैं स्टूडेंट न्यूट्रल की तुलना में एनाइन बड़ा होता है, एनाइन बड़ा होता है और कैटायन क्या होता है, छोटा। अगर करस्पॉन्डिंग एलिमेंट आप जैसे फॉर एग्जांपल M plus ले लिया, M, M minus ले लिया, तो इस साइड में Z तो सेम है, है ना, लेकिन इलेक्ट्रॉन बढ़ रहा है इसलिए Z इफेक्टिव घटेगा, और Z इफेक्टिव घटेगा तो साइज जो है वो बढ़ेगी। तो अपन कह सकते हैं answer will be first. Next question student, next question की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। Question number 26, which of the following possibility have smallest cation and anion. तो ये क्वेश्चन तो काफी सिंपल सा था कि स्मॉलेस्ट कैटायन की अगर अपन बात करें, स्मॉलेस्ट कैटायन की अगर अपन बात करें स्टूडेंट, तो वो अपना होता है H plus, और एनाइन की अगर अपन बात करें तो स्मॉलेस्ट एनाइन जो है वो अपने पास होगा कौन सा, F minus. कोई H minus के बारे में सोचता है तो गलत हो जाएगा, H minus तो F minus C L minus से भी बड़ा होता है, ठीक है ना। पीरियोडिक टेबल का सबसे छोटा एनाइन जो है वो F minus, answer will be second. Next question, next question number 27, identify the block to which an element with electronic configuration. एक इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अपने को दे रखा है, इसमें n का मैक्सिमम मान कितना है। देखो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ n वो तो आपको पता है पीरियड को बताएगा, तो यहाँ पर पीरियड कौन सा है अपने पास, सिक्स। इसका मतलब जो एलिमेंट आपको दे रखा है वो सिक्स पीरियड का है, और सिक्स पीरियड के अंदर इलेक्ट्रॉन कौन कौन से सबसेल में एंटर करता है ये अपन पहले से जानते हैं, six S, four F, five D और सिक्स पी। आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन सिक्स एस में इलेक्ट्रॉन भर दिया आपने, उसके बाद में आप इलेक्ट्रॉन जो है वो आपने एक इलेक्ट्रॉन डी में भरा होगा, एक इलेक्ट्रॉन डी में भर रखा है आपने, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन अपन फोर एफ में भरते हैं तो फोर एफ फोर्टीन तक भरा हुआ है, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन डी में भरकर पी की ओर बढ़ते हैं तो आपको पता है सिक्स पी तो यहाँ पर है ही नहीं, इसका मतलब पी ब्लॉक का नहीं है। डी में अगला इलेक्ट्रॉन नहीं गया है, अगर अगला इलेक्ट्रॉन जाता तो डी ब्लॉक का होता, तो ये एलिमेंट एफ ब्लॉक से बिलोंग करेगा। बात करें क्या, और सिंपल सा कंसेप्ट, अगर डी में एक या जीरो इलेक्ट्रॉन है और एफ के इलेक्ट्रॉन शो कर रखे हैं तो element belong to F block. तो यहां पर आंसर कौन सा हो जाएगा, the successive ionization energy for an element A are as follows. अभी अभी स्टूडेंट अपन ने डिस्कस किया है कि सक्सेसिव आईपी लगातार इंक्रीजिंग ऑर्डर में होगा, तो IP1, IP2 और IP3 जो लगातार इंक्रीजिंग ऑर्डर में होंगे। क्वेश्चन में आपको IP1 और IP3 दे रखा है, IP1 और IP3 दे रखा है, तो IP2 उनके बीच की वैल्यू होगी, तो यहाँ पर 27 और 51 के बीच की वैल्यू यहाँ पर 33, तो IP2 ये आपको पूछा है, तो answer will be second. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं पर student 29, period number, group number, block of the element having atomic number 42। देखो जब कभी भी अपने को इस टाइप की इंफॉर्मेशन पूछी जाती है तो अपन सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो। तो देखो 42 आपको एटॉमिक नंबर दिया है, तो 42 से ठीक पहले इनर्ट गैस कौन सा आता है, क्रिप्टॉन। कौन से पीरियड का लास्ट है, फोर्थ का। तो ये एलिमेंट कौन से ब्लॉक से बिलोंग करे, कौन से पीरियड से बिलोंग करेगा, फिफ्थ से। और फिफ्थ के अंदर इलेक्ट्रॉन एंटर करता है five S, डी और फाइव पी के अंदर, इन सब सेल में इलेक्ट्रॉन जाता है फिफ्थ पीरियड में। तो सबसे पहले इलेक्ट्रॉन अपन एस में भरेंगे, छत्तीस और दो अड़तीस हो गए। उसके बाद में अपन इलेक्ट्रॉन जो डी में भरेंगे, तो अपने पास कितने इलेक्ट्रॉन और भरने हैं अपने को, देखो छत्तीस अड़तीस, अड़तीस के बाद में चार इलेक्ट्रॉन अपने को और भरना है। अब एग्जैक्टली इस कॉन्फ़िगरेशन में कोई गड़बड़ होती है क्या, वो एक अलग मैटर हो गया, एस का इलेक्ट्रॉन डी में शिफ्ट होगा नहीं होगा, लेकिन आपने कॉन्फ़िगरेशन लिखा है तो लास्ट इलेक्ट्रॉन आपका किसमें गया है, डी में। एन का मैक्सिमम मान कितना है, पांच। इसका मतलब ये हुआ कि ये फिफ्थ तो सब में दे रखा है, ठीक है ना। आपको अगर पीरियड पूछा जाए तो पीरियड तो पांचवा होगा, और अगर अपने को इसमें ब्लॉक पूछा जाए तो डी ब्लॉक होगा, सब में दे रखा है डी ब्लॉक। अब इसमें ग्रुप नंबर, जब भी एलिमेंट डी ब्लॉक से बिलोंग करे तो एन एस और एन माइनस वन डी के इलेक्ट्रॉनों को जोड़ दो तो आप, आपके पास क्या आ जाएगा बोलो, ग्रुप नंबर, तो ग्रुप नंबर सिक्स होगा, तो answer will be second. Question number thirty, if two element of P block have difference of group number four then difference of their valence shell electrons will be, है ना। सिंपल सा क्वेश्चन है स्टूडेंट। इसमें आपको क्या है कि दो ग्रुप लिए हैं पी ब्लॉक के, फॉर एग्जांपल थर्टीन ले लिया और चार का डिफरेंस है ना, तो फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन ले लिया, ठीक है ना। अब यहां पर जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप जानते हो, जैसे आपने इसका N S two N P one लिख लिया और यहां पर N S two N P five हो गया, तो यहां पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन, और यहां पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, सात। तो अगर आपने कोई दो एलिमेंट लिया जिनके ग्रुप नंबर में चार का डिफरेंस है, तो उनके वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉनों में भी डिफरेंस कितने का होगा, चार का ही होगा। तो आंसर कौन सा होगा, third. Choose the correct ionization energy order for the given species. देखो ये अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप थोड़ा ध्यान से देखिए। इसमें देखो अपने को इसको सॉल्व करते हैं अपन। ऑक्सीजन और सल्फर, इन दोनों में आईपी ज्यादा किसका होगा, देखो स्टूडेंट ऑक्सीजन का आईपी ज्यादा होगा, क्योंकि अपन जानते हैं नीचे जाने पर आईपी जो है वो घटता है। अगर अपन बात करें ऑक्सीजन और ऑक्सीजन माइनस में से आईपी किसका ज्यादा होगा, तो ऑक्सीजन का ज्यादा होगा। कैसे ज्यादा होगा, एनायन का जेड इफेक्टिव कम होता है इसलिए आईपी क्या होगा, कम। अच्छा सल्फर और सल्फर माइनस की अगर अपन बात करें तो सल्फर का क्या होगा, ज्यादा होगा। अब अपने को O minus और S minus को अपने को चेक करना है। देखो इधर O minus का आईपी अपने को देखना है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन अपने को निकालना है, और इलेक्ट्रॉन अगर अपने को निकालना है तो ये वाला रिएक्शन का अपन शो कर सकते हैं। तो ये बेसिकली अपन कह सकते हैं आईपी ऑफ O minus, यहां पर जो एनर्जी जो एसोसिएटेड होगी वो आईपी ऑफ O minus होगी।
एस माइनस की आईपी अपन देखना चाह रहे हैं, इसका मतलब इससे इलेक्ट्रॉन अपन निकाल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हैं, तो यहाँ पर जो एनर्जी होगी वो होगी अपनी आईपी ऑफ एस माइनस। अच्छा, अपन जानते हैं थर्मोडायनेमिक्स में अपन पढ़ते हैं कि रिएक्शन को अपोजिट करने पर एनर्जी वही रहती है, केवल साइन चेंज होता है। तो अगर अपन इसको उल्टी डायरेक्शन में पढ़े तो इस डायरेक्शन के अंदर क्या हो रहा है स्टूडेंट, ऑक्सीजन जो है वो इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। तो इधर वाला प्रोसेस को अपन लिख सकते हैं delta H E G of oxygen, और इधर वाले प्रोसेस को अपन क्या लिख सकते हैं, delta H E G of sulphur. Sulphur electron gain कर रहा है तो इधर वाले डायरेक्शन में प्रोसेस अपन लिख रहे हैं। अच्छा, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ऑक्सीजन और सल्फर में किसकी ज्यादा होती है, ये सल्फर की ज्यादा होती है, ज्यादा नेगेटिव होती है, है ना। अब आपके पास ये वाली वैल्यू अगर ज्यादा है, ये वाली वैल्यू ज्यादा है, इसका मतलब आईपी ऑफ एस माइनस भी ज्यादा होगा किससे, आईपी ऑफ ओ माइनस की तुलना में। बात क्लियर है क्या? तो आप ये कह सकते हो आईपी का जो ऑर्डर है ओ माइनस और एस माइनस, वो किसका ज्यादा होगा बोलो, एस माइनस का क्या होगा ज्यादा। अब अपन बात कर लेते हैं, सबसे ज्यादा तो अपने पास आईपी किसका होगा, ऑक्सीजन का, उसके बाद में अपन सल्फर लेना पड़ेगा, और सल्फर के बाद में एस माइनस, और एस माइनस से कम आईपी किसका है अपने पास, ओ माइनस का। तो आंसर will be first, ठीक है ना। अब ये वाला क्वेश्चन भी सिमिलर ही हो गया, है ना। ये वाला क्वेश्चन जो है ना एफ और स्पीसी दे रखा है, इसमें भी अगर अपन बात करें एफ वाले की बात करें, देखो एफ और सीएल, एफ और सीएल में आईपी किसका ज्यादा होगा स्टूडेंट, फ्लोरीन का होगा। एफ और एफ माइनस में किसका आईपी ज्यादा होगा, एफ का ज्यादा होगा। सीएल और सीएल माइनस में किसका ज्यादा होगा, सीएल का। एफ माइनस और सीएल माइनस का आईपी, इसका मतलब electron affinity of fluorine and chlorine, electron affinity of chlorine ज्यादा होती है तो इसका मतलब सीएल माइनस का आईपी जो है वो एफ माइनस से क्या होगा, ज्यादा। इसका मतलब सबसे ज्यादा आईपी किसका होगा, फ्लोरीन, फिर आएगा क्लोरीन, उसके बाद सीएल माइनस और उसके बाद में एफ माइनस। तो स्टूडेंट इसमें अगर फ्लोरीन वाली स्पीसीज दे रखी है तो ऐसा ऑर्डर नहीं है, इसका मतलब ये इनकरेक्ट है। अपने को पूछा क्या है, करेक्ट है, तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट अपन। Which of the following statement is incorrect, अपने को इनकरेक्ट पूछा है। तो देखो the electron affinity of silicon is greater than that of carbon. तो देखो कार्बन और silicon, electron affinity of silicon is greater than carbon, तो ये स्टेटमेंट तो करेक्ट है। BO is amphoteric while B2O3 is acidic, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। आप कुछ एम्फोटेरिक ऑक्साइड के बारे में स्टूडेंट जानते होंगे, एक जैसे BO हो गया, Al2O3 हो गया, Ga2O3 हो गया, ठीक है ना, SNO हो गया, PbO हो गया, SnO2 हो गया, PbO2 हो गया, ZnO हो गया, ठीक है ना, V2O5 हो गया। ये कुछ एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, As2O3 हो गया, S B two O three हो गया। ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड है जो काफी बार आपके काम आते हैं। तो बी ओ एम्फोटेरिक है जबकि बी टू ओ थ्री क्या हो गया, एसिडिक। ये स्टेटमेंट करेक्ट है। The ionization energy of tellurium is less than that of aluminium, ये स्टेटमेंट जो है इस पर अपन थोड़ा सा काम करते हैं स्टूडेंट। देखो अपने पास है बोरोन, एल्यूमिनियम, ये वाला ग्रुप है अपने पास, कौन सा ये 13 या फिर थर्ड है, ठीक है ना। वैसे अपन जानते हैं यहाँ पर ट्रांजिशन कॉन्ट्रैक्शन के कारण जेड इफेक्टिव बढ़ता है और यहाँ पर लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन का इफेक्ट आता है, तो यहाँ पर जेड इफेक्टिव आईपी को बढ़ा देगा, ठीक है ना, और यहाँ पर आईपी घटता है साइज के कारण। तो बेसिकली आईपी टेल्यूरियम का इतना ज्यादा हो जाता है कि वो जस्ट बोरोन के बाद में आ जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद में अपन ये जीए का और उसके बाद में एल्यूमिनियम, तो ये जो आईपी का ऑर्डर है ग्रुप नंबर 13 का, ये आपके काफी काम का है, ये पूछा जाता है। तो अपने को जो अब अपन आंसर कर सकते हैं, ionization energy of tellurium is less than, नहीं, एल्यूमिनियम का आईपी एल्यूमिनियम से ग्रेटर है, तो ये स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट हो गया, तो आंसर will be third. लेकिन स्टेटमेंट अपन फोर्थ पढ़ लेते हैं। The ionization energy of element of copper group is less than that of, इसको चेक करते हैं अपन। देखो अगर अपन बात करें सी यू, ए जी और ए you, configuration क्या होगा student, three D ten four S one, four D ten five S one और five D ten six S one. आपको पता है कि अगर अपन चलो एक बार और लिख लेते हैं Z N C D H G के बारे में, तो यहाँ पर three D ten four S two इसी टाइप का सिमिलर कॉन्फ़िगरेशन इधर होगा। तो देखो स्टूडेंट यहाँ इलेक्ट्रॉन निकलने से स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन निकलने से अगर स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन मिलता है तो आईपी लेस देन एक्सपेक्टेड, तो यहाँ पर कॉपर का आईपी जो है जेड एन की तुलना में कम होगा, तो यहाँ पर आईपी का ऑर्डर ये होगा। तो ionization energy of copper group is less than that of respective element of copper group, इसमें एग्जैक्टली जेड एन ग्रुप है, थोड़ा आप ये समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो आप ये कह सकते हो इसमें आंसर कौन सा होगा, बोलो, आंसर होगा अपना इसमें थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following order of metallic character is correct for beryllium, magnesium, calcium, phosphorus और सिलिकॉन। तो मेटेलिक कैरेक्टर का स्टूडेंट क्वेश्चन है इसके अंदर, तो आप जानते हो कि अपन ईएन से इस चीज को अपन रिलेट कर सकते हैं, है ना। नॉन मेटेलिक कैरेक्टर जो होते हैं वो ईएन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं और मेटेलिक कैरेक्टर क्या होते हैं, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो अपन इनकी ईएन लिख लेते हैं, जैसे for example lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, और अगर अपन बात करें sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, और इस टाइप से अपने पास कैल्शियम, इस टाइप से अपन कुछ एलिमेंट्स को मैंने लिखा है।
तो लेफ्ट टू राइट जाने पर ई एन जो है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो यहाँ पर 1.0, 1.5, 2.0, 2.5, 3.0, 3.5 इस टाइप से ई एन जो है वो बढ़ रही है। और इस पीरियड की अगर अपन बात करें तो 0.9, 1.2, 1.5, 1.8, 2.1 इस टाइप से ई एन जो है वो आगे बढ़ रही है। और इस साइड में ई एन घटेगी तो 1.0। तो जिसमें सबसे कम ई एन होगा उसका मेटलिक कैरेक्टर क्या होगा, सबसे ज्यादा। तो कैल्शियम अपना जो है वो सबसे ज्यादा, तो कैल्शियम 2 में अपने को दे रखा है। सबसे ज्यादा ई एन अपने पास जो एलिमेंट दे रखे हैं वो कौन कौन, देखो एक तो कैल्शियम अपने, अ, इसमें है, एक अपने को दे रखा है फॉस्फोरस दे रखा है, ठीक है ना, सिलिकॉन दे रखा है, बेरिलियम दे रखा है, मैग्नीशियम दे रखा है, ये अपने पास एलिमेंट है। तो अपने पास करेक्ट ऑर्डर कौन सा हो जाएगा, सबसे ज्यादा मेटेलिक कैरेक्टर जो है किसमें आएंगे, कैल्शियम के अंदर, क्योंकि इसकी ई एन कम है। और सबसे ज्यादा ई एन किसकी अपने पास, सिलिकॉन, ठीक है ना। सबसे ज्यादा ई एन अपने पास जो है 1.8, 2.1 फॉस्फोरस, फॉस्फोरस के अंदर मेटेलिक कैरेक्टर सबसे कम होंगे, तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट अपन। Question number 34, the IUPAC symbol for the element with atomic number 119, अन अन अनियम, आंसर 4 हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं, द आयोनिक रेडियाई। अब देखो अपने को इसमें नाइट्राइड दे रखा है, ऑक्साइड दे रखा है और अपने को फ्लोराइड दे रखा है। इन सब के अंदर 10 इलेक्ट्रॉन है। 10 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब हो गया ये आइसो इलेक्ट्रॉनिक हो गए। आइसो इलेक्ट्रॉनिक के अंदर इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, सेम, और इलेक्ट्रॉन सेम तो जेड बढ़ेगा तो जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, और जेड इफेक्टिव बढ़ेगा तो साइज जो है वो घटेगी। तो आप ये कह सकते हो जो भी इनकी वैल्यूज होंगे वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होने चाहिए। तो यहाँ पर देखो ये लगातार डिक्रीजिंग ऑर्डर में रेस्पेक्टिवली, तो आंसर will be first, ठीक है ना। तो अपन देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन फोर, है ना, 36, the first ionization enthalpy of sodium is 5.1। तो फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी का मतलब हो गया कि सोडियम अपने पास गैसियस स्टेट में आइसोलेटेड एटम है, उससे आप एक इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो। ये वैल्यू दे रखी है आपको 5.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब इसमें पूछा क्या है, value of electron gain enthalpy. Electron gain enthalpy जो है Na plus के लिए, तो Na plus अपने पास है, वो इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो बेसिकली Na, अ, गैसियस एलिमेंट ये मिलेगा, तो ये वाली वैल्यू कितनी होगी। तो रिएक्शन को बिल्कुल अपोजिट किया है, तो यहाँ पर ये वाली वैल्यू जो है उसका केवल साइन चेंज होगा, तो यहाँ पर माइनस में 5.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट अपना आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं student, question number 37, which of the following atom है the highest first ionization energy. अपन जानते हैं एक तो देखो sodium, potassium, rubidium, sodium, potassium और rubidium, potassium, calcium, scandium, तो आप जानते हो स्टूडेंट कि यहाँ पर इधर जाने पर आईपी घटता है और इधर जाने पर आईपी बढ़ता है। अब या सवाल आता है कि सोडियम और स्कैंडियम में किसका आईपी ज्यादा होगा, हाईएस्ट पूछा है, तो स्कैंडियम का आईपी क्या होगा, ज्यादा, क्योंकि डी ब्लॉक वालों का आईपी जो है जनरली क्या होता है, ज्यादा, क्योंकि डी का सिग्मा क्या होता है, कम। तो आंसर यहाँ पर कौन सा होगा, 4। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं स्टूडेंट अपन, question number 38, mark the group which has maximum number of elements in Mendeleev's periodic table. देखो अगर ग्रुप नंबर थर्ड या थर्ड बी की अपन बात करें स्टूडेंट्स, तो इसके अंदर अपने पास एलिमेंट है स्कैंडियम, इट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर, यहाँ पर फोर एफ के एलिमेंट भी यहीं पर है और फाइव एफ के एलिमेंट भी यहीं पर है। एटॉमिक नंबर 21, 39, ठीक है ना, 57 और 89। तो यहाँ पर आपको मैंने पहले भी इसी सॉल्यूशन में बता रखा है कि 58 से 71 और यहाँ पर 90 से लेकर 103, ये 14 एंड 14 28 एलिमेंट तो एफ ब्लॉक के हो गए, 28 तो एफ ब्लॉक के हो गए, और ये 4 एलिमेंट जो है वो डी ब्लॉक के हो गए। तो टोटल 32 एलिमेंट है किसके अंदर, ग्रुप नंबर थर्ड के अंदर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, ठीक है ना, और आप जानते हो ये तो थर्ड बी है, अगर मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में थर्ड अपन ग्रुप दे रखा है तो थर्ड ए के एलिमेंट भी अपन इसके अंदर ले सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे थर्ड ए, ये तो केवल अपन बात कर सकते हैं, ये अपने पास थर्ड बी है, ठीक है ना, और थर्ड ग्रुप जो है वो ए और बी सब ग्रुप में बटा हुआ है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट सबसे ज्यादा किसमें प्रेजेंट होंगे बोलो, थर्ड के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं अपन question number 39, among magnesium, magnesium plus 2, aluminium, aluminium plus 3, which of the following species will have the largest and smallest size? तो इसमें, इसमें देखो अपने को पता है कि कैटायन जो है वो, अ, रेस्पेक्टिव जो न्यूट्रल एटम होता है उससे छोटा होता है। एल्यूमिनियम और एल्यूमिनियम प्लस थ्री के अंदर कौन छोटा होगा, एल्यूमिनियम प्लस थ्री छोटा होगा। अच्छा, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम की अगर अपन बात करें तो मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के अंदर कौन छोटा होगा, लेफ्ट टू राइट जाने पर अपन जानते हैं जेड इफेक्टिव बढ़ता है तो साइज घटेगी, तो यहाँ पर एल्यूमिनियम की साइज क्या होगी, कम होगी। तो आप ये कह सकते हो कि मैग्नीशियम जो है वो एल्यूमिनियम से क्या है, बड़ा, ठीक है ना, और मैग्नीशियम की तुलना में मैग्नीशियम प्लस टू जो है वो छोटा होगा, मैग्नीशियम से मैग्नीशियम प्लस टू क्या होगा, छोटा। तो सबसे बड़ा तो, और एल्यूमिनियम प्लस थ्री एल्यूमिनियम से क्या होगा, छोटा। इसका मतलब सबसे बड़ा तो कौन होगा अपने पास, मैग्नीशियम। और जो छोटे एलिमेंट है एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम से भी छोटा कौन होगा, ए एल प्लस थ्री। तो largest will be magnesium and smallest will be A L plus three. तो answer will be third. Next question देखते हैं अपन, Question number 40, uh, which of the following is amphoteric oxide. तो ये आपको पहले एम्फोटेरिक ऑक्साइड मैंने सारे बता दिए हैं, तो answer will be second. Next question देखो 41, aluminium is diagonally related to, तो ये अपने को थोड़ा ध्यान रखना है, लिथियम, बेरिलियम, बोरोन, ये सेकंड पीरियड के जैसे एलिमेंट है। यहां पर अपन बात करें जैसे सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और यहां पर अपन ले सकते हैं सिलिकॉन। तो लिथियम डायगोनली रिलेटेड होता है मैग्नीशियम से, बेरिलियम एल्यूमिनियम से और बोरोन सिलिकॉन से। Due to almost similar ionic potential these are diagonally related. तो आप ये कह सकते हो इसमें एल्यूमिनियम का डायगोनल रिलेशनशिप किसके साथ है, तो अपना आंसर होगा बेरिलियम, ठीक है ना। तो answer will be third. Next question देखते हैं students, question number 42, the lanthanide contraction is responsible for the fact that. तो लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन होता क्या है, अपन देखो स्कैडियम, इट्रियम, लेंथेनम और एक्टिनियम, इसी प्रकार से टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम और रदरफोर्डियम, ये अपने पास थर्ड बी ग्रुप है और ये अपने पास फोर्थ बी ग्रुप है, ठीक है ना। अगर अपन बात करें यहाँ पर 21 से 22 एक जेड बढ़ने का जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, यहाँ पर 39 और 40 एटॉमिक नंबर हो गया, यहाँ पर देखो 57 और यहाँ पर अपना कितना हो गया 72। तो आप कह सकते हो यहाँ पर बेसिकली आप लेंथेनम से हाफनियम गए तो 14 एलिमेंट 4F के आगे, जिसके कारण जेड इफेक्टिव बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, जो कि यहाँ पर बढ़े हुए सेल के इफेक्ट को जो है वो कंपनसेट कर देगा। ये जेड इफेक्टिव जो है वो सेल के इफेक्ट को कंपनसेट कर देगा। तो आप कह सकते हो ये 4D वाले एलिमेंट जो है, 4D और 5D के रेस्पेक्टिव एलिमेंट जो है उनकी साइज ऑलमोस्ट सेम रह जाती है। इसी को अपन लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन अपन कहते हैं। तो आप मुझे एक चीज बताओ, इसमें साइज से रिलेटेड अपने को बात करनी है, तो जर्कोनियम और हाफनियम की अगर अपने बात करूं तो देखो टाइटेनियम, जर्कोनियम, हाफनियम, तो ये 3D का एलिमेंट है, ये 4D का एलिमेंट है और ये 5D का एलिमेंट है। तो 4D और 5D के एलिमेंट की साइज ऑलमोस्ट सिमिलर हो जाती है, है ना, लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन के कारण। तो यहाँ पर साइज से रिलेटेड पॉइंट ये वाला है, तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। ऑक्सीडेशन स्टेट से रिलेटेड कोई बात यहाँ पर अपने को नहीं करनी, तो आंसर कौन सा होगा। अब जर्कोनियम और एट्रियम दे रखा है तो ये रेस्पेक्टिव एलिमेंट नहीं है, क्योंकि टाइटेनियम, जर्कोनियम और इधर स्कैडियम, एट्रियम, तो इनकी साइज ऑलमोस्ट सेम बता रखी है इसमें, तो ये स्टेटमेंट आपका क्या होगा, गलत। तो 42 में आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Consider the element fluorine, chlorine, oxygen, nitrogen, the correct order of the chemical reactivity in terms of oxidizing property. तो अपन स्टूडेंट ईएन से भी जानते हैं कि अपन ऑक्सीडाइजिंग नेचर को अपन ईएन से रिलेट कर सकते हैं। तो फ्लोरीन की ईएन सबसे ज्यादा, उसके बाद में नंबर आता है ऑक्सीजन का, सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट फ्लोरीन होगा, उसके बाद ऑक्सीजन, है ना। तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड। क्लोरीन और नाइट्रोजन के अंदर क्लोरीन का ऑक्सीडाइजिंग नेचर क्या होता है, ज्यादा।
Among the following the element which is not liquid at room temperature 30 degree centigrade. देखो स्टूडेंट अपन क्या है, ये क्वेश्चन आपको इसलिए दिया गया है कि जनरली लिक्विड एलिमेंट्स लिखे हुए आते हैं, उसके अंदर अपने को है ना सीजियम गैलियम वगैरह अपने को दे रखे होते हैं, तो ध्यान रखना वो 25 पर नहीं होते हैं, बट 30 के अंदर अंदर तो आपको मिल जाएंगे ये लिक्विड। तो आपको पता है जर्मेनियम जो है वो सॉलिड एलिमेंट है, ठीक है ना। तो ये इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 44 में आंसर कौन सा होगा, second. Question number 45, A B C are related to Dobereiner triad. तो डोबरेनर नाम के साइंटिस्ट ने तीन तीन एलिमेंट के सेट बनाए थे और वो प्रॉपर्टी में सिमिलरिटी शो कर रहे थे, और उसमें एक ट्रेंड देखने को मिला कि फर्स्ट और थर्ड का जो मास है उसका एवरेज सेकंड वन के एवरेज के, फर्स्ट और थर्ड का जो एवरेज है मास का वो सेकंड के आसपास होगा। तो यहाँ पर एबीसी तीन एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं कि डोबरेनर ट्रायड से रिलेटेड ये एलिमेंट है। If the atomic mass of A and C, A और सी एलिमेंट का मास आपको दे रखा है 7 और 23, ठीक है, respectively. Atomic mass of B will be, आपको बी का एटॉमिक मास आपसे पूछा है, ठीक है ना। If C is the middle element of triad, इसका मतलब ट्रायड जो है एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में वो अपना ए सी बी है। क्लियर है क्या? अब अपने को ए और सी का मास दे रखा है, तो देखो मास ऑफ ए और थर्ड एलिमेंट कौन है, मास ऑफ बी का एवरेज जो है वो ऑलमोस्ट इक्वल होगा मास ऑफ सी के। ये डोबरेनर ट्रायड रूल कहता है अपने का, मिडल एलिमेंट क्योंकि सी बोल रखा है, तो अपने को मास ऑफ ए और सी दे रखा है, तो यहाँ पर मास ऑफ सी आपको 23 दे रखा है और मास ऑफ ए जो है वो आपको दे रखा है 7, मास ऑफ बी आपसे पूछा है, ठीक है ना, तो ये 46 हो गया और 46 में से अपन 7 माइनस करेंगे 39, तो आंसर कौन सा होगा, सेकंड वाला। इसमें कईयों ने इसलिए मिस्टेक की होगी। Which of the following set of element follow the law of octave of Newland? Newland नाम के साइंटिस्ट ने कुछ एलिमेंट्स को इस टाइप से अरेंज किया था कि वो फर्स्ट एलिमेंट जो हर फर्स्ट एलिमेंट एट्थ एलिमेंट के साथ में प्रॉपर्टी में सिमिलरिटी शो करे। जैसे for example lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. इसी प्रकार से sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, potassium, calcium. उस टाइम इनर्ट गैस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट एलिमेंट अपन ये माने तो फर्स्ट एलिमेंट अगर ये वाला है तो second, third, fourth, fifth, six, seventh और एट्थ, एट्थ एलिमेंट इसके साथ में प्रॉपर्टी में सिमिलरिटी शो करता है, इसी को अपन ऑक्टेव रूल बोलते हैं। लेकिन आपको पता है कैल्शियम के बाद में, आपको पता है एल्यूमिनियम के बाद में सिमिलर प्रॉपर्टी वाला गैलियम आएगा, लेकिन वो 8 के इंटरवल के बाद में नहीं आएगा। आप जानते हो स्केडियम से लेकर जेडन तक डी ब्लॉक वाले एलिमेंट आ जाएंगे तो इंटरवल 8 के बजाय 18 का हो जाता है। तो आप ये कह सकते हो कि कैल्शियम तक ही वैलिड है, अप टू कैल्शियम वैलिड है। तो कैल्शियम से हैवी एलिमेंट आपको अगर नजर आ जाए, इसका मतलब वहां पर कौन सा रूल फॉलो नहीं हो रहा, ऑक्टेव रूल फॉलो नहीं हो रहा। Answer will be third.
Question number 47, which of the following element is not related to the correction in atomic mass in Mendeleev's periodic table? देखो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल के अंदर कुछ एलिमेंट्स के एटॉमिक मास में करेक्शन वाली बात आई। जैसे फॉर एग्जांपल उन्होंने मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर एलिमेंट्स को रखा और इस टाइप से वो एलिमेंट को रख रहे हैं, ठीक है ना। अब इन्होंने देखा कि, अ, मास का इंक्रीजिंग ऑर्डर जो जानते हैं अपन, उसके हिसाब से जी जो है वो एफ और एच के बीच में आना चाहिए, बट एग्जैक्टली ये जी जो है वो एग्जैक्टली कोई दूसरे से सिमिलरिटी शो कर रहा है, इसका मतलब मास उसका फिर ज्यादा होना चाहिए। तो इन्होंने फिर, अ, कईयों के मास को दोबारा चेक किया तो कईयों के मास में क्या आया, करेक्शन उनको आया। तो आप वो एलिमेंट ध्यान रख सकते हो, यूरेनियम, बेरिलियम, इंडियम, इनके मास में करेक्शन हुआ था मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में, तो आयरन अपना इसमें आंसर होगा, ये सही नहीं होगा। तो इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन था ये, आप आगे से ध्यान रखें अगर क्वेश्चन आपका गलत हुआ है तो। Mendeleev's periodic table is in increasing order of atomic mass, but some pair of elements is in decreasing order of atomic mass. Which of the following is not an anomalous pair in Mendeleev's periodic table? देखो मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल जो थी वो एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में थी, है ना, लेकिन उनकी फिर भी प्रायोरिटी क्या थी कि सिमिलर प्रॉपर्टी वाले एलिमेंट एक जगह पर आए। उसके लिए अगर उन्होंने एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर को कहीं पर फॉलो अगर नहीं भी कर, नहीं भी किया तो भी उन्होंने एक प्रकार से प्रायोरिटी प्रॉपर्टीज को दी थी। तो वो कौन-कौन से एलिमेंट हैं जिन्होंने प्रॉपर्टीज के बेसिस पर उन्होंने एटॉमिक मास का ऑर्डर को एक प्रकार से फॉलो नहीं किया था, तो वो है ये वाले एलिमेंट। मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में थी, लेकिन ये एटॉमिक मास के डिक्रीजिंग ऑर्डर में पेयर थे उनके, अ, पीरियोडिक टेबल में। कारण क्या था कि उन्होंने म-, अ, म-, मास के ऑर्डर को बनाए रखने की बजाय प्रॉपर्टीज की सिमिलर प्रॉपर्टी वाले एक जगह पर आए, उसको प्रायोरिटी दी थी। तो इसमें अपने पास ये पेयर ठीक है, है ना, लेकिन ये वाला अपना आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट देखो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49, which of the following is correct in terms of Moseley's work. तो मोजले का जो वर्क था उसका अगर अपन देखें तो अंडर रूट जो फ्रीक्वेंसी था वो जेड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इस प्रकार मोजले के वर्क में ही आया था। तो अपन जानते हैं कि अगर अपन ये ग्राफ बनाएँ तो अपन स्क्वायर करें तो यहाँ पर तो अंडर रूट का अंडर रूट हट जाएगा और यहाँ पर जेड स्क्वायर। अगर अपन फ्रीक्वेंसी और जेड के बीच में अगर अपन ग्राफ बनाएँ, ठीक है ना, तो आपको पता है कि इसमें कम घात की ओर ये मुड़ेगा, इस टाइप का ग्राफ होगा। तो अगर अपन इसमें देखें तो इसमें एस वाला ग्राफ जो है वो अपना क्या होगा, करेक्ट होगा। तो answer will be 4। Uh, which of the following molecule would be selected to determine the covalent radius of oxygen? देखो कोवलेंट रेडियस को जब भी डिफाइन किया जाता है तो जिस एटम की आप कोवलेंट रेडियाई निकाल रहे हो, जिस एटम की आप कोवलेंट रेडियाई निकाल रहे हो वो एटम जो सिंगली कोवलेंट बॉन्डेड होना चाहिए, सिंगली कोवेलेंट बॉन्डेड।
तो अगर अपन बात करें O2 तो O2 में डबल बॉन्ड से जुड़ा हुआ ऑक्सीजन, O3 के अंदर अगर अपन बात करें तो इस टाइप की स्ट्रक्चर है, बॉन्ड ऑर्डर 1.5 आ रहा है यहाँ पर, CO के अंदर आयोनिक है यहाँ पर ऑक्साइड के रूप में है, H2O2 के अंदर oxygen covalent bond singly covalent bonded से बॉन्ड से बॉन्डेड है, तो आप, आपका आंसर कौन सा जाएगा यहाँ पर, थर्ड। तो ये कोवलेंट रेडियस की डेफिनेशन पर बेस्ड क्वेश्चन था। Which of the following element has maximum atomic radius. तो देखो अगर अपन बात करें ये देखो इसमें ये जो एलिमेंट हैं मैंने लिखे हैं फोर एफ सीरीज के, वैसे ये plus three oxidation state show करते हैं। अगर प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो लगातार लेफ्ट टू राइट जाने पर जो साइज है वो घटती है, इसी को लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन अपन कहते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एफ में एंटर करता है जिसका स्क्रीनिंग इफेक्ट बहुत ही कमजोर होता है, और जेड लगातार बढ़ता जा रहा है तो साइज ग्रेजुअली एक प्रकार से डिक्रीज होगी, साइज लगातार घटेगी, तो इसमें सबसे लार्जेस्ट सीरियम प्लस थ्री आना चाहिए। बट क्वेश्चन में आपको बोला क्या है, एटॉमिक रेडियस। एटॉमिक रेडियस की बात अगर अपन करें तो आयोनिक रेडियस तो सीरियम सबसे बड़ा होगा ल्यूटेशियम से, लेकिन है ना अनएक्सपेक्टेड रूप से ध्यान रखना एटॉमिक रेडियस की बात आती है तो यूरोपियम जो है वो एटॉमिक रेडियस के अंदर सबसे लार्जेस्ट होता है। लार्जेस्ट एटॉमिक रेडियाई जो है वो कौन रखता है, मतलब अगर आप आयोनिक रेडियाई की बात करें, अगर आप आयोनिक रेडियाई की बात करें तो सीरियम प्लस थ्री से लेकर ल्यूटेशियम प्लस थ्री तक लगातार साइज घटती है। लेकिन अगर आप बात करो एटॉमिक रेडियाई की, तो एटॉमिक रेडियाई की अगर अपन बात कर रहे हो एटॉमिक रेडियाई की, तो लगातार घटती है, बट यूरोपियम की साइज जो है वो सबसे ज्यादा होती है, ठीक है ना, यूरोपियम की साइज सबसे ज्यादा और बाद में ग्रेजुअली डिक्रीज होती है। तो आंसर आपका इसमें कौन सा होगा कि सबसे ज्यादा एटॉमिक रेडियाई किसकी है, यूरोपियम की। एनसीईआरटी के अंदर बाकायदा इसका डाटा भी दे रखा है, तो ये पॉइंट ध्यान रखना है स्टूडेंट्स। आप जनरली इसमें सीरियम प्लस थ्री कर दोगे कि सीरियम की आयोनिक रेडियाई ज्यादा होती है तो कोवलेंट एटॉमिक रेडियाई भी क्या होनी चाहिए ज्यादा, बट एटॉमिक रेडियाई सबसे ज्यादा किसकी होती है, यूरोपियम की, ठीक है ना। तो इसमें आंसर कौन सा जाएगा इसके अंदर, थर्ड। क्वेश्चन नंबर 52। अब ये वाला क्वेश्चन देखो अच्छा क्वेश्चन है। इसमें अभी अभी अपन एक थोड़ी देर पहले क्वेश्चन डिस्कस किया था कि अगर अपन फर्स्ट बी और सेकंड बी की अपन बात करें, जैसे कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, यहाँ पर Z N C D H G, यहाँ पर general configuration N minus one D के अंदर 10 इलेक्ट्रॉन है और एन एस में 1 इलेक्ट्रॉन है। और यहाँ पर अगर अपन बात करें तो एन माइनस वन डी के अंदर 10 इलेक्ट्रॉन है और एन एस में 2 इलेक्ट्रॉन है। तो स्टूडेंट्स अगर अपन पहले इलेक्ट्रॉन की बात करें, पहला इलेक्ट्रॉन अगर निकलेगा तो इस वाले ग्रुप के अंदर पहला इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन डी टेन मिलेगा, तो यहाँ पर आईपी एक्सपेक्टेड से कम होगा। इसका मतलब ये हुआ कि कॉपर और Zn के अंदर आईपी ज्यादा किसका होता है, Zn का हुआ।
अब अपन बात करते हैं स्टूडेंट कॉपर और कॉपर प्लस की, तो जेड इफेक्टिव करस्पॉन्डिंग कैटायन का ज्यादा होता है। Zn और Zn plus में आईपी ज्यादा किसका होगा, Zn plus का ज्यादा होगा, ठीक है ना। तो सबसे ज्यादा आईपी जो है वो किसका होगा स्टूडेंट, अपन ये कह सकते हैं कि कॉपर और कॉपर प्लस में सबसे ज्यादा किसका होगा, कॉपर प्लस का होगा, ठीक है ना। अगर अपन बात करें इसमें Zn plus और, अ, Cu plus, इनमें से आईपी ज्यादा किसका होगा, तो आप जानते हो स्टूडेंट्स Cu plus का मतलब इलेक्ट्रॉन जो है वो आप कहां से निकाल रहे हो, थ्री डी टेन से निकाल रहे हो, और यहाँ Zn plus के लिए आईपी की बात कर रहे हो, इसका मतलब आप कौन सा वाला इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो, ये वाला। तो कॉपर प्लस का क्या होगा, ज्यादा। तो Zn plus की तुलना में कॉपर प्लस का ज्यादा होगा, बात क्लियर है क्या। और कॉपर और Zn में किसका ज्यादा होगा स्टूडेंट, Zn का ज्यादा होगा, और Zn की तुलना में Zn plus का ज्यादा होगा। Zn की तुलना में किसका ज्यादा होगा, Zn plus का। और यहां पर आप ये ले सकते हो कॉपर की तुलना में सबसे कम किसका रह जाएगा फिर, कॉपर का। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसमें कॉपर Zn, ठीक है ना, कॉपर Zn और उसके बाद Zn plus copper plus, answer कौन सा होगा इसके अंदर, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, question number 53, which of the following process most exothermic. Exothermic आपको पूछा है, इसका मतलब डेल्टा एच का मान नेगेटिव होना चाहिए और जो जितना ज्यादा एक्सोथर्मिक होगा वही अपना आंसर होगा। तो देखो इधर पहला प्रोसेस जो दे रखा है उसके अंदर ए जो है वो एक इलेक्ट्रॉन ले रहा है, ए इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो ए माइनस बना रहा है। अब आपको पता है कि ये delta H E G one अपन इसको बोल सकते हैं, और delta H E G one negative होता है जनरली, तो यहाँ पर जनरल रिएक्शन दे रखी है तो अपने को ये नेगेटिव, एक्सोथर्मिक, तो इसमें एक्सोथर्मिक आ रहा है। नेक्स्ट वाला देखो, ए जो है वो एक इलेक्ट्रॉन लेगा तो वो ए माइनस बनाएगा, तो ये प्रोसेस आपका delta H E G one हो गया जो नेगेटिव होगा। फिर ए माइनस जो है वो एक्वस सॉल्यूशन में ये एक्वस ए माइनस बन रहा है यहाँ पर, तो बेसिकली यहाँ पर हाइड्रेशन हो रहा है, तो यहाँ पर भी ये वाला प्रोसेस भी क्या होगा, एक्सोथर्मिक। तो ये पूरा प्रोसेस ए से ए माइनस एक्वस बनना ये मोर एक्सोथर्मिक होगा, क्योंकि ऊपर वाले में तो केवल delta H E G one का इन्वॉल्वमेंट है और नीचे वाले में डेल्टा एच ई जी वन और हाइड्रेशन एनर्जी दो एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट है, तो ये थोड़ा मोर हो गया। अब एक बार अपन इनको चेक करते हैं, तो स्टूडेंट इसके अंदर दो नेगेटिव एनर्जी है और इसमें एक ही है। अब अपन इसको चेक करते हैं, ए माइनस जो है उससे पहले तो आप एक इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन निकाल रहे हो, इसका मतलब आईपी है, तो ये एनर्जी आपकी पॉजिटिव होगी।
तो ये एनर्जी आपकी क्या होगी, पॉजिटिव। तो ये तो आंसर अपना होगा ही नहीं। अब आ जाओ आप इस पर, तो ए प्लस गैस है, ए प्लस गैस है वो सबसे पहले तो एम ए जा रहा है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है। इलेक्ट्रॉन गेन करने का मतलब यहाँ पर डेल्टा एच इजी हो गया, ये अपने पास नेगेटिव होगा। फिर वो ऐसे ए माइनस में जा रहा है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन और गेन कर रहा है, ये एक इलेक्ट्रॉन और गेन कर रहा है, तो ये भी डेल्टा एच इलेक्ट्रॉन गेन होगा और ये वाली वैल्यू भी क्या होगी, नेगेटिव। और फाइनली ये एक्वस में है, तो इसका मतलब यहाँ पर ए माइनस एक्वस बन रहा है, इसका मतलब यहाँ पर हाइड्रेशन एनर्जी भी होगी, वो भी नेगेटिव होगी। तो इसमें तीन नेगेटिव एनर्जी जोड़ने पर ये पूरा प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो रहा है। तो सबसे ज्यादा एक्सोथर्मिक प्रोसेस कौन सा होगा अपना, फोर्थ वाला। तो answer will be 4। Question number 54, oxygen और सल्फर की डेल्टा एच ई जी टू की बात अपने से कर रहे हैं। देखो अगर ऑक्सीजन और सल्फर की अगर मैं बात करूं तो अगर डेल्टा एच ई जी वन की बात करूं तो पहला इलेक्ट्रॉन ले रहा है, तो ऑक्सीजन अगर पहला इलेक्ट्रॉन लेगा तो क्या बनाएगा बोलो, ओ माइनस। सल्फर अगर पहला इलेक्ट्रॉन लेगा तो क्या बनाएगा, एस माइनस। और जैसा कि अपन जानते हैं कि डेल्टा एच ई जी वन जो है वो किसका ज्यादा होता है, इस वाले प्रोसेस का। तो यहाँ पर इस वाले प्रोसेस की तुलना में ये वाला प्रोसेस जो है वो मोर एक्सोथर्मिक होगा। इसका मतलब ये हुआ इलेक्ट्रॉन एफिनिटी जो है वो ऑक्सीजन की तुलना में सल्फर की क्या होगी, ज्यादा। तो ये वाला प्रोसेस ज्यादा एक्सोथर्मिक हुआ। लेकिन अपने को क्वेश्चन इसमें जो, अ, एनर्जी इन्वॉल्व है वो डेल्टा एच ई जी वन है स्टूडेंट्स। और आपको पता है अब ऑक्सीजन माइनस से आप ऑक्सीजन माइनस टू बना रहे हो, एक इलेक्ट्रॉन और लेगा। सल्फर माइनस से सल्फर माइनस टू बना रहे हो तो ये इलेक्ट्रॉन लेने पर बनाएगा। तो बेसिकली ये वाला जो प्रोसेस है उसके अंदर जो एनर्जी इन्वॉल्व है वो कौन सी है, डेल्टा एच ई जी टू। और delta H E G two positive ही होगी और ये ऑलवेज पॉजिटिव, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, बट ज्यादा पॉजिटिव कौन सी होगी, ठीक है ना। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन है वो छोटे साइज के ऑर्बिटल में एंटर करेगा, जबकि ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है वो बड़े साइज के ऑर्बिटल में एंटर करेगा। तो छोटे साइज का ऑर्बिटल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन आएगा तो यहाँ पर ज्यादा रिपल्सन फील होगा, ज्यादा रिपल्सन फील होगा तो यहाँ का डेल्टा एच ई जी टू क्या होगा, ज्यादा होगा। ज्यादा रिपल्सन है इसका मतलब ज्यादा एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा इसकी तुलना में। तो पहली बात तो delta H E G two for oxygen and sulphur दोनों एक प्रकार से एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा, बट ऑक्सीजन के लिए जो डेल्टा एच ई जी टू होगा वो मोर पॉजिटिव होगा एज कंपेयर टू सल्फर। तो आंसर will be 4। Next question की अपन बात करते हैं।
Question number 55, in which of the following bond between carbon and hydrogen is maximum polar. तो पोलैरिटी जो है वो आपको, अ, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच के पूछिए तो पोलैरिटी जो है वो बेसिकली स्टूडेंट डिपेंड करता है डेल्टा ई एन पर, ठीक है ना। जिस बॉन्ड के अंदर डेल्टा ई एन सबसे ज्यादा, अपने वो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की अपने से बात की है, ठीक है ना। तो स्टूडेंट्स देखो आप इसमें ये वाला जो कार्बन है ये sp hybrid orbital, अ, इसका बॉन्ड बना रहा है, और यहाँ पर sp3 है और यहाँ पर जो है वो sp2 है। आप जानते हो स्टूडेंट एस परसेंटेज करेक्टर बढ़ने पर ई एन बढ़ती है, ठीक है ना, ई एन बढ़ती है। तो हाइड्रोजन की ई एन तो फिक्स है 2.1, लेकिन इन तीनों के अंदर कार्बन की ई एन जो है वो डिफरेंट डिफरेंट है। तो इस कार्बन का हाइब्रिडाइजेशन sp है, इसका मतलब इस कार्बन के जो बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन है उसमें एस परसेंटेज करेक्टर ज्यादा है, तो न्यूक्लियस का अट्रैक्शन एस पर क्या होता है ज्यादा। तो आप ये कह सकते हो एक तरीके से इस कार्बन की ई एन क्या होगी ज्यादा, तो इसकी ई एन 3 से भी ज्यादा होगी 3.25। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर डेल्टा ई एन सबसे ज्यादा होगा, पोलैरिटी यहाँ पर सबसे ज्यादा होगी। आंसर कौन सा होगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं 56, uh, which of the following has maximum electron affinity. तो आप इन एलिमेंट्स को, uh, लिख सकते हो आप यहाँ पर कि कौन-कौन से एलिमेंट है। यहाँ पर two S two, two P two, तो आप जानते हो कि यहाँ पर ये तो बात हो रही है कार्बन की, ठीक है ना, और two S two, two P four, इसका मतलब ये बात हो रही है आपकी किसकी, नाइट्रोजन ना, ऑक्सीजन की बात हो रही है, और ये बात हो रही है आपकी किसकी, फॉस्फोरस की, और ये वाली बात हो रही है आपकी किसकी, सल्फर की, ठीक है ना। यहां पर अपने पास फॉस्फोरस, ठीक है। अब अपने को क्या पूछा, which of the following has maximum electron affinity. तो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात करें, ऑक्सीजन और सल्फर में इसकी ज्यादा होगी और यहाँ पर फॉस्फोरस की ज्यादा होनी है। इन दोनों में ज्यादा किसकी होगी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, तो वो सल्फर की ज्यादा होगी, क्योंकि यहाँ पर स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, फॉस्फोरस का स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, और स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन वाला जो है वो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उसकी थोड़ी एक्सपेक्टेड से कम हो जाती है। तो आंसर कौन सा होगा, सल्फर, और सल्फर का कॉन्फ़िगरेशन कौन सा अपना, ये वाला, तो answer will be third. Question number 58, uh, 57, which of the following pair of element have least atomic size difference. तो देखो इसमें ये सारे एलिमेंट आपको एक ही ग्रुप के दे रखे हैं, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, और ये आपका बॉटम एलिमेंट है। तो देखो स्टूडेंट ये वाला जो एलिमेंट है वो आप कह सकते हो कि कौन से पीरियड का है, सेकंड का, ये थर्ड का, और ये फोर्थ का, और ये कौन से का है, फिफ्थ का, और ये कौन से का है, सिक्स्थ पीरियड का, ठीक है ना।
ये तो यहाँ पर मैंने पीरियड लिखा है, आप जानते हो स्टूडेंट इसके अंदर थ्री डी सीरीज आ जाएगी, ये फोर डी सीरीज को क्रॉस करके अपन आए हैं और ये अपन फाइव डी सीरीज को क्रॉस करके आए, इवन अपन फोर एफ के अंदर भी इलेक्ट्रॉन भर के आए हैं। मतलब अपन इस एलिमेंट तक अगर अपन पहुँचे हैं, इसका मतलब आयोडीन के बाद अगर आपको 80 पर पहुँचना है तो आप जो है वो इलेक्ट्रॉन फोर एफ में भी फिल करके आए हो और फाइव डी के अंदर इलेक्ट्रॉन फिल करके आए हो। तो आपको पता है कि डी का सिग्मा जो है वो वीक, डी का सिग्मा कैसा वीक, और एफ का सिग्मा जो है वो वेरी वीक, ठीक है ना, सिग्मा काफी कम। तो यहाँ पर रिपल्सन तो बहुत ही कम, आप यहाँ से आप यहाँ पर आए तो आप जेड तो काफी ज्यादा बढ़ता है, लेकिन जेड इफेक्टिव जो है, है ना, वो बढ़ता है। क्यों बढ़ता है? क्योंकि आपका जेड तो लगातार बढ़ता जा रहा है एटॉमिक नंबर के साथ में, लेकिन इलेक्ट्रॉन एफ और डी में एंटर कर रहा है जिसका सिग्मा कमजोर और बहुत कमजोर होता है। तो आप ये कह सकते हो कि यहाँ पर जेड इफेक्टिव जो है वो बढ़ता है और जेड इफेक्टिव बढ़ने के कारण सेल का इफेक्ट आपको इतना नजर नहीं आता है। तो आप ये कह सकते हो यहाँ पर साइज का डिफरेंस सबसे कम होगा लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन के कारण। तो ये डिफरेंस वाली जो बात आपको कही है, इसमें जनरल लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन वाला कंसेप्ट है कि अगर आप फिफ्थ से सिक्स पीरियड पे आते हो तो जनरली आपको जो डिफरेंस है इधर पी ब्लॉक साइड में अगर अपन आते हैं, है ना, डी ब्लॉक और पी ब्लॉक में अपन बात करें, फिफ्थ और सिक्स पीरियड के जो करस्पॉन्डिंग एलिमेंट है उनकी साइज का डिफरेंस क्या होगा, कम होगा। तो अपना आंसर इसमें कौन सा होगा, फोर्थ, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अपन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है 58। तो fluorine is good oxidising agent over chlorine by electron affinity is more for chlorine than that of fluorine, it is due to. तो बेसिकली देखो ऑक्सीडाइजिंग एक्शन का मतलब इलेक्ट्रॉन लेना, तो जैसे फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो F minus बना रहा है, क्लोरीन अगर इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो वो क्लोरीन माइनस बना रहा है। अच्छा, यहाँ पर जो एनर्जी होगी वो डेल्टा एच ई जी वन होगी और ये वैल्यू नेगेटिव होगी और ये वाली वैल्यू नेगेटिव होगी और ये मोर नेगेटिव होगी। जैसा कि अपन जानते हैं कि फ्लोरीन और क्लोरीन में इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किसकी ज्यादा होती है, क्लोरीन की। तो इलेक्ट्रॉन लेना ऑक्सीडाइजिंग नेचर को शो करता है और इस वाले प्रोसेस से ये पता लग रहा है कि ये वाला प्रोसेस ज्यादा फिजिबल होगा क्योंकि ये ज्यादा एक्सोथर्मिक है, इसलिए क्लोरीन अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन लेने की टेंडेंसी क्योंकि क्लोरीन की ज्यादा है तो ऑक्सीडाइजिंग एक्शन किसका ज्यादा होना चाहिए, क्लोरीन का। बट स्टूडेंट्स ऑक्सीडाइजिंग एक्शन के अंदर केवल ये एक एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट ही नहीं होता। जैसे फॉर एग्जांपल अपन बात करें फ्लोरीन अगर अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो फ्लोरीन सबसे पहले अपने बॉन्ड ब्रेक करेगा और उसके बाद में वो इलेक्ट्रॉन लेगा। जैसे अपन एक मोल फ्लोरीन, एक मोल फ्लोरीन एटम की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो है वो इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है ना। फिर ये इलेक्ट्रॉन लेगा, सबसे पहले बॉन्ड ब्रेक होगा और उसके बाद में वो इलेक्ट्रॉन लेगा, F minus बनाएगा और ये एक्वस सॉल्यूशन में रिएक्शन होगी तो F minus aqueous बनाएगा। अगर फ्लोरीन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर रहा है तो इसमें बेसिकली कौन-कौन सी एनर्जी का इन्वॉल्वमेंट होगा, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी और हाइड्रेशन एनर्जी। अपन जानते हैं ये नेगेटिव होगी, ये नेगेटिव होगी और ये क्या होगी, पॉजिटिव। अगर क्लोरीन भी इस टाइप से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर रहा है तो अपन ये कह सकते हैं क्लोरीन जो है वो एक क्लोरीन यहाँ पर सबसे पहले बॉन्ड ब्रेक करेगा, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन लेगा, अपना ऑक्सीडाइजिंग एक्शन शो करेगा और उसके बाद में वो एक्वस के अंदर इसका हाइड्रेशन भी होगा। तो यहाँ पर कौन सी एनर्जी है, यहाँ पर फिर से बीडीई है जो कि पॉजिटिव होगी, यहाँ पर डेल्टा एच इजी है जो क्या होगी बोलो, नेगेटिव होगी, और यहाँ पर हाइड्रेशन एनर्जी है जो कि क्या होगी, नेगेटिव। अब अल्टीमेटली प्रोसेस जो है वो कौन सा ज्यादा एक्सोथर्मिक होगा वो बताएगा, वो डिसाइड करेगा कि कौन सा प्रोसेस जो है वो ज्यादा फिजिबल होगा। तो बेसिकली अगर अपन बात करें fluorine chlorine, fluorine chlorine bromine iodine की अगर अपन बात करें, चलो अपने को दो की जरूरत है, तो फ्लोरीन और क्लोरीन, तो यहाँ पर आप ये कह सकते हो lone pair lone pair repulsion ज्यादा है, इसलिए बॉन्ड एनर्जी जो है वो इसकी कम हो जाती है। तो बॉन्ड एनर्जी कम होने का मतलब लेस पॉजिटिव है, लेस पॉजिटिव है और ये वाली कंपैरेटिवली, तो अगर प्रोसेस को अल्टीमेटली एक्सोथर्मिक बनाना है, ठीक है ना, प्रोसेस को एक्सोथर्मिक बनाना है तो आपको पता है कि एक्सोथर्मिक बनाने के लिए पॉजिटिव वैल्यू कम होनी चाहिए, तो बीडीई किसको सपोर्ट कर रहा है, फ्लोरीन को, क्योंकि कम पॉजिटिव है। अच्छा, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की भी अपन बात कर चुके हैं, ये वाली वैल्यू किसके लिए ज्यादा है, क्लोरीन के लिए मोर नेगेटिव है, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी वाला फैक्टर क्लोरीन को फेवर कर रहा है। बट हाइड्रेशन एनर्जी जो है स्मॉल साइज का फ्लोरीन, उसका हाइड्रेशन ज्यादा होगा तो ये मोर होगी, तो इलेक्ट्रॉन हाइड्रेशन एनर्जी वाला जो है वो ज्यादा एक्सोथर्मिक फ्लोरीन को बना रहे हैं। तो बेसिकली अल्टीमेटली ये एक्सोथर्मिक ज्यादा होता है, इसलिए फ्लोरीन अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया। तो आप ये कह सकते हैं कि इस पे कौन-कौन से फैक्टर ने फ्लोरीन को सपोर्ट किया है एक्सोथर्मिक ज्यादा बनाने के लिए, लेस पॉजिटिव बीडीई और हाई हाइड्रेशन एनर्जी जो है वो एक प्रकार से फ्लोरीन को एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बनाती है। तो आप ये कह सकते हो लो बीडीई और high hydration energy for fluorine make fluorine good oxidising agent over chlorine. अब अपन स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में अपन बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, 59, among the following incorrect matches. तो सबसे पहले तो अपन जो ये अपने को आईयूपीएसी सिंबल दे रखे हैं इनको अपन कन्वर्ट कर लेते हैं। तो वन है ना, अननील अनियम का मतलब हो गया ये 101 के बारे में बात कर रहा है, अननील ट्राइयम का मतलब 103 हो गया, और अननील हेक्सियम का मतलब 106 हो गया, और अन अनियम का मतलब 111 हो गया। तो अपने को, अ, सिंबल जो है वो बेसिकली ये आपको अगर याद है सीरीज वगैरह तभी आप ये क्वेश्चन कर पाओगे, और ये NEET में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो देखो इधर सबसे पहले अपन अगर एक्टिनाइड्स की अगर अपन बात करें तो एक्टिनाइड जो है वो अपने पास 90 से लेकर 103 तक होते हैं। अगर ये सीरीज आपको याद है तो आप ये लिख सकते हो।
ये मैंने यहाँ पर फाइव एफ सीरीज कंप्लीट लिख दी। एटॉमिक नंबर ये 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 और 100। और यहाँ पर ये अपने पास हो गया 101, ये हो गया 102 और ये हो गया 103। तो स्टूडेंट 101 जो है वो अपना मेंडलियम है, मेंडलिनियम है, तो ये अपना करेक्ट मैच है इसके अंदर। 103 जो है वो लॉरेंसियम करेक्ट मैच है। अब अपने को 106 और 11 की बात करनी है, तो 106 और 11 की अगर अपन बात करें स्टूडेंट, तो अपने पास जानते हो आप ये जो, अ, डी सीरीज है एक्टिनियम से स्टार्ट होकर जो अपनी कॉपरनीशियम तक जाती है, तो उस सीरीज की अपन बात करते हैं। तो इस सीरीज को अगर आप लिखो, ठीक है ना, देखो अब अपने पास यहाँ पर अनन अनन बाइयम हो जाएगा या कॉपरनीशियम आप यहाँ पर लिख सकते हो 112। तो ये देखो अपना एटॉमिक नंबर है यहाँ पर 89, ये अपना हो जाएगा कितना 104, 105, 106, 107, 108, 109, 1110, 110, 111 और ये हो गया अपना 112। तो अब अपने को और कौन-कौन से इसमें चाहिए, देखो एक अपने को 106 चाहिए। 106 के अंदर अपना ये सिबोर्गियम अपने को सही मैच दे रखा है, और अगर अपने को अनन अनियम की बात करें, 111 की बात करें तो ये रॉयंजीनियम है, ठीक है ना, आरजी, तो ये इनकरेक्ट मैच है। तो अपना आंसर हो जाएगा इसके अंदर सेकंड वाला इनकरेक्ट मैच होगा। क्लियर है क्या? तो ये इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है, ये बिल्कुल आपको अगर सीरीज आपको याद है, ठीक है ना। अब देखो ये वाली जो सीरीज है ये डी ब्लॉक की सीरीज है और ये फाइव एफ सीरीज है, तो सीरीज वाइज अगर आपको एलिमेंट याद है तभी आप ये क्वेश्चन कर पाओगे, और ये अपने एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर 90 की अपन बात करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 90, विच, uh, अपना last question 60, which of the following element was known at that time when Mendeleev's periodic table was proposed. अब ये वाला क्वेश्चन जो है ना स्टूडेंट, आपको एक, अ, आपने पढ़ा होगा कि मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में कुछ जगह खाली छोड़ी गई थी, उन एलिमेंट्स की डिस्कवरी बाद में हुई थी, तो प्रोडक्शन ऑफ एलिमेंट जो है वो कुछ एलिमेंट्स के लिए किए गए थे, वो कौन से थे? ये वाले एलिमेंट जो थे इनकी डिस्कवरी बाद में हुई थी और मेंडलीव की पीरियोडिक टेबल में इनके लिए खाली जगह छोड़े थे। तो निश्चित रूप से देखो जिनके लिए खाली जगह छोड़े थे, ठीक है ना, which of the following element was known, तो आपको पता है कि गैलियम जो है ये एलिमेंट उस टाइम नॉन नहीं था, जर्मेनियम भी नहीं था और स्कैंडियम भी नहीं था। और आपने पढ़ा भी होगा इसके अंदर, जैसे अपन स्कैंडियम जो है ये एका बोरोन के नाम से अपन इसके लिए जगह छोड़ी थी और एका सिलिकॉन के रूप में जी के लिए जगह छोड़ी थी और यहाँ पर एका एल्यूमिनियम के रूप में गैलियम के लिए जगह छोड़ी थी। तो ये तो 100% उस टाइम जो है वो अनडिस्कवर्ड एलिमेंट थे। तो अपना आंसर कौन सा होगा इसमें, थर्ड होगा। तो आपका अगर कोई भी क्वेश्चन इसमें स्टूडेंट्स गलत हुआ है तो इनको आप आगे से गलत नहीं करें। Thank you.
Hello दोस्तों, मैं Manoj Sharma, team botany CLC Sikar. आपका बहुत अच्छा Bio-Chem की सीरीज मोस्ट डिमांडेड, एकदम एनसीईआरटी बेस्ड पेपर Bio-Chem का पेपर नंबर 10, जिसमें बायोलॉजी का मेनली अपन किसका बॉटनी का पार्ट अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। Completely fully NCERT based paper. I hope आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। फिर भी बच्चों को कोई दिक्कतें आई हैं, कोई प्रॉब्लम्स आई हैं तो अपन डिस्कस कर लेते हैं। एकदम एनसीईआरटी बेस्ड कॉन्सेप्चुअल आपके क्या था पेपर था। चलो अपन बढ़ते हैं अपन फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। सबसे पहला बेटा आपको दिया हुआ है लेंटिसेल्स आर इन्वॉल्व इन। तो लेंटिसेल्स जो हैं वो आपके इन्वॉल्व जो होंगे वो बेटा आपके किसमें होंगे बताओ, गैसियस एक्सचेंज में। तो गैसीय विनिमय में आपके वातरंध्र जो हैं वो आपके क्या लेते हैं, भाग लेते हैं। फूड ट्रांसपोर्ट आपके हो नहीं सकता, फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता, गटेशन आपके हो नहीं सकता। तो आंसर चला जाएगा गैसियस एक्सचेंज। जो लेंटिसेल्स जो हैं वो आपके गैसियस एक्सचेंज में बेटा क्या करते हैं, पार्टिसिपेट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं बेटा। देखो नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है transport of water and minerals in xylem is a. देखो क्या कह रहे हो, जाइलम में जल तथा खनिजों का परिवहन आपके क्या होता है, ए होता है। ए का मतलब क्या है, जाइलम से हमेशा जो परिवहन होता है वो आपके कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल, यानी कि कैसा होगा, एक दिशीय। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, यूनिडायरेक्शनल। सीधा आपके एनसीईआरटी में लाइन दे रखी है बेटा। सेकंड जो है वो है transport of organic and mineral nutrients in phloem is. B जो है वो आपके क्या हो जाएगा बच्चों, मल्टी डायरेक्शनल। क्या होगा, मल्टी डायरेक्शनल। तो आपके जाइलम से जो आपके क्या होगा, फ्लो होगा वो यूनिडायरेक्शनल होगा, जबकि फ्लोएम से जो परिवहन होगा, फ्लोएम से जो ट्रांसपोर्ट होगा वो आपके कैसा होगा, मल्टी डायरेक्शनल। तो ऐसा देख लो कौन सा ऑप्शन है, यूनी यूनी नहीं होगा, मल्टी मल्टी नहीं होगा, मल्टी यूनी नहीं होगा। तो आपके जाइलम जो है उससे तो आपके कैसा है, यूनिडायरेक्शनल, जबकि फ्लोएम जो है उससे बेटा आपके कैसा है, मल्टी डायरेक्शनल। तो कैसा हो जाएगा, एक दिशात्मक, और आपके कैसा हो जाएगा बेटा, बहुदिशात्मक। और ये बात समझ में, जाइलम से आपके कैसा होता है, यूनिडायरेक्शनल, और फ्लोएम से बेटा जी आपके कैसा होता है, मल्टी डायरेक्शनल। अगले क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट है in stomatal apparatus cellulosic microfibrils are oriented. रंध्रीय उपकरण में सेलुलोजीय सूक्ष्म तंतुक अभिविन्यासित रहते हैं। तो सीधा आपको दे रखा है, देखो आप क्या कहते हो, स्टोमेटल एपरेटस जो है उसमें आपके क्या होता है, guard cell, subsidiary cell plus आपके क्या आ जाएगा, स्टोमेटल अपर्चर। ठीक है, अब क्या कह रहे हो इसमें स्टोमेटल एपरेटस जो है इसमें सेलुलोजिक माइक्रोफाइब्रिल्स, तो इस सेलुलोजिक माइक्रोफाइब्रिल्स सीधी एनसीईआरटी में आपके लाइन दे रखी है कि आपके गार्ड सेल जो है, जीसी जो है, इस जीसी से आपके क्या है, रेडियली आपके क्या होंगे, अरेंज होंगे, अरीय रूप से आपके क्या होंगे, व्यवस्थित होंगे। तो ऐसा आपके कौन सा देख रखा है, लॉन्गिट्यूडिनली ऑन सब्सिडरी सेल, नहीं, radially in the cell walls of guard cells, तो बिल्कुल सही है। तो यहां आपके कैसे व्यवस्थित होंगे, ये द्वार कोशिकाओं की कोशिका भित्तियों में अरीय रूप से आपके क्या होंगे, अरेंज होंगे। तो आपके क्या होता है, माइक्रोफाइब्रिल्स जो हैं बच्चों, वो गार्ड सेल जो हैं उनकी भित्तियों में अरीय रूप से क्या होते हैं, अभिविन्यासित होते हैं, रेडियली आपके बेटा जी क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। तो नेक्स्ट दे रखा है how many statement are correct, कितने कथन आपके सत्य हैं। In dry atmosphere the relative humidity is low, so the rate of transpiration increase. शुष्क वायुमंडल में आपेक्षिक आर्द्रता आपके क्या होती है, कम होती है, इसलिए वाष्पोत्सर्जन की दर आपके क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। बिल्कुल आप क्या कहते हो, ह्यूमिडिटी जो है, ह्यूमिडिटी जो है बेटा वो ट्रांसपीरेशन के आपके क्या होती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। क्या रहती है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो सीधी सी बात है, ड्राई एटमॉस्फेयर में आपके रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपके क्या है, लो है, तो आपके क्या है, अगर ये चीज लो हो गई तो ये आपके क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो आप कह रहे हो so the rate of transpiration increase. शुष्क वायुमंडल में आपेक्षिक आर्द्रता कम होती है, इसीलिए वाष्पोत्सर्जन की दर जो है वो आपके क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फिर है high availability of water increase the rate of transpiration. भाई आपकी वाटर की अवेलेबिलिटी जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन बेटा आपके क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी। जल की अधिक उपलब्धता जो है वो वाष्पोत्सर्जन को आपके क्या कर देती है, बढ़ा देती है। ये भी आपके क्या है, सही है। थर्ड अपन जाएं तो है ABA promotes the transpiration. ABA वाष्पोत्सर्जन को आपके क्या करता है, बढ़ाता है। नहीं, एबीए जो है वो स्टोमेटा को क्या करता है बेटा, क्लोज करता है। तो रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन आपकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये आपके क्या है, wrong. A high concentration in soil water increase the transpiration. मृदा जल में उच्च लवण सांद्रता वाष्पोत्सर्जन को बढ़ाती है ना। अगर सॉल्ट की कंसंट्रेशन जो है वो आपके हाई हो गई, सॉल्ट की कंसंट्रेशन आपके क्या हो गई है, हाई हो गई है, तो वाटर एब्जॉर्प्शन जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, डिक्रीज। और वाटर एब्जॉर्प्शन डिक्रीज हो गया तो रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन भी आपके क्या हो जाएगी, डिक्रीज। तो ये भी क्या हो गया, wrong. Root pressure maximum during day, सही है भाई। आप क्या कहोगे, रूट प्रेशर जो है वो मैक्सिमम आपके कब होता है, नाइट टाइम। तो यहां जो है ये ड्यूरिंग डे जो है इसकी जगह आपके क्या आना चाहिए, नाइट। इधर आप क्या कहोगे, एंड मिनिमम ड्यूरिंग नाइट, तो ये आपके क्या है, मिनिमम आपके कब होता है ये, डे में। तो ये स्टेटमेंट आपको क्या दे रखा है, उल्टा दे रखा है, इसलिए ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। मूल दाब दिन में अधिकतम नहीं होता, कब होता है, रात में अधिकतम होता है, जबकि दिन में आपके क्या होता है, न्यूनतम। तो ये भी रॉन्ग, ये भी रॉन्ग, ये भी रॉन्ग। तो आपके सही कौन कौन सा है, फर्स्ट स्टेटमेंट सही है और सेकंड स्टेटमेंट सही है। तो यहां पूछा है करेक्ट is और आर, तो आपके कितने हो जाएंगे यहां, दो। सही कथनों की संख्या आपकी कितनी है, दो, यानी कि टू स्टेटमेंट आपके क्या है यहां, करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं अपन। Which of the following is an amide involved in nitrogen metabolism? निम्नलिखित में से कौन सा एमाइड पौधों के नाइट्रोजन उपापचय में क्या होता है, सम्मिलित होता है। तो देखो आपसे क्या पूछ रहा है, एमाइड। क्या पूछ रहा है बेटा, एमाइड। अब यहां क्या कहोगे, फिनाइल एलेनिन अमीनो एसिड है, सिस्टीन अमीनो एसिड है, सेरीन अमीनो एसिड है, तो एमाइड केवल और केवल आपके क्या दे रखा है, एस्पार्जिन। कौन सा दे रखा है बेटा, एस्पार्जिन। तो यहां करेक्ट आंसर जो जाएगा वो आपके जाएगा कौन सा, एस्पार्जिन। नेक्स्ट जो है अगर अपन देखें तो ये आपसे बात कर रहा है बेटा किसकी, N2 cycle की। N2 cycle में ये आपसे पूछ रहा है क्या, Which of the following step in N2 cycle includes as harmful effect of bacteria for soil fertility? निम्नलिखित में से कौन सा N2 चक्र का पद मृदा की उर्वरा शक्ति के लिए जीवाणु के हानिकारक प्रभाव के रूप में जाना जाता है? अमोनिफिकेशन आपके बेनिफिशियल इंपैक्ट है, N2 fixation beneficial impact है, नाइट्रिफिकेशन बेनिफिशियल इंपैक्ट है। तो अमोनिया बेनिफिशियल है, N2 स्थिरीकरण बेनिफिशियल है, नाइट्रीकरण आपके क्या है, बेनिफिशियल है। तो हार्मफुल आपके क्या हो जाता है बेटा, डीनाइट्रिफिकेशन यानी कि विनाइट्रीकरण, ये आपके क्या है, हार्मफुल आपके क्या हो जाता है, इंपैक्ट। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो आपके क्या आ जाएगा, देखो next question, active transport is important because it can move molecule. सक्रिय परिवहन महत्वपूर्ण क्योंकि ये अणु गति कर सकता है। देखो हर क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से है, एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन को बेटा कवर करने की क्या की गई है, कोशिश की गई है, और एकदम कॉन्सेप्चुअल पेपर है। अब सीधा सा आपसे एक्टिव ट्रांसपोर्ट पूछ रहा है, तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट के गुणधर्म आपसे पूछ रहा है, तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट में आप क्या कहते हो बेटा, एटीपी आपके क्या होती है, खर्च होती है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो है इसमें आपकी एटीपी क्या होगी, खर्च होगी, और एटीपी जब खर्च होगी तो इस एटीपी की सहायता से या एटीपी की हेल्प से जो भी मॉलिक्यूल है अपनी कहां से जाएगा, लो टू कहां जाएगा, हाई कंसंट्रेशन। कहां जाएगा, लो टू हाई कंसंट्रेशन, जिसको आप और क्या बोल देते हो, अपहिल ट्रांसपोर्ट। क्या आप कहते हो बेटा, अपहिल ट्रांसपोर्ट। तो यहां मॉलिक्यूल जो है अपनी लो टू हाई कंसंट्रेशन आपके क्या करेगा, मूव करेगा। तो ये सीधा सा आंसर दे रखा है, from their low concentration to a higher concentration, यानी कि निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता की ओर ही आपके क्या करेगा बेटा, गति करेगा। तो करेक्ट ऑप्शन जो है, राइट आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड। ठीक है, अब अपन नेक्स्ट बात करें तो देखो नेक्स्ट आपको दे रखा है NCERT based question, osmosis is the specific form of, परासरण किसका विशिष्ट रूप है। देखो आप क्या कह देते हो, यहां आप एसपीएम लेते हो, एसपीएम से जो भी आपके क्या है सॉल्वेंट जो है, कौन, सॉल्वेंट जो है वो अपने हायर अमाउंट से, सॉल्वेंट जो है वो अपने हायर अमाउंट से, खुद सॉल्वेंट की बात हो रही है बेटा, हायर अमाउंट से आपके किसकी ओर, लोअर अमाउंट की ओर आपके क्या करता है, गति करता है। ठीक है, तो ये एसपीएम को हटा दें तो ये आपके हो क्या रहा है, डिफ्यूजन ही तो हो रहा है। तो ये स्पेसिफिक फॉर्म है आपके किसकी, डिफ्यूजन की, यानी कि आपके किसकी, विसरण की। ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। Which element is very essential for, देखो सीधा सा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है मिनरल न्यूट्रिशन से। Which element is very essential for uptake and utilization of Ca plus two mem, Ca plus two membrane function, इसके अलावा आपकी क्या है, पॉलन जर्मिनेशन और कार्बोहाइड्रेट ट्रांसलोकेशन वाया फ्लोएम। इन सब के लिए देखो आपको सारे भी याद ना हो तो सीधा सा ऑप्शन दिया हुआ है क्या, ये तो सबको याद रहता है। पॉलन जर्मिनेशन के लिए बेटा कौन रिक्वायर्ड रहता है, बोरॉन। तो इन सारे फंक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल जो होगा वो आपके कौन होगा, बोरॉन। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा इसमें, बोरॉन। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपको दे रखा है क्या, Guttation is the result of, बिंदु स्रावण किसका परिणाम है। तो ये सारे जानते हो आप, जब रात्रि के टाइम में एक्टिव वाटर एब्जॉर्प्शन से आपके ज्यादा जल को ले लिया जाता है, एक्सेस अमाउंट में आपके वाटर को ले लिया जाता है, तो एक गटेशन के थ्रू आपके क्या रूट प्रेशर के कारण क्या आता है, बाहर आता है। तो यहां आपके क्या हो, चाहे ब्लीडिंग हो चाहे गटेशन हो, दोनों का जो मेन कारण है वो आपके क्या है, रूट प्रेशर। तो गटेशन जो होगा वो आपके किसकी वजह से होगा, रूट प्रेशर की वजह से। तो यहां आंसर जो बेटा जाएगा वो आपके चला जाएगा क्या, रूट प्रेशर।
ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो आपको दिया हुआ है क्या, सीधा एनसीईआरटी बेस्ड वापस question, which of the following criteria does not pertain to facilitate transport. निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड सुगम परिवहन से संबंधित नहीं है? Require of special membrane proteins, बिल्कुल आपके रिक्वायर होती हैं स्पेशल मेम्ब्रेन प्रोटीन्स, विशिष्ट झिल्ली प्रोटीनों की आवश्यकता यहाँ रहती है। हाई सेलेक्टिविटी, बिल्कुल सही है, अगर झिल्ली प्रोटीन है, मेम्ब्रेन प्रोटीन है तो हाई सेलेक्टिविटी हो जाएगी। ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन यानी कि परिवहन आपके क्या है, संतृप्त, बिल्कुल सही है, यानी कि ट्रांसपोर्ट की रेट आपके तब मैक्सिमम होगी, ट्रांसपोर्ट जो है इसकी रेट आपके मैक्सिमम रहेगी जब सारे के सारे आपके कैरियर प्रोटीन्स का क्या रहा हो, रहा हो, यूज हो रहा हो। All carrier proteins are used, all carrier proteins are used, all carrier proteins are used. इसके अलावा अपहिल ट्रांसपोर्ट, यहां आपके क्या होता है, लो कंसंट्रेशन से मॉलिक्यूल का कहां जाना, हाई कंसंट्रेशन की ओर जाना, और यहां आपके लगती है बेटा एटीपी, जो केवल और केवल आपके होता है किसमें, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में, ना कि फैसिलिटेड डिफ्यूजन में। तो रॉन्ग जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, अपहिल ट्रांसपोर्ट। क्यों? क्योंकि अपहिल ट्रांसपोर्ट में मॉलिक्यूल अपनी लोअर टू हायर कंसंट्रेशन पे जाता है और यहां एटीपी का क्या होता है, यूज होता है। तो यहां फैसिलिटेड डिफ्यूजन में कहीं भी एटीपी का यूज नहीं होता। तो रॉन्ग जो हो जाएगा वो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको दे रखा है, specialised epidermal cells surround guard cells are called. द्वार कोशिकाओं को घेरने वाले, घेरने वाली विशिष्टीकृत बाह्य त्वचीय कोशिकाओं को क्या कहा जाता है? तो देखो सीधी सी बात है, यहां आप कहोगे क्या, ये आपके मान लो क्या है, जीसी है, इस जीसी को आपके घेरने वाली जो भी आपके क्या होंगी, सेल्स होंगी, इन सेल्स को बेटा आप क्या बोलते हो, सब्सिडरी सेल्स। क्या कहा जाता है इनको, सब्सिडरी सेल्स, यानी कि सहायक कोशिकाएं। सब्सिडियरी आपके क्या हो जाएंगी, सेल, यानी कि आपके क्या हैं, सहायक कोशिका। तो आंसर जाएगा आपके कौन सा, सेकंड, क्या हो जाएगा, सहायक कोशिका। देखो बेटा आपको दिख भी रहा होगा एनसीईआरटी की हर लाइन को और एकदम बिल्कुल NEET ओरिएंटेड पेपर बनाने की क्या की गई है, कोशिश की गई है। तो फुल्ली एनसीईआरटी बेस और NEET ओरिएंटेड आपके बेटा क्या है, पेपर है।
नेक्स्ट जो है, the symptoms of toxicity are difficult to identify because of. विषाक्तता के लक्षण ज्ञात करना निम्न में से किसके कारण आपके क्या होता है, कठिन होता है। सीधी आपके एनसीईआरटी में लाइन दी हुई है कि एक मिनरल की अगर आपके क्या है एक्सेस हो जाता है, उसकी टॉक्सिसिटी हो जाती है, तो वो दूसरे मिनरल की आपके काय को अपटेक जो है उसको आपके क्या कर देता है, डिक्रीज कर देता है। तो अपन को लगता तो ऐसा है कि वास्तव में कैरेक्टर किसी मिनरल की एक्सेस की वजह से आए हैं, टॉक्सिसिटी की वजह से आए हैं, लेकिन ये वास्तव में होता क्या है, दूसरे मिनरल का अपटेक आपके क्या हो गया है, घट गया है, उसकी डेफिशिएंसी से ये आपके क्या आते हैं, सिम्टम्स आते हैं। तो इसमें आपके कोई वो ही नहीं है। Many times excess of micronutrients interference in the absorption and functioning of other nutrients. बहुत से समय सूक्ष्म पोषक तत्व की अधिकता अन्य पोषक तत्वों के अवशोषण के वह कार्य में आपके क्या डालती है, बाधा डालती है। तो आंसर जो है वो बेटा चला जाएगा आपके कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें 14 पे अगर अपन आते हैं, ये बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है और कई लोग इसका वेट भी कर रहे होंगे सॉल्यूशन में सर क्या बताएँगे। बहुत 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 शानदार क्वेश्चन है। देखो एक तो है आपके क्या दे रखा है, देखो विल्टेड, क्या दे रखा है, विल्टेड, यानी कि इसमें बेटा आपके क्या आई है, मिलानी आई है। अब ये मिलानी क्यों आई है, क्योंकि इसमें सॉल्ट आपके क्या है, ज्यादा है, यानी कि आपके क्या हुआ है, एक्सोस्मोसिस, एक्सोस्मोसिस हुआ है। It means यहां ओपी जो है वो आपके क्या है, ज्यादा है, ठीक है। ओपी ज्यादा है तो यहां साई एस जो है उसकी वैल्यू भी आपके क्या रहेगी, हायर होगी। लेकिन बेटा ये हायर तो है, लेकिन किसमें हायर है, नेगेटिव में। और नेगेटिव में कोई भी चीज अगर आपके ज्यादा जाती है तो वो वास्तव में होती क्या है, कम। आ रही है बात समझ में? तो विल्टेड जो है इसका साई एस यानी कि ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो है वो आपके क्या हो गया है, कम। इधर अगर अपन बात करें तो सीधी सी बात है, विल्टेड इसका वाटर आपके कहां निकल चुका है, बाहर निकल चुका है, तो टीपी जो है वो भी आपके क्या होगा, इसका कम होगा। बात आई समझ में मैं क्या कह रहा हूं? यहां आपके साई एस ज्यादा तो है विल्टेड का, लेकिन अधिक किसमें है, माइनस में। और माइनस में कोई भी चीज अधिक होती है तो एक्चुअली बेटा वो आपके क्या होती है, कम होती है। आ रही है बात समझ में? तो यहां इसका साई एस ऑस्मोटिक पोटेंशियल क्या हो गया है, कम। मुरझा गई है तो पानी बाहर आ गया है तो टीपी अपने आप क्या हो गया, कम। यानी कि यहां विल्टेड का साई एस भी कम है और आपके क्या है, टीपी जो है वो भी बेटा आपके क्या है, कम। तो उधर आप जाओगे नॉन विल्टेड में, नॉन विल्टेड की आप बात करोगे जिसमें मिलानी नहीं आई है तो उसका साई एस जो है वो आपके कम है, लेकिन कम किसमें, नेगेटिव में। और नेगेटिव में कोई भी चीज कम होती है तो एक्चुअल में वो आपके क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ साई एस भी ज्यादा है और बिना आपके क्या है, मिलानी वाली है, तो इसमें पानी आपके क्या है, उपस्थित है, तो इसका मतलब टीपी जो है वो भी बेटा आपके क्या है, ज्यादा। तो सीधी सी बात है, विल्टेड जो कंडीशन है उसमें आपके साई एस यानी कि आपके क्या है, ऑस्मोटिक पोटेंशियल भी कम होगा और टीपी भी आपके क्या होगा, कम होगा। नॉन विल्टेड का आपके क्या है, टीपी भी ज्यादा है और ऑस्मोटिक पोटेंशियल भी आपके क्या है, ज्यादा है। तो विल्टेड, नॉन विल्टेड, विल्टेड और नॉन विल्टेड। वापस बता रहा हूं, इसमें बहुत सारे आप में कंफ्यूज हो रहे होंगे। साई एस बेटा विल्टेड का ज्यादा तो है, लेकिन किसमें, नेगेटिव में ज्यादा है। और नेगेटिव में कोई भी चीज आपके ज्यादा होती है वो एक्चुअल में क्या होती है, कम। ऐसे समझो कि मेरे ऊपर आपके कितना 10 लाख का कर्जा है, ठीक है, तो नेगेटिव में ही है। किसी दूसरे के ऊपर 8 लाख का कर्जा है, तो एक्चुअल में आपके पॉजिटिव में कौन है, जिसके ऊपर 8 लाख का कर्जा है, जिसकी नेगेटिव में वैल्यू आपके क्या है, कम है। तो यहाँ नेगेटिव में वैल्यू कम किसकी है, नॉन विल्टेड की। तो नॉन विल्टेड की नेगेटिव में वैल्यू कम है, तो यहाँ ऑस्मोटिक पोटेंशियल नॉन विल्टेड का आपके क्या है, ज्यादा है। प्लस नॉन विल्टेड जो है उसमें वाटर का अमाउंट है ही, जबकि विल्टेड में वाटर का अमाउंट बहुत कम है, तो टीपी अपने आप आपके ज्यादा है किसका, नॉन विल्टेड का। तो नॉन विल्टेड का टीपी भी ज्यादा होगा और साई एस जो है वो भी आपके क्या होगा, ज्यादा होगा। ओके बेटा, बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है आपके the translocation of organic solutes through phloem is bidirectional because. Phloem द्वारा कार्बनिक विलेयों का स्थानांतरण द्विदिशात्मक होता है, क्यों? भाई सीधा सा आप कहते हो कि मैं कह रहा हूं कि ये आपके क्या है, मान लो सिंक है, और ये आपके क्या है, ये अपन कह देते हैं सोर्स है, और ये आपके क्या है, सिंक है। तो जैसे जैसे प्लांट की रिक्वायरमेंट और सीजन होते हैं, ये सोर्स और सिंक जो हैं वो आपस में क्या होते रहते हैं, एक्सचेंज होते रहते हैं। यानी कि आपके क्या है, कौन सोर्स होगा कौन सिंक होगा, ये मौसम के अनुसार पादप की आवश्यकता पे आपके क्या करता है, डिपेंड करता है। इसीलिए कभी भी सोर्स सिंक हो जाता है और सिंक आपके क्या हो जाता है, सोर्स हो जाता है, according to climate, according to requirement of plant. इसीलिए सोर्स और सिंक आपके क्या है, आपस में चेंज होने के कारण यहाँ फ्लोएम में जो ट्रांसलोकेशन है वो आपके क्या होता है, मल्टी डायरेक्शनल। तो source sink relationship is variable depending upon season और नीड ऑफ प्लांट। स्रोत सिंक संबंध की आवश्यकता व मौसम पर आपके क्या करता है, निर्भर करता है। तो आंसर बेटा आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Active loading of sugar, active loading of sugar into sieve tube is probably driven by, चालनी नलिका में शर्करा की सक्रिय लोडिंग किसके द्वारा संचालित होती है? देखो बेटा यहां आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां आपके काम आती है क्या? एटीपी। भाई आप क्या कहते हो, फ्लोएम लोडिंग जो है, फ्लोएम लोडिंग जो है बेटा वो आपके कैसा प्रोसेस है बताओ, बोलो। एक्टिव प्रोसेस है, और एक्टिव प्रोसेस है तो यहां आपकी आवश्यकता होती है किसकी? एटीपी की। और यहां आपको पता ही है एटीपी जो है वो चाहे आप कहीं भी बात की आपने कीमोऑस्मोटिक थ्योरी के अकॉर्डिंग एटीपी का जो जनरेशन होता है, एटीपी जो जनरेट होती है वो बेटा आपके किससे होती है? प्रोटॉन पंप से। तो यहां आपके क्या आ जाएगा आंसर? Proton pump. तो चालनीय नलिका में सकरा, शर्करा की सक्रिय लोडिंग, सक्रिय आपके साफ सामने आ गया, यानी कि एटीपी आपके क्या हो रही है, खर्च हो रही है, और एटीपी खर्च हो रही है तो एटीपी आपके बनाएगा कौन? Proton pump. Okay बेटा, नेक्स्ट अगर अपन चलें तो फिर है आपके root hairs do not play role in, मूल रोम किससे में भूमिका नहीं निभाते हैं? Increase the surface area of absorption, अवशोषण की सतह को बढ़ाना, बिल्कुल बढ़ाते हैं बेटा अवशोषण की सतह को ये आपके क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। दूसरा है मिनरल अपटेक, यानी कि आपके क्या है, खनिज का क्या होगा, अंतर्ग्रहण, बिल्कुल इसमें आपके वाटर और मिनरल एब्जॉर्प्शन में आपके हेल्पफुल होते हैं। फिर आपके है वाटर अपटेक, बिल्कुल वाटर अपटेक में आपके क्या हैं, हेल्पफुल हैं, जल के अंतर्ग्रहण में सहायक हैं। CO2 uptake, CO2 का अंतर्ग्रहण ना, इसके लिए आपके पास कौन बैठा हुआ है बेटा, स्टोमेटा। तो यहां रॉन्ग आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ आपके क्या है, रॉन्ग, यानी कि CO2 uptake जो है उसमें ये हेल्प नहीं करते हैं। तो यहां रॉन्ग आंसर जो होगा बेटा वो आपके को हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। तो ये आपके फोर्थ जो है यहाँ आपके क्या है, रूट हेयर, इसमें कोई भी रोल प्ले आपके नहीं करते। Next question, adhesion is the result of, आसंजन आपके किसका परिणाम है? देखो आपके कोई भी आपके क्या है ट्यूब है, मान लो मैं कह रहा हूं ये जाइलम ट्यूब है, यहां से वाटर कॉलम जा रहा है, ऐसे वाटर आपकी क्या हो रहा है, चढ़ रहा है, तो ये वाटर के मॉलिक्यूल जो हैं इनके बीच में ये जो फोर्स लग रहा है ये तो आपके कौन सा है, कोहेसन। कौन सा है, कोहेसन, यानी कि ससंजन। जबकि आपके जो भी ये जाइलम की आपकी दीवार हैं और आपके वाटर मॉलिक्यूल हैं, ये जाइलम की दीवार और वाटर मॉलिक्यूल है, इनके बीच में जो भी आपके क्या लग रहा है, अट्रैक्शन लग रहा है, इसको आप क्या कहोगे, एडहेसन, यानी कि आप क्या कहोगे, आसंजन। तो आसंजन किस किस के बीच में होता है, जल के अणुओं एवं जाइलम की भित्ति के मध्य आपके क्या होता है, attraction, attraction between water molecule and wall of xylem. जल के अणुओं व जाइलम की भित्ति के मध्य बेटा आपके क्या है, आकर्षण। तो आंसर आपके कौन सा जाएगा बेटा, फोर्थ।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपको क्या कह रहा है, which of the following is not a component of the symplast. देखो सिम्प्लास्ट आप क्या कहते हो, सिम्प्लास्ट जो होता है वो आपके क्या है, लिविंग पाथवे। क्या है, लिविंग पाथवे। तो इसमें से आपसे पूछ रहा है कौन लिविंग पाथवे का हिस्सा नहीं है। चलो देखते हैं, सेल मेम्ब्रेन बिल्कुल होगी, एंडोडर्मल सेल बिल्कुल होंगी क्योंकि इसमें आपके पैसेज सेल जो हैं वो सिम्प्लास्ट का आपके क्या है, हिस्सा है। प्लाज्मोडेस्मेटा बिल्कुल होंगे। जाइलम की जो ट्रैकिड्स हैं वो आपके कैसी होती हैं बेटा, डेड होती हैं। ये आपके कैसी हैं, डेड हैं। और अगर ये डेड हैं तो फिर ये आपके काय का एपोप्लास्ट जो है उसका, उसका आपके क्या होंगी, हिस्सा होंगी। तो यहाँ आपके काय का हिस्सा है एपोप्लास्ट का, तो यहाँ आंसर आपके जाएगा क्या, जाइलम वाहिनिकाएं, यानी कि आपके फोर्थ। नेक्स्ट जो आपको क्वेश्चन दे रखा है बेटा वो आपके दे रखा है देखो, which one is highly selective, कौन सा उच्च चयनात्मक है। उच्च चयनात्मक बेटा कौन सा होता है, जहां मेम्ब्रेन प्रोटीन्स जो हैं वो आपके क्या होती हैं, रिक्वायर्ड होती हैं। मेम्ब्रेन प्रोटीन की आपके क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है। और मेम्ब्रेन प्रोटीन की रिक्वायरमेंट आपको कहां कहां होती है, फैसिलिटेड आपके काय में होती है, डिफ्यूजन में होती है, प्लस आपके काय में होती है, एक्टिव ट्रांसपोर्ट में। तो ऐसा ऑप्शन यहां आपको दिया होगा, active transport and facilitated diffusion, यानी कि आपके सक्रिय परिवहन और सुसाध्य विसरण जो हैं वो आपके क्या होते हैं, उच्च चयनात्मक। तो बेटा देख रहे हो एक एक क्वेश्चन जो है एक एक लाइन से एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन और दोनों चैप्टरों को बराबर आपके क्या किया गया है, कवर किया गया है। जो जो भी वेटेज है NEET में जैसे जैसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं वैसे वैसे आपसे क्वेश्चंस पुटअप करने की क्या की गई है, कोशिश की गई है। चलो बेटा बढ़ते हैं अपन अब नेक्स्ट क्वेश्चन 21 की ओर। हाँ बेटा नेक्स्ट जो है वो है read the following statements. Following statements को आपको क्या करना है, रीड करना है। यहां आप कहोगे क्या, रीड the following statements, निम्न कथनों को पढ़िए। फिर यहां आप कहोगे the pressure that produced by the swelling of wood had been used by pre historical man to split rocks. काष्ठ को फूलने से उत्पन्न दाब का उपयोग पूर्व ऐतिहासिक मनुष्य द्वारा चट्टानों को तोड़ने में किया जाता था। बिल्कुल सही है बेटा। आप क्या कहते थे, देखो पहले चट्टानों में जो दरार हो जाती थी, जैसे ये चट्टानों के बीच में आपके क्या है, दरार है, इसमें आपके अपन लकड़ी का क्या डाल देते थे, टुकड़ा डाल देते थे, और इसके ऊपर डाला जाता था क्या, H2O। इसके ऊपर क्या डालते थे, H2O। इसके कारण यहाँ एक इम्बिबिशन प्रेशर आपके क्या होता था, प्रोड्यूस होता था, जिसके कारण ये चट्टान जो है वो आपके क्या हो जाती थी, टूट जाती थी। The seedlings is able to come out of soil due to the development of pressure. दाब के विकास के कारण मृदा के बाहर बीजांकुरण होता है। तो ये दोनों कथन जो हैं वो बेटा आपके संबंधित हैं किससे, इम्बिबिशन प्रेशर से, यानी कि अंतःचूषण दाब से। तो क्या क्या आ जाएगा यहां आंसर, इम्बिबिशन प्रेशर।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है आपके water will move from the root hair. देखो कहां जा रहा है, रूट हेयर। रूट हेयर से बेटा आपके कहां जा रहा है, थ्रू कॉर्टेक्स टिल जाइलम। यहां कॉर्टेक्स में, और कॉर्टेक्स के बाद बेटा आपके जा रहा है किसमें, जाइलम में। किसमें जा रहा है, जाइलम में। हमेशा ही आपके कहां जाएगा, high sign to low sign, high sign to low sign, ठीक है। Water potential, high water potential से कहां जाता है, लो वाटर पोटेंशियल की ओर। तो आप ऐसा सेगमेंट इसमें से देखें जो कि आपके किसमें हो, डिसेंडिंग ऑर्डर में हो। तो जीरो जीरो जीरो, यहां कोई नेट मूवमेंट नहीं होगा। जीरो माइनस वन माइनस टू, तो ये डिसेंडिंग आपके किसमें है, ऑर्डर में है, तो बिल्कुल सही है आपके कौन सा आ जाएगा, सेकंड। यानी कि यहां आपके जीरो है जो मैक्सिमम वैल्यू है, यहां माइनस वन है और यहां माइनस क्या है, two. Minus two minus one zero, ये आपके क्या है, असेंडिंग ऑर्डर हो गया, नहीं हो सकता। Zero plus one plus two, भाई आपके क्या है, साइन की मैक्सिमम वैल्यू ही आपके कितनी है, जीरो है। तो आंसर जो आएगा वो बेटा आपके कौन सा आएगा, सेकंड। यानी कि आपके किसमें, अवरोही क्रम में, यहां मैक्सिमम होगी, फिर इसमें थोड़ा कम होगी, इसमें और ज्यादा आपके क्या होगी, कम। तो आंसर बेटा चला जाएगा कौन सा, सेकंड। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बेटा। Which one is not function of transpiration, निम्न में से कौन सा वाष्पोत्सर्जन का कार्य नहीं है। इसमें से आप देखोगे कूलिंग ऑफ लीव्स, तो ये वाष्पोत्सर्जन का कार्य होता है, इससे आपके पत्तियों को क्या आता है, कूलिंग इफेक्ट आता है। अपटेक ऑफ मिनरल्स, बिल्कुल मिनरल्स की अपटेकिंग में आपके क्या होता है, हेल्पफुल होता है। अपटेक ऑफ वाटर, वाटर के अपटेक में आपके क्या होता है, हेल्पफुल होता है। एक्सक्रिएशन ऑफ मिनरल्स, मिनरल्स के आपके अंतर्ग्रहण उत्सर्जन में, भाई मिनरल्स के अंतर्ग्रहण में तो सहायक होता है, लेकिन ये मिनरल्स के एक्सक्रिएशन में बेटा सहायक नहीं होता। तो फोर्थ जो है वो आपके क्या हो जाएगा बेटा, रॉन्ग आंसर। नेक्स्ट आप चलोगे तो 24 की ओर अपन बढ़ते हैं बेटा। देखो नेक्स्ट है which element are essential for photolysis of water. सीधा सा मिनरल न्यूट्रिशन में एनसीईआरटी में आपको दे रखा है, जल के प्रकाशीय अपघटन में जो सहायक होते हैं वो आपके कौन कौन होते हैं, एमएन यानी कि मैग्नीज, और दूसरा आपके होता है कौन, सीएल। तो क्या आ जाएगा, एमएन एंड सीएल। बढ़ते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फिर है आपके ट्रांसएमिनेशन। तो ट्रांसएमिनेशन में आपके क्या होता है, कीटो और एमिनो जो ग्रुप होता है उसका आपके क्या होता है बेटा, ट्रांसफर होता है। कीटो और एमिनो ग्रुप का आपस में आपके क्या होता है, ट्रांसफर होता है। इसको अपन कहते हैं क्या, ट्रांसएमिनेशन। तो यहां ऐसा कौन सा आंसर दे रखा है, can involve only in a only a small number of amino acid, केवल कुछ ही अमीनो अम्लों अम्ल सम्मिलित होते हैं ना। Involve in amino amination of NADP, NADP का एमिनीकरण होता है, नहीं।
Liberation of free ammonia molecule, ammonia मुक्त होती है, नहीं। Involves transfer of amino group from one amino acid to the keto group of a keto acid. भाई कीटो एसिड के कीटो ग्रुप और अमीनो एसिड के अमीनो ग्रुप का यहाँ आपके क्या होता है, एक्सचेंज होता है। तो सही इसको आपके एक्सप्लेन जो कर रहा है वो आप, आपके आंसर कौन सा है बेटा, फोर्थ। नेक्स्ट अगर अपन चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं बेटा, बढ़ते हैं। नेक्स्ट है 26, the function of leg haemoglobin in the roots nodule, root nodule of legume. Legume की मूल ग्रंथिकाओं में लेग हीमोग्लोबिन का कार्य सीधा एनसीईआरटी में दे रखा है। जो लेग हीमोग्लोबिन होगा बेटा, लेग हीमोग्लोबिन जो है वो आपके क्या करता है बोलो, लेग हीमोग्लोबिन आपके करेगा क्या, जो भी नाइट्रोजनेट साइट होती है वहां से O2 का आपके क्या करता है, रिमूवल करता है। और O2 का अगर ये आपके रिमूवल कर रहा है तो इसको अपन कहते हैं क्या, स्क्वेंजर ऑफ O2। क्या कहोगे, स्क्वेंजर ऑफ O2, oxygen का ही आपके क्या है, अपमार्जक। तो क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन का ही आपके क्या है, अपमार्जक बेटा। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको दे रखा है क्या, a plant requires potassium for, पौधे में पोटेशियम की आवश्यकता किसके लिए होती है? मेनली आपके क्या दे रखा है, कैटायन एनायन बैलेंस में पोटेशियम और क्लोरीन आयन आपके क्या देते हैं, पार्टिसिपेट लेते हैं। तो यहाँ कैटायन एनायन क्या आ जाएगा, बैलेंस। तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर जो है वो पोटेशियम से रिलेटेड वो यहाँ दे रखा है आपको, धनायन ऋणायन आपके क्या संतुलन। नेक्स्ट जो है देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। यहां दे रखा है water vapour comes out from the plant leaf through the stomatal opening, through the same stomata opening carbon dioxide diffuse into the plant during photosynthesis. Reason out the above statement using one of following option. पादप पत्ती से जलवाष्प रंध्रों द्वारा बाहर आता है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान उसी रंध्र से कार्बन डाइऑक्साइड पादप से क्या होती है, विसरित होती है। कारण निम्न कथनों में से चुनिए। भाई आप क्या कहोगे, दोनों की अगर अपन बात करें, किसकी, वाटर की भी बात कर लो, वाटर की बात कर लो, चाहे आप बात कर लो किसकी, CO2 की, तो दोनों का डिफ्यूजन कोएफिशिएंट जो है वो बेटा आपके क्या है, अलग अलग है। और डिफ्यूजन कोएफिशिएंट अलग अलग होने के कारण इनका एक साथ आपके क्या है, जो भी आपके क्या है, एक्सचेंज, आदान प्रदान हो सकता है। तो ये दे रखा है both process can not happen simultaneously, दोनों प्रक्रियाएं एक साथ नहीं हो सकती, रॉन्ग कह रहा है ये। Both process can happen together because the diffusion coefficient of water and CO2 is different. दोनों प्रक्रियाएं एक साथ हो सकती हैं क्योंकि जल व CO2 का विसरण गुणांक आपके क्या है, भिन्न है। तो सेकंड आपके क्या हो गया, सही हो गया। The above process only during night time, उपयुक्त प्रक्रियाएं केवल रात्रि में होती है, नहीं। फिर आपके क्या है, the process occurs during day time and the other at the night, एक प्रक्रिया दिन में तथा दूसरी आपके कायम होती है रात्रि में, तो ये भी आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, सेकंड। दोनों प्रक्रियाएं एक साथ हो सकती हैं क्योंकि जल व CO2 का विसरण गुणांक आपके क्या होता है, भिन्न होता है।
नेक्स्ट आपके देखो बेटा, इसमें टाइम वेस्ट आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में नहीं करना था बिल्कुल, आपको कंफ्यूज करने के लिए आपके क्या है थोड़ी सी लैंग्वेज इसमें बढ़ा दी गई है, लेकिन आपको इतनी बड़ी लैंग्वेज पे जाना ही नहीं है। देखो आप क्या कहते हो, वाटर का जो मूवमेंट होता है, वाटर जो आपके क्या होता है मूव होता है, वो आपके कहाँ होता है, लो डीपीडी टू हाई डीपीडी। कहाँ होता है, लो डीपीडी टू हाई डीपीडी, ठीक है। यानी कि डीपीडी जो है वो आपके क्या होती है, डिमांड ऑफ वाटर। तो यहाँ वाटर की डिमांड कम है, यहाँ वाटर की डिमांड ज्यादा है, तो लो टू कहाँ जाएगा, हाई डीपीडी। तो यहाँ सीधा दे रखा है देखो आपको, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट कितना है यहाँ ए सेल का 3, जबकि बी सेल का आपके कितना है 5। तो आपके कहाँ लो टू आपके कहाँ जाएगा, हाई। यानी कि अपन विसरण दाब न्यूनता देखें तो एक की तो आपके कितनी है 3 और दूसरे की आपके कितनी है 5, तो कहाँ आएगा 3 से 5 में। तो it means movement of water from cell A to cell B, कोशिका ए से बी में जल की आपके क्या होगी बेटा, गति होगी। ओके बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The greatest contribution of root pressure may be, मूल दाब का अधिकतम योगदान हो सकता है। सीधा एनसीईआरटी में दे रखा है कि वाटर कॉलम जब आपके ऊपर चढ़ रहा होता है तो अगर water column by chance break down हो जाता है तो इस वाटर कॉलम के री-एस्टेब्लिश री-एस्टेब्लिश करने में, इस वाटर कॉलम को दोबारा पुनः स्थापित करने में, इसको री-एस्टेब्लिश करने में आपके जो है वो हेल्प करता है आपके कौन, रूट प्रेशर। तो आंसर चला जाएगा re-establishment of discontinuous water column, टूटे हुए जल स्तंभ को पुनः आपके क्या क्या करने में, स्थापित करने में। देखो बेटा, देख रहे हो एक सिंगल क्वेश्चन पूरे पेपर में एनसीईआरटी से बाहर नहीं लिया गया है और ऐसा कोई भी सिंगल क्वेश्चन नहीं है जहां अगर अपन बात करें तो ये NEET के लेवल का नहीं है। सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे एनसीईआरटी बेस्ड और आपके क्या है NEET ओरिएंटेड। बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बेटा। नेक्स्ट है आपके a watermelon has how much water, एक तरबूज में कितना पानी होता है, ये भी एनसीईआरटी के इलेवेंथ चैप्टर में आपको दे रखा है। मोर देन आपके 92% आपके क्या है वाटर है। फिर आप अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, देखो काय का दिया हुआ है, स्टोमेटल एपरेटस। तो स्टोमेटल एपरेटस जो होगा बेटा इसमें आपके क्या क्या होगा, स्टोमेटल एपरेटस, स्टोमेटल एपरेटस में होती है GC, guard cell, SC, subsidiary cell और आपके क्या होता है स्टोमेटल अपर्चर, यानी कि ऐसे। तो ऐसा आपके कहां दे रखा है, देखो ये रहा ऑप्शन में stomatal aperture, guard cell and इसमें आपके क्या हो जाएगी, सराउंडिंग हो जाएगी आपके किससे, सब्सिडरी सेल से। तो यहां आपके आंसर जो है वो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा, थर्ड। बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बेटा।
ये भी बहुत अच्छा NEET ओरिएंटेड कॉन्सेप्चुअल आपके क्या है, क्वेश्चन है। देखो आप क्या कहते हो, साई डब्ल्यू जो है वो आपके किसको बताता है, काइनेटिक एनर्जी को, ठीक है, एनसीईआरटी ने दिया हुआ है। तो जहां आपके साई डब्ल्यू ज्यादा है तो आप क्या कहोगे, अगर साई डब्ल्यू आपके क्या है, ज्यादा है, साई डब्ल्यू आपके क्या है, हाई है, तो के ई जो है वो आपके क्या हो जाएगी, हाई। और अगर आपके साई डब्ल्यू जो है वो आपके क्या है, कम है, तो के ई जो है वो आपके क्या हो जाएगी बेटा, कम हो जाएगी। तो आपको साफ यहां दिखाई दे रहा है कि यहां अपन वाटर पोटेंशियल की बात करें तो ज्यादा है और यहां वाटर पोटेंशियल आपके क्या है, कम है। तो आप क्या कहोगे, kinetic energy of Ke of H two O in A solution, इसकी आपकी ज्यादा है Ke of water solution in B. A विलयन में एच टू ओ की केई जो है वो बी सॉल्यूशन के जल की केई से आपके क्या होगी, हाई होगी। भाई सीधी सी बात है, आप क्या कह दोगे, जितना ज्यादा वाटर पोटेंशियल होगा उतनी ही ज्यादा आपके क्या होगी, केई। तो ए बीकर में आप देखें तो आप यहां क्या कहोगे, देखो साई डब्ल्यू आपके क्या है, ज्यादा है, तो यहाँ केई जो है वो भी आपके क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। यहाँ साई डब्ल्यू जो है वो आपके क्या है, कम है, तो यहाँ केई भी जो है वो भी आपके क्या रहेगी, कम। तो kinetic energy Ke of H two O in A solution, Ke of water in solution B, तो आंसर आपके चला जाएगा क्या, फर्स्ट। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें बेटा तो नेक्स्ट आपको क्या दे रखा है, देखो बहुत सिंपल और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन, वहन इन ए ट्रांसपोर्ट मेथड। देखो आप क्या कहते हो, जैसे ये आपके क्या है, कोई भी मेम्ब्रेन है, इसमें आप कहोगे क्या कि ये ए भी इधर आपके मॉलिक्यूल जा रहा है और बी भी आपके क्या जा रहा है, इधर जा रहा है। ठीक है, ये आपके सेम है। यहां अपन बात करें तो ए आपके कहां जा रहा है, इधर, और बी आपके जा रहा है क्या, इधर। तो इसको तो आप क्या कहोगे, अगर आपके मेम्ब्रेन प्रोटीन के थ्रू ये सेम डायरेक्शन में जाते हैं तब तो ये आपके हो जाएगा क्या, सिम्पोर्ट। क्या हो जाएगा, सिम्पोर्ट। और अगर ये अपोजिट डायरेक्शन में भागते हैं बेटा तब ये आपके हो जाएगा क्या, एंटीपोर्ट। ठीक है, तो यहां अपन से क्या पूछा है, same direction. When transport method when two types of molecules move together in same direction, किसमें जा रहे हैं, same direction, with the help of carrier protein, then this type of transport is, ये आपके हो जाएगा क्या, सिम्पोर्ट। अगर ये सेम डायरेक्शन में होते हैं तब तो आपके क्या होता है, सिम्पोर्ट, और अपोजिट डायरेक्शन में है तो इसको आप क्या देते हो क्या, एंटीपोर्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन से बात करें तो देखो आपसे क्या पूछ रहे हैं, loading of phloem is related to, phloem की लोडिंग किससे संबंधित है। भाई आप क्या कहते हो, जैसे ये आपके क्या है, सोर्स है, तो यहां मीजोफिल सेल जो हैं इनमें आपके क्या चल रहा है, फोटोसिंथेसिस। क्या चल रहा है, फोटोसिंथेसिस। यहां जो शुगर बनी है इस शुगर को आपके चेंज किया जाएगा किसमें, सुक्रोज में, और सुक्रोज में चेंज करके इसको आपके कहा, सीव ट्यूब पे आपके क्या किया जाता है, लोड किया जाता है। सीव ट्यूब एलिमेंट पे आपके क्या होगा, लोड होगा। तो इस सीव ट्यूब एलिमेंट पे आपके आएगा तो इसको अपन कहेंगे फ्लोएम लोडिंग। तो फ्लोएम लोडिंग से आपके फ्लोएम जो है इसमें शुगर जो है वो आपकी क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो आंसर चला जाएगा फर्स्ट, फ्लोएम में शर्करा में आपकी क्या हो जाएगी, वृद्धि। नेक्स्ट अगर बेटा अपन बात करें तो देखो आपके क्या है, आपसे पूछ रहा है कि एक चीज है कि यहां से आपके क्या है, ये वाटर जा रहा है, तो वाटर जा रहा है तो यहां तो आपके बैठा है क्या, ट्रांसपीरेशन, ट्रांसपीरेशन, और नीचे है आपके कौन, रूट प्रेशर। तो देखो आपको सीधी सी बात है, रूट प्रेशर यहां से इसको आपके क्या कर रहा है, पुल कर, पुश कर रहा है भाई, यहां से आपके क्या मार रहा है, धक्का दे रहा है, जबकि आपके ट्रांसपीरेशन पुल जो है इसको आपके क्या कर रहा है, खींच रहा है, यानी कि आपके क्या कर रहा है, पुल कर रहा है। तो आप क्या कहोगे, ट्रांसपीरेशन जो है वो तो आपके क्या करता है, खींचता है, यानी कि आपके क्या करता है, पुलिंग करता है, जबकि रूट प्रेशर जो है नीचे से इसको क्या करता है, पुश करता है, यानी कि आपके धक्का देता है। तो pulling and pushing it respectively, इसे क्रम से खींचकर और आपके क्या हो जाएगा, धक्का देकर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सीधी सी एनसीईआरटी की डेफिनेशन आपसे पूछ ली गई है, एसेंशियल एलिमेंट्स आर, आवश्यक तत्व जो हैं वो आपके क्या होते हैं। तो पहला है not required for normal reproduction, सामान्य जनन के लिए आवश्यक नहीं है, बिल्कुल आवश्यक होने चाहिए, तो ये आपके क्या हो गया, wrong. Not replaced by other element, बिल्कुल सही है, ये दिया हुआ है कि किसी अदर एलिमेंट द्वारा ये रिप्लेस नहीं होने चाहिए, तो ये बिल्कुल आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। फिर आप कहोगे इनडायरेक्टली ना, इनडायरेक्टली नहीं, डायरेक्टली आपके क्या होना चाहिए, इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, अप्रत्यक्ष रूप से नहीं, प्रत्यक्ष रूप से आपके क्या होना चाहिए, इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। Requires only in those metabolic processes which lead to the, नहीं, ये मेटाबॉलिक प्रोसेस साइटोप्लाज्मिक मास से लेना देना नहीं है, सारे की सारे आपके क्या है, मेटाबॉलिज्म में आपके क्या होना चाहिए, इन्वॉल्व होना चाहिए, मेटाबॉलिज्म में इसका क्या होना चाहिए, इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, तो ये भी आपके क्या हो गया, रॉन्ग। तो एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग अपन चलें तो सबसे सही आंसर है not replaced by other element, अन्य तत्व द्वारा प्रतिस्थापित नहीं होते हैं। देखो बेटा सीधे सीधे एनसीईआरटी के आपसे स्टेटमेंट पूछे गए हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि आपके किस में आते हैं, NEET में। Helps in the formation of middle lamella, ठीक है। एसेंशियल ऑफ स्पिंडल फाइबर्स कौन होता है, calcium. Accumulation in older leaves, बिल्कुल आपके कैल्शियम का होगा। Involvement in normal functioning of cell membrane, सीधे सीधे एक सारे कार्य जो हैं वो एनसीईआरटी ने मेंशन कर रखे हैं, किसमें बेटा, कैल्शियम में। तो ये सारे के सारे फंक्शन जो हैं वो आपके किसके हो जाएंगे, कैल्शियम के।
नेक्स्ट अगर अपन क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट आपको दे रखा है देखो match the column first and second, करते हैं मैच अपन। चलो मैग्नीशियम जो है वो आपके क्या होगा, structural component of chlorophyll. Sulphur जो है एनसीईआरटी ने दे रखा है found in some amino acids. Iodine जो है वो आपके क्या है, not important for plants. इसके अलावा एमएन जो है ये आपके फोटोलाइसिस ऑफ वाटर में आपके क्या करता है, पार्टिसिपेट। तो इसका आपके कौन सा है फर्स्ट, इसका मैग्नीशियम का आपके कौन सा हो जाएगा सेकंड, इसका आपके कौन सा हो जाएगा फर्स्ट, इसका आपके कौन सा हो जाएगा थर्ड, और इसका आपके कौन सा हो जाएगा फोर्थ। तो ऐसा कौन सा दे रखा है देखो आपको सेकंड, फर्स्ट, इसके अलावा थर्ड और फोर्थ। फर्स्ट आंसर इसमें बेटा आपके क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Simple question. नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर मिनरल न्यूट्रिशन से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, important constitute of protein involvement involve in ETS. ETS में सम्मिलित प्रोटीन का आपके क्या है, मुख्य घटक है, बिल्कुल सही है। एक्टिवेटर ऑफ कैटालेज, कैटालेज का एक्टिवेटर आते ही आपके कौन हो गया बेटा, एफई। फिर आप कहोगे इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूट ऑफ साइटोक्रोम, इसमें भी आपके कौन हो जाएगा, एफई। फिर है essential for chlorophyll synthesis, chlorophyll संश्लेषण के लिए आपके क्या हो जाएगा, आवश्यक हो जाएगा, ये भी आपके कौन है, एफई। तो आंसर बेटा चला जाएगा कौन सा, एफई। सीधे सीधे आप बेटा हर क्वेश्चन को आप देखिए, सीधा सीधा एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, सीधा पुटअप किया गया है, बिल्कुल कुछ कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन हैं, कुछ आपके अच्छे क्वेश्चन हैं, तो सारे क्वेश्चन का थोड़ा थोड़ा आपके क्या है, मिक्सचर है। कुछ कॉन्सेप्चुअल आ जाते हैं, कुछ वापस फिर एनसीईआरटी की लाइनें हैं, लेकिन हर क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी से फ्रेम्ड है और NEET आपकी क्या है, ओरिएंटेड है। चलो बेटा बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन अगर अपन देखें तो नेक्स्ट है 41। 41 में देखो आपको क्या दे रखा है, match the column first and second, स्तंभ फर्स्ट व स्तंभ सेकंड को सुमेलित आपके कीजिए। तो देखो सबसे पहले आपको दे रखा है क्या, के। तो के जो है वो आपके क्या क्या करेगा, इधर अपन मिला लेते हैं। के जो है वो आपके क्या क्या करेगा, एक तो स्टोमेटल ओपनिंग में आपके हेल्प करेगा, प्लस जो सेल है उसकी टर्जिडिटी को क्या रखेगा, मेंटेन। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, ए एंड डी। तो यहाँ आपके क्या आएगा बेटा, ए एंड डी, ठीक है, ए एंड आपके क्या आ जाएगा, डी। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा बेटा, ए एंड डी। तो यहाँ आप कहोगे ए और डी, ठीक है। एमओ जो है वो कंपोनेंट होता है आपके नाइट्रोजनेज एंड नाइट्रेट रिडक्टेज का, तो क्या आ जाएगा, ई। पी जो है वो आपके कॉन्स्टिट्यूट है आपके किसका, सेल मेम्ब्रेन का, तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, बी। एमएन जो है वो आपके हेल्प करेगा फोटोलाइसिस ऑफ वाटर में, तो क्या आ जाएगा, सी। तो यहाँ आपके कैसा दे रखा है, ए डी, इसके अलावा ई, फिर आपके बी और फिर आपके क्या आ जाएगा, सी। तो करेक्ट आंसर जो है वो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। क्या नेक्स्ट क्वेश्चन अपन लेते हैं।
42 नंबर जो है वो आपको कह रहा है क्या, if sugar are actively moving into a cell what will be happens, happens to the turgor pressure of the cell. यदि शर्करा एक कोशिका में सक्रिय रूप से क्या करती है, प्रवेश करती है, तो कोशिका के स्फीति दाब के लिए क्या घटित होगा। देखो आप क्या कहोगे, जैसे आप कह रहे हो क्या कि यहां अपन बात कर लेते हैं किसकी, सोर्स पे। तो सोर्स पे आपके क्या है, जैसे आपके सीव ट्यूब एलिमेंट जो हैं उनमें आपके क्या आती है, शुगर आती है, ठीक है, शुगर आती है तो आप क्या कहते हो, यहाँ ओपी जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, इंक्रीज, और ओपी इंक्रीज होता है तो यहाँ आपके क्या है, जाइलम, जाइलम से वाटर जो है वो आपके कहाँ जाएगा, इसमें। आ रही है बात समझ में? तो जैसे ही आप एक सेल में कह रहे हो कि यहाँ आपके क्या है, ओपी बढ़ेगा या आपके शुगर आएगी, तो ओपी आपके क्या होगा, बढ़ेगा। ओपी बढ़ा तो यहाँ आपके क्या आएगा, वाटर, और वाटर आएगा तो आपके टीपी जो है वो भी आपके क्या आ जाएगा, इंक्रीज। तो टीपी भी यहाँ आपके क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। TP increase due to entry of water, यानी कि स्फीति दाब में बढ़ोतरी जल के प्रवेश के कारण। ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखो, which of the following statement best explain the critical concentration. निम्न में से कौन सा कथन क्रांतिक सांद्रता को भली भांति आपके क्या करता है, आपके क्या करता है, स्पष्ट करता है। तो आप क्या कहोगे, देखो क्रिटिकल कंसंट्रेशन या क्रांतिक सांद्रता क्या होती है, किसी भी तत्व की या किसी भी आपके न्यूट्रिएंट्स की वो कमी जिससे आपके प्लांट की ग्रोथ जो है वो इनहिबिट या आपके क्या हो जाती है, स्टंटेड हो जाती है। तो आप कहते हो essential element concentration below which plant growth is stunted. आवश्यक तत्व की वह सांद्रता जिससे कम होने पर पादप की वृद्धि जो है वो आपके क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। तो फर्स्ट आंसर जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन 44 की बात करें तो 44 देखो आपके क्या कह रहा है, the movement of water from one cell to another cell through the plasmodesmata. किसके थ्रू पूछ रहा है बेटा, प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू। प्लाज्मोडेस्मेटा के माध्यम से एक कोशिका से दूसरी कोशिका में जल की गति। तो आप क्या कह रहे हो, ये सेल है, इसमें आपकी प्लाज्मोडेस्मेटा के थ्रू एक सेल से दूसरी सेल में गति हो रही है, तो ये कौन सा पाथवे है, सिम्प्लास्टिक पाथवे। कौन सा पाथवे हो जाएगा बेटा, सिम्प्लास्टिक पाथवे, सही है। नेक्स्ट अगर अपन आगे बढ़े तो नेक्स्ट आप देखें, फिर है reduction of one molecule of nitrogen into two molecules of NH3।
सीधी सीधी एनसीईआरटी की लाइन उठाई हुई है बेटा। नाइट्रोजन के एक अणु का NH3 के दो अणुओं में कितने मॉलिक्यूल? 2 मॉलिक्यूल। तो एक मॉलिक्यूल जब NH3 का बनता है तो कितनी एटीपी लगती है? 8। तो यहाँ कितने मॉलिक्यूल हैं? 2। तो यहाँ 16 एटीपी आपके क्या होंगे? खर्च होंगे। बेटा आप एक चीज गौर करो, हर चैप्टर जो है 11 चैप्टर हो चाहे 12th हो, उसके हर पार्ट को अपन ने कवर करने की क्या की है? कोशिश की है। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं अपन आगे। Which one is correct about the free living rhizobium species and its enzyme? क्या कह रहे हो? मुक्त जीवी राइजोबियम प्रजाति और इसके एंजाइम के लिए कौन सा कथन सत्य है? तो देखो, जब राइजोबियम फ्री लिविंग कंडीशन में होता है, क्या राइजोबियम जो है जब वो फ्री लिविंग कंडीशन में होगा बेटा तो ये आपके होता है कैसा? एरोबिक। कैसा होता है? एरोबिक। और इसका एंजाइम कौन सा है? नाइट्रोजनेज। ये नाइट्रोजनेज आपके रहता है इनएक्टिवेट। नाइट्रोजनेज जो है वो आपके किस फॉर्म में रहेगा? इनएक्टिव फॉर्म में। तो आप क्या कहोगे? देखो राइजोबियम जो है वो बैक्टीरिया जो है वो आपके कैसा रहेगा? एरोबिक। और नाइट्रोजनेज जो है वो आपके कैसा रहेगा बेटा? इनएक्टिव। और ये बात समझ में? तो आप क्या कहोगे? पहला आपको दे रखा है bacteria and bacteria are aerobic and nitrogenase are active, no. Bacteria and are anaerobic, नहीं। Bacteria are aerobic and nitrogenase is inactive. तो कौन सा हो जाएगा? जीवाणु वायवीय होते हैं, जबकि नाइट्रोजनेज जो है वो आपके कैसा रहता है बेटा? निष्क्रिय। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं बेटा। Which is not true for nitrogenase enzyme in root nodules in the legumes? Legume में मूल ग्रंथियों में नाइट्रोजनेज एंजाइम के लिए कौन सा सही नहीं है? Synthesized by nif genes of rhizobium बिल्कुल सही है। निफ जीन की फुल फॉर्म ही बेटा आपके क्या होती है? नाइट्रोजनेज इंड्यूसिंग फैक्टर। क्या होती है full form? Nitrogenase inducing factor. Nitrogenase inducing आपके क्या हो जाएगा? फैक्टर। एमओएफई आपके क्या है? प्रोटीन, बिल्कुल सही है भाई। आप क्या कहोगे? Synthesis by nif gene of rhizobium सही है। Site of reduction of N2 into NH3, तो आपके N2 को कायम NH3 में बदलता है, बिल्कुल सही है। एमओएफई प्रोटीन है, ये भी सही है। Not affected by O2 concentration, ना O2 की प्रेजेंस में ही आपके काम कर ही नहीं पाएगा, इसीलिए तो कौन होता है? लेग हीमोग्लोबिन। और लेग हीमोग्लोबिन जो है वो O2 को क्या करता है? एब्जॉर्ब करता है, इसीलिए उसको अपन क्या कहते हैं? ऑक्सीजन स्क्वेंजर। तो रॉन्ग जो है वो आपके क्या हो जाएगा? फोर्थ। तो यहां आपके क्या है, कौन सा सही नहीं है इसके लिए? फोर्थ सही नहीं है। तो आंसर जो जाएगा बेटा वो आपके कौन सा जाएगा? Fourth.
नेक्स्ट जो है most plant obtain their nitrogen from the soil in the form of. अधिकांश पादप अपनी नाइट्रोजन को मृदा से जिस रूप में प्राप्त करते हैं वह है, तो किस रूप में प्राप्त करते हैं बेटा? ये मोस्टली NO3 की फॉर्म में ही आपके क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे। ये NO3 की फॉर्म में इसको आपके क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। फिर आपके सीधा एनसीईआरटी का वापस क्वेश्चन जो 11 चैप्टर में आपको दे रखा है, क्या सीधा सा क्वेश्चन है आपके, क्या which plant can not germinate without the presence of mycorrhiza. कौन सा पादप कवक मूल की उपस्थिति के बिना अंकुरित नहीं हो सकता? तो पाइनस जो है इसके सीड को अंकुरित होने के लिए माइकोराइजा यानी कि कवक मूल जो है वो आपके क्या होता है बेटा, एसेंशियल होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन आएंगे अब बेटा। Which one of the following is wrong statement. निम्नलिखित में से कौन सा कथन, एक कथन आपके क्या है, गलत है। Phosphorus is a constitute of cell membrane, बिल्कुल सही है। Certain nucleic acid and all proteins, यहां ये गड़बड़ कर दी बेटा, ऑल प्रोटीन्स नहीं है, सम प्रोटीन है। फास्फोरस कोशिका झिल्लियों में कुछ न्यूक्लिक अम्लों तथा सभी प्रोटीनों का घटक नहीं होता है। कुछ प्रोटीनों का आपके क्या होता है, घटक होता है, तथा सभी न्यूक्लिक अम्लों का आपके क्या है, घटक है। तो ये रॉन्ग हो गया आपके first. Nitrosomonas and Nitrobacter are chemoautotrophs. Nitrosomonas तथा नाइट्रोबैक्टर रसायन संश्लेषी स्वपोषी होते हैं, बिल्कुल सही है। Anabaena and Nostoc are capable of fixing nitrogen in free living state also. Anabaena तथा नॉस्टॉक स्वतंत्र जीवी अवस्था में भी नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के योग्य होते हैं, बिल्कुल सही है। Root nodule forming nitrogen fixer live as aerobes under the free living condition. मूल ग्रंथि का बनाने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकारक स्वतंत्र अवस्थाओं में आपके क्या होते हैं, वायवीय जीवियों की तरह होते हैं, बिल्कुल सही है। तो आपकी क्या है, रॉन्ग क्या हो जाएगा, phosphorus is a constitute of cell membrane, certain नहीं, all nucleic acid and some proteins. तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट ही आपके क्या है बेटा, रॉन्ग है। तो आंसर जो जाएगा वो आपकी कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आप कहोगे क्या, hydroponics, hydroponics refers to growing plant in, वृद्धिशील पादपों को जल संवर्धन में कौन सी परिस्थितियों में उगाया जाता है? तो डेजर्ट नहीं, प्योर वाटर नहीं, मिनरल कंटेनिंग वाटर में अपन इनको क्या करवाते हैं बेटा, ग्रो करवाते हैं, बिल्कुल सही है। खनिज पोषक युक्त आपके जल में इसको अपन क्या करवाते हैं, संवर्धित करवाते हैं। नेक्स्ट जो है वो बेटा आपके है क्या, गलत मिलान को चुनिए, select the incorrect match. MN जो है वो फोटोलाइसिस ऑफ वाटर करेगा, बिल्कुल करेगा। C A synthesis of middle lamella, बिल्कुल सही है। पी कंपोनेंट ऑफ एटीपी, बिल्कुल सही है। Zn constitute of coenzyme A, ना Zn कभी भी कोएंजाइम ए का कॉन्स्टिट्यूट नहीं होता। तो आंसर जो जाएगा वो बेटा आपके कौन सा जाएगा बताओ, फोर्थ। जेडएन जो है वो आपके कोएंजाइम ए का कॉन्स्टिट्यूट नहीं है, तो यहाँ आंसर जो आ जाएगा वो आपके कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है, अच्छा क्वेश्चन है, boron takes part in, boron किस प्रक्रम में भाग लेता है? फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण नहीं, activation of enzymes involve in respiration, श्वसन में शामिल एंजाइमों को सक्रिय करने में, ट्रांसपोर्ट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, बिल्कुल सही है, ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड में आपके क्या है, बोरॉन क्या होता है, सम्मिलित होता है, नाइट्रोजन के मेटाबॉलिज्म में कहीं भी भाग नहीं लेता। नेक्स्ट जो है वो बेटा आपके क्वेश्चन दे रखा है 54, 54 में आपसे काय का लेग्यूम प्लांट्स जो है उसमें आपके काय का रूट आपके क्या है, mark the correct sequence of step of the development of root nodule. Root nodule formation जो लेग्यूम्स में होता है उसका आपसे क्या पूछा है, सीक्वेंस पूछा है। तो इसमें देखो सबसे पहले आपके दे रखा है थ्रेड डिवीजन्स ऑफ, सबसे पहले आपके क्या होगी बेटा, कर्लिंग ऑफ रूट हेयर, तो सबसे पहले क्या आ जाएगा सी। उसके बाद होगा फॉर्मेशन ऑफ इंफ्रैक्शन थ्रेड, क्या आ जाएगा ए। उसके बाद आपके होगा क्या, division of cortical and pericycle cells, यानी कि आपके क्या आ जाएगा बी। फिर आपके हो जाएगा लेग हीमोग्लोबिन सिंथेसिस, यानी कि डी। सीधा बेटा एनसीईआरटी में दे रखा है, तो आंसर जो चला जाएगा वो आपके कौन सा है, फोर्थ, यानी कि आंसर यहाँ जाएगा आपके कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट बेटा अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आपके match the following and choose the correct combination from the options given. निम्नांकित का मिलान करें और दिए गए विकल्पों को सही चुनिए। अब देखो बेटा ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें टाइम वेस्ट नहीं करना होता। बोरॉन जो है वो आपके जर्मिनेशन ऑफ पॉलन ग्रेन्स में हेल्प करता है, और सी केवल और केवल आपको किसमें दे रखा है, सी का फर्स्ट इस आंसर में, सी का फर्स्ट केवल और केवल यहाँ दे रखा है, तो आंसर जो आपके जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। तो कभी भी सीधा सीधा आंसर आ रहा हो, क्योंकि NEET में आपके टाइम मैनेजमेंट बेटा बहुत आपके क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है, तो उसको आप मैनेज करते हुए चलें। नेक्स्ट जो है वो बहुत अच्छा और कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, देखें आप, reaction carried out by N two metabolism microbes include. N two का उपापचय करने वाले सूक्ष्म जीवियों द्वारा संचालित अभिक्रियाओं में शामिल हैं। पहला आपके दे रखा है एन एच थ्री को आपके क्या में बदला है, एन ओ टू में। तो आपके क्या करा है देखो, step first is carried out by Nitrosomonas और नाइट्रोसोकोकस, दोनों काम में आते हैं, सही है। NO2 और O2 यानी कि आपके क्या बन जाएगा NO3, तो आपका क्या कहोगे step two carried out by Nitrobacter, ये भी ठीक है। फिर आप कहोगे क्या, both step first and second can be called nitrification, बिल्कुल सही है, दोनों स्टेपों को अपन क्या कहते हैं, nitrification. Bacteria carrying out these steps are usually photoautotrophs ना, फोटो ऑटोट्रॉफ्स नहीं होते, ये आपके कैसे होते हैं, कीमो ऑटोट्रॉफ होते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन में ये आपके फोटो ऑटोट्रॉफ जो दे रखा है इसकी जगह आपके क्या आएगा बेटा, कीमो ऑटोट्रॉफ। तो ये फोर्थ ऑप्शन जो है वो आपके क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो आपके क्या फर्स्ट सही है, सेकंड सही है, थर्ड सही है, फोर्थ आपके क्या है, रॉन्ग है। तो आपके not true पूछा है तो आपके रॉन्ग जो है या ट्रू जो नहीं है वो आपके कौन सा नहीं है, फोर्थ। तो आंसर जो जाएगा बेटा वो आपके कौन सा चला जाएगा, फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपके कौन सा हो जाएगा, देखो तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो बेटा आपके कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। ठीक है, क्योंकि आप क्या कहोगे ये जो हैं वो आपके फोटो ऑटोट्रॉफ ना होके आपके क्या होते हैं, ये कीमो ऑटोट्रॉफ होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको क्या दे रखा है, देखो the given equation is refers to, प्रदत्त समीकरण किसे संदर्भित करता है। N2 है, 8 इलेक्ट्रॉन है, 8 H plus है और आपके क्या है 16 एटीपी और 2 NH3 आपके क्या हो रहे हैं, फॉर्म हो रहे हैं। तो N2 से NH3 का फॉर्म होना बेटा आपके क्या कहलाता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो यहाँ आंसर जो आएगा वो आपके क्या जाएगा, N2 fixation. Next जो है वो आपको दे रखा है क्या, minerals associated with redox reaction are, redox अभिक्रियाओं से संबंधित। तो जिनका आपके क्या है रिवर्स आपके क्या होता है, रिडक्शन भी होता है और आपके क्या है ऑक्सीडेशन भी होता है। तो रेडॉक्स रिएक्शन से रिलेटेड जो है वो बेटा आपके कौन है, Fe और Cu, यानी कि आपके क्या है Fe और कौन हो जाएंगे, Cu, iron और कॉपर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको क्या दे रखा है, एनसीईआरटी की सीधी लाइन है, सिलिकॉन, कोबाल्ट और सोडियम और सेलेनियम। सिलिकॉन, कोबाल्ट, सोडियम तथा सेलेनियम, ये बेटा आपके क्या होते हैं, बेनिफिशियल एलिमेंट। क्या होते हैं बेटा, बेनिफिशियल एलिमेंट। फिर आपके क्या है, सिंपल सा बहुत अच्छा क्वेश्चन है मिनरल न्यूट्रिशन का, necrosis of tissue particularly leaf tissue is due to the deficiency of, ऊतकों का विशेष विशेषतः पर्ण या ऊतकों का ऊतक क्षय किसके अभाव के कारण होता है। तो ये सीधा सा आपकी इसकी टर्म होती है क्या, सी ए सी यू, इसके अलावा आपके क्या है एम जी और आपके क्या है के। इसकी टर्म क्या होती है, का कु मांगे कैटरीना। क्या होता है, काकू मांगे कैटरीना। आपको क्लास में बेटा इनकी सारी आपकी ट्रिक्स आपको करवा रखी है मैंने, है ना। तो इसका क्या हो जाएगा, काकू मांगे कैटरीना। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 61 की तरफ। हाँ बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो वो बेटा आपके कौन सा होगा, देखो Water potential of all existing solution से सभी पाए जाने वाले, वाले विलयनों का जल विभव। तो मैक्सिमम वाटर पोटेंशियल जो होता है, मैक्सिमम वाटर पोटेंशियल जो है वो बेटा आपके किसका होता है बोलो? प्योर वाटर का, प्योर वाटर का। और ये प्योर वाटर का आपके कितना है? जीरो। बाकी सबका आपके क्या है? जीरो से क्या होगा? कम होगा। यानी कि आपके प्योर वाटर का क्या है? मैक्सिमम है, तो बाकी आपके लोअर देन हो जाएंगे आपके किससे? प्योर वाटर से, शुद्ध जल से बाकी सबका आपके क्या होगा बेटा? कम होगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 62 की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके bidirectional translocation of mineral nutrients takes place in. खनिज पोषकों का द्विदिशीय स्थानांतरण होता है, तो ये आपके क्या है? द्विदिशीय स्थानांतरण या मल्टी डायरेक्शनल आपके जो होगा वो हमेशा आपके किससे होगा बेटा? फ्लोएम से। तो खनिज पोषकों का द्विदिशीय स्थानांतरण किसके द्वारा होगा बेटा? फ्लोएम के द्वारा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आपको दे रखा है ट्रांस, if transpiration stops, यदि वाष्पोत्सर्जन रुक जाए तो, वाष्पोत्सर्जन अगर आपके रुकेगा तो आपके क्या भाई, आपके क्या है, वाष्पोत्सर्जन क्या करता है? पानी को ऊपर की तरफ आपके क्या करता है? खींचता है। भाई यहाँ आपके क्या होती है? पुलिंग होती है। तो आप क्या कहोगे? Upward movement of water by roots आपके क्या हो जाएगा? Will stop. जल की मूल द्वारा ऊपर की ओर गति जो है वो आपके क्या हो जाएगी? रुक जाएगी। क्यों? क्योंकि खिंचाव बल जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा? रुक जाएगा। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपको दे रखा है डिफ्यूजन रेट्स अफेक्टेड बाय, विसरण की दर किसके द्वारा प्रभावित होती है? तो एनसीईआरटी में दे रखा है कि इसको बेटा दाब भी प्रभावित करता है, तापमान भी प्रभावित करता है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट यानी कि सांद्रता प्रवणता जो है वो भी आपके क्या करती है? प्रभावित करती है। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा? ऑल ऑफ these, यानी कि आपके क्या आ जाएगा इसमें आंसर बताओ, यहां आपके आंसर आएगा क्या? ऑल ऑफ these. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है बेटा क्या, which of the following process required semi permeable membrane। देखो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो है या अपन कहें एसपीएम जो है, इससे आपके क्या है कि सॉल्वेंट का जो भी आपके क्या होता है मूवमेंट होता है, इससे सॉल्वेंट का जो भी मूवमेंट है इसको अपन क्या कहते हैं? ऑस्मोसिस। तो आपके क्या है अगर अपन बात करें तो एसपीएम की रिक्वायरमेंट आपको किसमें होगी? ऑस्मोसिस में बेटा। नेक्स्ट जो है वो आपको दे रखा है क्या, select the incorrect statement with respect to the active transport. सक्रिय परिवहन के संदर्भ में गलत कथन का आपके क्या कीजिए, चयन कीजिए। तो ये हाईली सेलेक्टिव होता है, बिल्कुल होता है हाईली सेलेक्टिव।
फिर आप कह रहे हो अपहिल ट्रांसपोर्ट, बिल्कुल यहाँ आपके लोअर टू हायर कंसंट्रेशन आपके क्या करता है, मूव करता है आपके कौन, वाटर, या जो भी आपके क्या होता है, जो भी आपके क्या है, अगर अपन बात करें तो यहाँ मॉलिक्यूल का जो मूवमेंट होता है वो अपनी लो टू कहाँ होता है, हायर कंसंट्रेशन, जिसमें एटीपी आपके क्या होती है, खर्च होती है। फिर आपके कह रहा है not requires special membrane proteins, ये बेटा झूठ बोल रहा है सरासर। यहाँ आपके परिवहन जो है वो आपके कैसा होता है, हाईली सेलेक्टिव। कैसा होता है, हाईली सेलेक्टिव। क्यों होता है हाईली सेलेक्टिव? क्योंकि यहाँ मेम्ब्रेन प्रोटीन्स जो हैं उनकी आपके क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ आपके क्या है, इनकरेक्ट जो दिया गया है वो आपके क्या दिया गया है, not requires special membrane proteins, इसमें विशिष्ट झिल्ली प्रोटीन की, प्रोटीनों की आवश्यकता नहीं होती है। ट्रांसपोर्ट आपके क्या होगा, सैचुरेटेड, बिल्कुल सैचुरेटेड होगा। जब सारे के सारे कैरियर प्रोटीन्स का यूज हो रहा होगा तो आपके ट्रांसपोर्ट की रेट जो है वो बेटा आपके क्या रहेगी, मैक्सिमम। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो इसमें आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, थर्ड। ठीक है, अब अपन बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो आपके कह रहा है क्या, इस सेल वहन immersed in a solution increase in volume so the external solution है। जब एक कोशिका को विलयन में डुबोया जाता है तो इसका आयतन बढ़ जाता है, इसका आयतन बढ़ रहा है बेटा, इसका मतलब जो है वो सॉल्यूशन कहाँ आ रहा है, अंदर आ रहा है, और सॉल्यूशन अंदर आ रहा है तो बाहर वाला सॉल्यूशन जो है वो आपके क्या है, हाइपोटोनिक। तो यहाँ आपके क्या चला जाएगा बेटा आंसर, हाइपोटोनिक, यानी कि अल्प परासरी। फिर आपके कह रहा है क्या, एंटीपोर्ट, वही बात एंटीपोर्ट में आप क्या कहोगे, ये आपके क्या है, मेम्ब्रेन प्रोटीन है, इससे दो मॉलिक्यूल जो है वो विपरीत दिशा में आपके क्या करेंगे, गति करेंगे। ए अदर, ए अगर इधर जा रहा है तो बी आपके क्या आएगा, इधर आएगा। तो आप क्या कहोगे, झिल्ली के आर पार, या अपन कहें क्या, मेम्ब्रेन के क्रॉस जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में आपके क्या है, टू मॉलिक्यूल्स का क्या होगा movement. Two molecules are moved in opposite direction across the membrane. झिल्ली के आर पार दो अणुओं की विपरीत दिशा में आपके क्या होगी, गति। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप कहोगे क्या, doors made up wood swell up in rainy season due to, लकड़ी के बने दरवाजे किसके कारण वर्षा ऋतु में फूल जाते हैं, तो ये आपके किसके कारण होगा, इम्बिबिशन के कारण। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो फिर आप क्या कहोगे, when a cell is placed in a solution whose osmotic concentration is equal to cell sap, जब एक कोशिका को ऐसे विलयन में रखा जाता है जिसकी सांद्रता कोशिका रस की सांद्रता की आपके क्या है, बराबर है। फिर आप कहोगे यहाँ वैक्यूल के अंदर और यहाँ इस सॉल्यूशन की आपके कंसंट्रेशन जो है वो बराबर है, तो यहाँ नो नेट मूवमेंट, यहाँ कोई भी आपके नेट मूवमेंट नहीं होगा। तो आप क्या कहोगे, जल की कोई भी कुल गति नहीं होगी। No net movement of water occurs, जल की कोई भी कुल गति आपके नहीं होती है। देखो बेटा सीधी सी बात है, इलेवन चैप्टर से जो क्वेश्चन बनेगा वो कॉन्सेप्चुअल होगा और ट्वेल्थ से आपके सीधा सीधा एनसीईआरटी बेस्ड क्या पूछा जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि आप देख ही रहे हो कॉन्सेप्चुअल और एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या है, पेपर है। Turgidity of raisins is due to किसमिस। रात को बेटा अपन रेजिन्स गलाते हैं, किसमिस गलाते हैं, वो सुबह फूल जाती हैं। क्यों? क्योंकि जब इनको हाइपरटोनिक हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में आप रखते हो, अल्प परासरी विलयन हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में जब आप रखोगे तो वाटर कहाँ जाएगा, अंदर की तरफ जाएगा और ये आपके क्या हो जाएंगी, फूल जाएंगी। तो आप क्या कहोगे, यहाँ आपके क्या हो रहा है बेटा, एंडोस्मोसिस, अंतः परासरण के कारण ये आपके क्या हो जाती है बेटा, फूल जाती हैं। तो आंसर आपके क्या आएगा, एंडोऑस्मोसिस। नेक्स्ट जो है वो एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है आपके, in non legume plants which microbe is helpful in symbiotic N2 fixation. Legume plant जो हैं, लेग्यूम प्लांट जो हैं, इनमें सिम्बायोटिक N2 fixation कौन करता है बोलो? यहां सिम्बायोटिक N2 fixation बेटा आपके करेगा कौन बोलो? राइजोबियम। कौन करेगा? राइजोबियम। जबकि नॉन लेग्यूम प्लांट जो हैं, कौन? नॉन लेग्यूम प्लांट जो हैं, यहां आपके सिम्बायोटिक N2 fixation जो करेगा, यहां सिम्बायोटिक N2 fixation जो करेगा वो आपके होगा बेटा कौन? फ्रैंकिया। कौन होगा? फ्रैंकिया। कौन हो जाएगा बेटा? फ्रैंकिया। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर अपन चलेंगे क्या, non living component of xylem tissue are involved in. Xylem ऊतकों के निर्जीव अवयव आपके क्या होते हैं? सम्मिलित होते हैं। निर्जीव अवयव हमेशा आपके किसमें? एपोप्लास्ट पाथवे में बेटा जी आपके क्या हो जाएंगे? सम्मिलित। तो ये सम्मिलित होंगे आपके किसमें? एपोप्लास्ट पाथवे में। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो the pathway of water from the soil up to secondary xylem, जल का मृदा से द्वितीयक जाइलम तक पहुंचने का मार्ग निम्न में से है। तो पहला देख लेते हैं, सॉइल बिल्कुल सही है, सॉइल से ही जाएगा रूट हेयर में, बिल्कुल सही है, फिर कॉर्टेक्स में जाएगा, बिल्कुल सही है, फिर एंडोडर्मिस में जाएगा, बिल्कुल सही है, फिर पेरिसाइकल, पेरिसाइकल से प्रोटोजाइलम, फिर आपके क्या हो जाएगा? मेटाजाइलम। तो आंसर आपके कौन सा हो जाएगा? फर्स्ट, पहला ही पाथवे जो आपको दे रखा है वो आपके क्या दे रखा है? सही दे रखा है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो आप क्या कहोगे, हाइडेथोड्स हेल्प इन, जल रंध्र जो है वो आपके किसमें सहायता करते हैं? तो सीधी सी बात है बेटा, किसमें हेल्प करते हैं ये? बिंदु श्रावण, यानी कि आपके किसमें? गटेशन में। फिर आप कहोगे क्या, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या पूछा है आपसे, सेलेक्ट एन इनकरेक्ट स्टेटमेंट, गलत कथन का चयन करिए। Guard cell are dumbbell shaped in monocots, बिल्कुल सही है, ये आपके क्या है, मोनोकॉट्स में डंबल शेप्ड होती हैं, जबकि डाइकॉट में किडनी और बीन शेप होती हैं। Inner wall of the guard cell thin, thin नहीं होती बेटा, कैसी होती हैं, थिक। तो ये आपके क्या हो गया है, रॉन्ग। तो ये आपके क्या हो गया, रॉन्ग। ये आपके कैसी होंगी, thick. Cellulosic microfibrils are arrange radially in the guard cell, बिल्कुल सही है। द्वार कोशिका में सेलुलोजीय सूक्ष्म तंतुक अरीय रूप से व्यवस्थित होते हैं। फिर आप कहोगे guard cell are surrounded by the subsidiary cell, द्वार कोशिकाएं सहायक कोशिकाओं द्वारा आपके क्या रहती हैं, घिरी रहती हैं। तो यहाँ रॉन्ग जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड। तो यहाँ आंसर जो चला जाएगा बेटा वो आपके कौन सा होगा, सेकंड। फिर आप कहोगे क्या, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपको दिया हुआ है क्या, water is mainly transported to shoot tips by the help to, जल को प्ररोह शीर्षों में मुख्यतः किसकी सहायता से परिवहनित किया जाता है, तो मेनली आपके क्या है, डिक्सन और जॉली की जो आपके एक्सेप्टेड थ्योरी है वो आपके कौन सी है, ट्रांसपीरेशन पुल थ्योरी। तो इसको किसके द्वारा परिवहनित किया जाता है, ट्रांसपीरेशन पुल के द्वारा। नेक्स्ट अपन बात करें बेटा तो आपको दिया हुआ है क्या, heterocyst are helpful in, heterocyst किसमें पाई जाती हैं बोलो, साइनोबैक्टीरिया में। किसमें होती हैं, साइनोबैक्टीरिया में। और साइनोबैक्टीरिया में ये बेटा आपके करती हैं क्या, N to fixation. Cyanobacteria में ये बेटा आपके क्या कर देंगी, N to fixation. Next अगर अपन बात करें तो फिर आपके कह रहा है क्या, a plant organ having high concentration of food will serve as a, भोजन की उच्च सांद्रता युक्त पादप अंग किसका कार्य करता है बेटा, बिल्कुल सिंपल है, जहां आपके क्या है भोजन की अधिक सांद्रता होती है वो आपके क्या होता है, सोर्स। और जहां इसकी कम सांद्रता होती है, जहां इसको कंजप्शन किया जाता है वो आपके क्या कहलाता है, सिंक। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, हाई कंसंट्रेशन अगर आपसे पूछ रहा है तो ये आपके होगा स्रोत, यानी कि आपके सिंक। फिर अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, देखो, in a soft stemmed, stemmed plant is cutted horizontally, इसको आप सुबह सुबह आपके क्या है हॉरिजॉन्टली क्या कर रहे हो, कट कर रहे हो, at the near the base, base के नियर काटा है, with a sharp blade, sharp blade से, on early morning a humid day. Humid day और अर्ली मॉर्निंग क्यों कहा है, क्योंकि यहाँ रूट प्रेशर आपके क्या रहेगा, हाई रहेगा। Drops of solution ooze through the stem, this is due to, सबसे पहली बात तो इसको अपन कहते हैं क्या, ब्लीडिंग। क्या बोलते हैं बेटा, ब्लीडिंग। और ये ब्लीडिंग जो होती है वो आपकी किसके कारण होती है, रूट प्रेशर के कारण। किसके कारण होगी, रूट प्रेशर के कारण। ठीक है, तो यहां आपकी कह रहा है कि ये आपके किसके कारण होता है, तो ये आपके होगा रूट प्रेशर के कारण। गटेशन के कारण ये हरगिज नहीं होगा। गटेशन में तो आपके क्या है, जो भी अर्ली इन द मॉर्निंग में जो आपके हाइड्रोथॉट्स होते हैं उसके थ्रू आपके वाटर का क्या होता है, लॉस होता है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है बेटा क्या, Translocation of photosynthetases occur in the form of, प्रकाश संश्लेषण उत्पाद का स्थानांतरण किसके रूप में होता है? तो ये ऑलवेज जो स्थानांतरण किया जाता है बेटा किसकी फॉर्म में किया जाता है? सुक्रोज की फॉर्म में। तो किसके रूप में स्थानांतरित होगा ये? सुक्रोज के रूप में। देख रहे हो बेटा हर क्वेश्चन जो है वो आपके क्या है, एनसीईआरटी बेस्ड है, एकदम सिंपल NEET ओरिएंटेड पेपर है। देखो NEET में भी कभी हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं बेटा, एकदम सिंपल टाइप एनसीईआरटी की लाइनें उठ के आ रही हैं, तो आप टोटली एनसीईआरटी बेस्ड रहे हैं। इधर उधर ये पढ़ लिया वो पढ़ लिया, ये भी कर लूं वो भी कर लूं, उसके चक्कर में अपनी एनसीईआरटी भी छूट जाती है और एक बड़ा सा अपन को क्या हो जाता है बेटा, लॉस हो जाता है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो अपन को बहुत अच्छा सा एनसीईआरटी बेस्ड फिगर दिया हुआ है। Identify the means of transport represented below the and the structure marks as A. नीचे दिए गए परिवहन तथा ए में चिन्हित संरचना का पहचान कीजिए। हाँ तो बेटा आपको इसमें आइडेंटिफाइड करना है। तो यहां आप क्या कहोगे, देखो यहां आप ये जो हो रहा है, ये जो फिगर आपको दिखाया गया है, ये आपके क्या है, फैसिलिटेड डिफ्यूजन। क्या हो जाएगा, फैसिलिटेड डिफ्यूजन। क्या है बेटा ये, फैसिलिटेड डिफ्यूजन। और यहां ये जो ए जो मार्क कर रखा है वो आपके क्या है, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। ये जो है वो आपके क्या हो जाएगा, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन। ट्रांसपोर्ट आपके क्या है, प्रोटीन। ठीक है, एनसीईआरटी का एज it आपके क्या है, डायग्राम है। तो ये आपके क्या है, फैसिलिटेड डिफ्यूजन, और ए जो है वो आपके क्या है, ट्रांसपोर्ट प्रोटीन, सुसाध्य विसरण और परिवहन आपके क्या हो जाएगा, प्रोटीन। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या है, सीधा सा आपके क्या है, एनसीईआरटी ने दे रखा है वाटर चैनल्स आर, जल जो चैनल हैं वो आपके किससे बने होते हैं, made up of eight different type of aquaporins, आठ विभिन्न प्रकार के काय से बने होते हैं, एक्वापोरिन्स से। नेक्स्ट अगर आप क्वेश्चन की बात करें बेटा तो फिर आप कहोगे क्या, a hypothetical arrangement of plant cells A B C and D are given below. पाद-, पादप कोशिकाओं में ए बी सी और डी की परिकल्पनिक व्यवस्था दी गई है और इसमें आपके पूछा गया है find the correct sequence of movement of water using the given values. तो देखो आपके कहां जाता है ये, कहां जाएगा, low DPD to high DPD. कहां जाएगा, low DPD to high DPD, high DPD. तो सीधी सी बात है, डी जो है उससे ही आपके किसमें चला जाएगा, बी में, बी से आपके किसमें चला जाएगा, सी में, और सी से जाएगा आपके किसमें, ए में। तो आपके क्या है, डी, डी से बी में, बी से सी में, सी से कहां जाएगा, ए में। तो डी बी सी ए, ठीक है, क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपसे पूछ रहा है कैम प्लांट्स के लिए, तो कैम जो है उसकी फुल फॉर्म आपके क्या होती है, क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। क्या होती है, क्रेसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। ठीक है, यहां आपके क्या है, स्टोमेटा जो होते हैं उनको अपन कहते हैं scoto active stomata, scoto active स्टोमेटा। क्या बोलते हो? स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा, जो आपके क्या होते हैं, ओपन रहते हैं आपके किसमें, नाइट में, और क्लोज रहते हैं आपके किसमें, डे में। तो open during night and close during day, रात्रि में खुलते हैं और दिन में आपके क्या रहते हैं बेटा, ये बंद रहते हैं। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके दिया हुआ है 86, find the correct pathway of movement of water in given presentation of cell. कोशिकाओं के नीचे दिए गए निरूपण में जल की गति की सही, सही पथ का आपके क्या कीजिए, चयन। तो यहां भी आप क्या कहोगे, साई डब्ल्यू, और यहां आपके किस में जाएगा, साई डब्ल्यू में। तो यहां आपके क्या जाएगा बेटा, हाई साई डब्ल्यू टू कहां जाता है, लो साई डब्ल्यू। तो निकाल लो आप, यहां आपके आएगा माइनस पांच, यहां भी आपके कितना आएगा माइनस पांच, यहां आपके कितना आएगा माइनस छह। It means Sai W क्या होता है, बोलो, साई एस प्लस क्या होता है, साई पी, ठीक है। तो इन इस चीज का आप यूज करते हुए इसको निकालोगे तो यहाँ माइनस पांच, माइनस पांच और यहाँ माइनस सिक्स, यानी कि यहाँ तो इन दोनों में तो आपके क्या है, वाटर आ जा सकता है, किसी में भी आ सकता है और किसी में भी जा सकता है। भाई माइनस पांच है, माइनस पांच है, तो यहाँ भेज भी सकते हो और ले भी सकते हो। और ये दोनों सेल्स जो हैं वो वाटर देंगी, ये भी इसको देगा, ये भी इसको देगा। तो ऐसा आपके कौन सा है देख लो, ये दे रखा एक्स और वाई आपस में आपके ले सकते हैं, लेकिन ये दोनों दे रहे हैं आपके किसको, जेड को। तो करेक्ट आंसर जो है वो आपके कौन सा हो जाएगा, सेकंड। आ रही है बात समझ में? ये भी माइनस पांच है, ये भी माइनस पांच है, तो ये आपस में आपके क्या कर सकते हैं, लेन देन तो कर सकते हैं, ठीक है। ये आपस में क्या कर लेंगे, या तो आपके पास वाटर इधर भी जा सकता है, इधर भी आ सकता है, लेकिन यहाँ साइन कम है तो ये दोनों वाटर डोनेट करेंगे किसको, जेड को। तो एक्स वाई का आपके रिवर्सिबल है और ये दोनों वाटर डोनेट कर रहे हैं किसको, जेड को। तो आंसर आपके चला जाएगा क्या, सेकंड। फिर अब क्या नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो आपके क्या दिया हुआ है, identify the group of denitrifying bacteria. डीनाइट्रीकारी जीवाणु के समूह को पहचानिए। तो सीधा एनसीईआरटी में दे रखा है सुडोमोनास और आपके क्या आ जाएगा, थायोबेसिलस। सुडोमोनास और थायोबेसिलस बेटा यहाँ आपके क्या हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट आपको दे रखा है the conditions under which transpiration would be most rapid are. वे परिस्थितियां कौन सी हैं जिसमें वाष्पोत्सर्जन सबसे तेजी से होगा? तो कोल्ड एनवायरनमेंट नहीं होगा, लो ह्यूमिडिटी सही है, हाई टेम्परेचर सही है, turgid guard cells and moist soil, तो बिल्कुल सही है। कौन सा जाएगा, सेकंड। कम आर्द्रता, उच्च ताप, स्फीत द्वार कोशिकाएं और नम क्या हो जाएगी, मृदा। तो कौन सा आ जाएगा, second. Low availability of water ये भी नहीं हो सकता, हाई ह्यूमिडिटी ये भी नहीं हो सकता, तो आंसर आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, सेकंड। मोस्ट जो फेवरेबल कंडीशन है वाष्पोत्सर्जन के लिए वो आपके कौन से ऑप्शन में है, सेकंड में। नेक्स्ट जो है all through the girdle up bast three may survive Tree may survive, sometimes it will eventually die because. यद्यपि एक वलयुक्त फ्लोएम कुछ समय तक उत्तरजीविता दर्शाता है, लेकिन अंततः यह वृक्ष मर जाता है, क्योंकि भाई आप क्या कहते हो, यहाँ से आपने बार्क रिमूव कर दी तो बार्क में से आपके चला गया है कौन, सेकेंडरी फ्लोएम, और सेकेंडरी फ्लोएम चला गया तो ऊपर से नीचे की तरफ जो ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड जो है वो आपके क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। तो sugars and other organic solutes will not move download downward. भाई आप क्या कहोगे, शर्कराएं व अन्य कार्बनिक विलेय नीचे की ओर गति नहीं करेंगे। Sugar and other organic solutes will not move downward. तो आपके कौन सा आंसर आ जाएगा बेटा, थर्ड। फिर अगर अपन देखें तो आप क्या कहोगे, देखो phloem loading and unloading process are respectively. Phloem loading तथा अनलोडिंग प्रक्रियाएं क्रम से होती हैं। भाई आप किसकी बात कर लो, चाहे आप बात कर लो लोडिंग की, चाहे आप बात कर लो किसकी, अनलोडिंग की, दोनों ही प्रक्रियाएं बेटा जो होती हैं वो आपके कैसी होती हैं, एक्टिव। यहाँ एटीपी जो है वो आपके क्या होगी, खर्च होगी, तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, एक्टिव एंड एक्टिव। नेक्स्ट अगर अपन चलें तो आपको दे रखा है क्या, which is not purpose of transpiration. निम्नलिखित में से कौन सा वाष्पोत्सर्जन का उद्देश्य नहीं है। सप्लाईज वाटर फॉर फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण के लिए जलापूर्ति बिल्कुल होगी। Helps in translocation of sugar from source to sink, स्रोत से कुंड में, स्रोत से कुंड में शर्करा के संवहन में मदद करना। आपके क्या है, वाष्पोत्सर्जन की इसमें आपके कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं होता। यहाँ आपके ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड में वाष्पोत्सर्जन का कोई भी उद्देश्य नहीं है। सीधा एनसीईआरटी में आपके सारे जो उद्देश्य हैं वो आपके मेंशन कर रखा है और कहीं भी यहाँ आपके ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड की बात नहीं कर रखी है। Cytokinin is essential for opening of stomata. Which of the following is responsible for the closing of stomata? देखो ध्यान रखना, ओपनिंग जो है उसके लिए तो रेस्पॉन्सिबल बेटा आपके कौन होता है, बोलो बोलो बोलो, साइटोकाइनिन। कौन होता है, साइटोकाइनिन। तो क्लोजिंग जो है उसके लिए रेस्पॉन्सिबल जो है, क्लोजिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल बेटा जो होगा वो आपके कौन होगा, ए बी ए। कौन होगा बेटा, ए बी ए। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो फिर आप क्या कहोगे, which one, which on gives the most valid and recent explanation for the stomatal movement. रंध्रीय गति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे वैध एवं न्यूनतम व्याख्या करता है? तो ये आपके क्या होता है, पोटेशियम आयन, पोटेशियम आयन।
Influx and efflux theory जो आपके किससे ने दी थी, लेविट ने। तो क्या हो जाएगा, potassium influx and efflux. Next अगर अपन क्वेश्चन में बात करें तो फिर आपके क्या हो जाएगा, deficiency of in which elements are responsible for delay in flowering. कौन से तत्वों की कमी पुष्पन में देरी हेतु आपके क्या है, उत्तरदायी है। तो सीधा एनसीईआरटी ने दे रखा है आपके एनएसएमओ। क्या दे रखा है बेटा, एनएसएमओ। क्या दे रखा है, एनएसएमओ। फिर आप कहोगे which element is activator of alcohol dehydrogenase, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज का सक्रियक है। तो अल्कोहल डिहाइड्रोजन को सक्रिय, सक्रिय जो करता है वो आपके कौन करता है, जिंक, यानी कि आपके कौन, जेडएन। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलें तो फिर है आपके देखो guttation it takes place by the tips of leaves वहन, बिंदु स्राव पर्ण के किनारों द्वारा संपन्न होता है जब rate of transpiration is high, ना ट्रांसपीरेशन की रेट जो है वो आपकी क्या होनी चाहिए, low. Passive type water absorption it takes place, नहीं, जब आपके एक्टिव टाइप वाटर एब्जॉर्प्शन हो रहा होगा तो रूट प्रेशर आपके क्या होगा, जनरेट होगा, जिससे आपके क्या होता है, गटेशन। तो ना तो ये है ना ये है। फिर आप कहोगे when stem is cutted by sharp blade above to the base, ये आपके किसके लिए हो जाएगा, ब्लीडिंग के लिए। ये आपके किसका आंसर है, ब्लीडिंग का, तो ये भी आपके नहीं हो सकता। Excessive water is available in plants during early in the morning, बिल्कुल सही है, जल्दी सुबह के दौरान पादपों में अतिरिक्त मात्रा आपके जल की क्या हो, उपलब्ध हो, तब आपके क्या होता है, गटेशन होता है। तो आंसर जो है वो आपके हो जाएगा कौन सा, फोर्थ। नेक्स्ट जो है वो आपका होगी क्या, Imbibition it takes place during the time of, अंतःचूषण निम्न के दौरान आपके क्या होता है, संपन्न होता है। श्रिंकिंग ऑफ प्रोटोप्लास्ट प्लास्ट ये आपके किसमें होता है, प्लाज्मोलाइसिस में। When rubber placed in water, ये भी आपके नहीं होगा, वाटर नहीं, केरोसिन में आप प्लेस्ड करोगे तब होगा, तो ये भी आपके नहीं होगा। सीड जर्मिनेशन के दौरान इम्बिबिशन आपको देखने को मिलता है, ये सही है, बीज अंकुरण के दौरान आपके देखने को मिलेगा। Water molecules entering in sugar solution, तो वाटर मॉलिक्यूल आपके शुगर सॉल्यूशन के अंदर एंटर से कोई लेना देना है ही नहीं, तो आंसर आपके क्या हो जाएगा, थर्ड। इसके बाद में देखो बहुत अच्छा सा आपको एक क्वेश्चन दे रखा है, under which condition does the DPD becomes more than OP. तो देखो डीपीडी आपके ओपी से आपके मोर कब होता है, जब आप लेते हो किसके लिए, कौन सी कंडीशन के लिए लेते हो, प्लाज्मोलाइज्ड कंडीशन के लिए, जब टीपी आपके क्या हो, नेगेटिव हो, टीपी आपके क्या हो, नेगेटिव। तो टीपी अगर आपके नेगेटिव हो जाएगा तो देखो डीपीडी आपके क्या आएगा, ओपी माइनस माइनस टीपी, तो यहां आपके क्या हो जाएगा, DPD is equals to OP plus TP. तो यहां डीपीडी जो है इसकी वैल्यू जो है वो ओपी से आपके क्या हो गई है, हाई हो गई है, ठीक है। तो आपके क्या आ जाएगा, टीपी इज नेगेटिव, जब टीपी आपके क्या हो, ऋणात्मक हो। नेक्स्ट अगर अपन देखें तो फिर आपके कह रहा है क्या, if the water potential gradient between the absorbent and liquid imbibe is equal then, भाई इम्बिब और एब्जॉर्बेंट जो है इन दोनों के बीच में वाटर पोटेंशियल आपके क्या हो गया है, इक्वल हो गया है। तो यहाँ इम्बिबिशन जो है वो बेटा आपके क्या हो जाएगा, इम्बिबिशन जो है वो आपके क्या होगा, जीरो। क्यों? आपके इम्बिबिशन तभी होता है जब इम्बिब और इम्बिबेंट जो है इनके बीच में आपके वाटर पोटेंशियल आपके क्या हो, प्रेजेंट हो। तो यहाँ इम्बिबिशन जो है वो आपके क्या हो जाएगा, zero. Next and last question, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, देखें बेटा आप। सबसे पहला है एक्टिव ट्रांसपोर्ट। एक्टिव ट्रांसपोर्ट जो है उसके लिए आपके क्या आ जाएगा, देखो एक तो ये आपके क्या हो जाएगा, अपहिल ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, ठीक है, और रिक्वायर आपकी होगी काय की, ईटीपी एनर्जी की, यानी कि पांच और आपके क्या आ जाएगा, आठ, ठीक है, पांच और आठ। प्लाज्मोलाइसिस में आप कह दोगे क्या, नेसेसरी विल ट्रांसपिरेशन में आएगा, इफेक्टेड ट्रांसपिरेशन में आएगा। यूजुअली आपके कैसा होता है, रिवर्सिबल प्रोसेस, बिल्कुल सही है। तो यहां आपके क्या आ जाएगा, थर्ड, क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड। इसके अलावा यहां अगर अपन बात करें तो इंक्रीज इन वॉल्यूम नहीं, अपहिल ट्रांसपोर्ट नहीं, takes place in hypertonic solution, तो कौन सा हो जाएगा, सिक्स, ठीक है। कैरेक्टर ऑफ सॉलिड कोलॉइड्स नहीं, फिर आपके क्या है, रिक्वायर्ड एनर्जी, ये भी आपके नहीं होगा। तो यहां कौन सा होगा, थ्री और सिक्स। देखो इन दोनों से ही आपके मैच हो गया, पांच और आठ, ठीक है, पांच और आठ, और फिर आपके थर्ड और आपके क्या है, सिक्स, यानी कि थर्ड और सिक्स। तो आपके पांच और आठ, थर्ड और सिक्स, आगे मैच कर लेते हैं। तो आपके क्या है, इम्बिबिशन। इम्बिबिशन में आपके आ जाएगा क्या, एक तो क्या होगा, इंक्रीज इन वॉल्यूम, बिल्कुल सही है, फोर्थ हो जाएगा। इसके अलावा आपके क्या है, सॉरी फोर्थ हो जाएगा, यहां आपके क्या हो जाएगा, फोर्थ इंक्रीज हो रहा है इसमें वॉल्यूम में, और आपके seven character of solid solid colloid, तो आपके कौन सा हो जाएगा, आपके फोर्थ और आपके कौन सा हो जाएगा, सेवंथ। इसके अलावा ट्रांसपिरेशन नेसेसरी विल है और अफेक्टेड आपके होगा कैसे, ह्यूमिडिटी से। तो आंसर जो है इसमें बेटा आपके कौन सा आ जाएगा, सेकंड। ओके बेटा, अगर अपन देखें तो आप क्या कहोगे, एकदम बेटा आपके क्या है, कंप्लीटली एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या था, पेपर था।
कंप्लीट एनसीईआरटी बेस्ड आपके क्या है, पेपर है। अच्छे से आप बहुत अच्छे से Bio-Chem देते आ रहे हो, ये टेंथ Bio-Chem आपका क्या हो गया है, पूरा हो गया है। तो बहुत अच्छे से बेटा प्रिपरेशन रखें, एनसीईआरटी बेस्ड प्रिपरेशन रखें। पेपर वापस इजी आने वाला है। अपने CLC जो है इसकी Bio-Chem डीटीएस से बाहर बेटा कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, तो आप हंड्रेड परसेंट इसको फॉलो करें, बढ़िया अच्छे से पेपर दें फ्रेश माइंड से, और कंप्लीट आपके एनसीईआरटी को क्या करें, फॉलो करें। ओके बेटा, thank you. स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, बढ़िया अच्छे से पढ़ाई करें, अच्छा अच्छा परफॉर्म करें। ओके बेटा, अगले Bio-Chem में फिर अपनी मुलाकात होगी। जय CLC, जय जय CLC, जय जय CLC. Thank you बेटा।